हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपकी मैम इला क्रांति और आज मैं आप सभी बच्चों के लिए लेकर के आई हूं, कक्षा दसवीं के बच्चों के लिए लेकर के आई हूं हमारे साइंस में फिजिक्स का विद्युत चैप्टर electricity, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एग्जाम में सबसे ज्यादा सवाल आप लोगों को विद्युत चैप्टर से देखने के लिए मिलेगा। सो आज हम लोग इस सेशन में इस चैप्टर का पूरा One shot पढ़ने वाले हैं। मैं आप लोगों को आज के हमारे इस वीडियो में, इस सेशन में पूरा चैप्टर आप लोगों को एक ही बार में रिवाइज करवाने वाली हूं। तो गाइस सभी बच्चे जल्दी से फटाफट इस क्लास में ज्वाइन हो जाओ, सारे दोस्तों को बुला लो। यहाँ पर विद्युत चैप्टर का हम One shot करने वाले हैं, सारे दोस्त आ जाओ, जल्दी से बुला लो भाई, लिंक शेयर कर दो वीडियो की। कहाँ है भाई तुम्हारे दोस्त? क्यों भाई टेलीग्राम में, WhatsApp में और कौन-कौन से ग्रुप है, सब जगह भेज डालो जल्दी। पूरा ये चैप्टर एक ही सेशन में हम लोग कवर करेंगे, ठीक है? सो स्टार्ट करते हैं हम, बट स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को पूरे चैप्टर का इंट्रोडक्शन पूरा दूंगी और उसमें पूरा आप लोगों को बताऊंगी कि कौन से टॉपिक से आप लोगों को कितने मार्क्स का प्रिपरेशन आप लोगों को करना है, किस टॉपिक से आप लोगों को न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आ सकते हैं और किस टॉपिक से आप लोगों को थ्योरेटिकल क्वेश्चन आप लोगों को पूछेगा, एग्जाम में आप लोगों को लिखना कैसे है, ये सारे डिस्कशन हम आज इस One shot में करेंगे, पूरा रिवीजन करेंगे। तो गाइस बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। जल्दी से गाइस, I think, I hope अभी तक के बच्चे आ गए होंगे, ज्वाइन कर लिए होंगे क्लास को। तो क्यों भाई स्टार्ट करें? यस या नो? जल्दी से मेरे को थम्स अप दिखा दो कमेंट बॉक्स में। चलो वेरी गुड, तो हम करते हैं आज का हमारा ये चैप्टर का One shot सेशन स्टार्ट। तो सबसे पहले आप लोग क्या टॉपिक पढ़ने वाले हो इस चैप्टर में? चालक और कुचालक के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं विद्युत क्या होता है ये सारी चीजें आप लोगों को समझाऊंगी, उसके बाद पहला टॉपिक चालक और कुचालक कवर करेंगे। विद्युत धारा और परिपथ के बारे में हम लोग देखेंगे, आ, मतलब किस तरीके से विद्युत धारा बहती है, परिपथ कैसे बनता है और उसका आरेख अगर हम लोगों को बनाना होगा तो कैसे होगा। विद्युत विभव और विभवांतर पढ़ेंगे, ओम का नियम पढ़ेंगे और हम पढ़ेंगे प्रतिरोधकता के बारे में। प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। प्रतिरोधों का संयोजन, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे रिलेटेड आप लोगों को न्यूमेरिकल पूछेगा। विद्युत शक्ति और विद्युत धारा का तापीय गुण। तो बेटा ये सब आज की क्लास में हम लोग जो है वो पढ़ने वाले हैं। पूरा चैप्टर में आप लोगों को देखना है कि आप लोगों को जो है किस टॉपिक से कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, कैसे न्यूमेरिकल्स आएंगे, सारा कुछ मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आ, मैं आप लोगों को बताऊंगी थोड़ा बहुत विद्युत के बारे में। तो आप लोग क्या जानते हो? अब मैं, मैं तो बताऊंगी, पर मैं आप लोगों से थोड़ा आप लोगों से जानना चाहूंगी बेटा क्या है विद्युत, क्या है, क्या विद्युत के बिना आप लोगों की जिंदगी चल सकती है? क्यों भाई आप मेरे को देख रहे हो, इला क्रांति मैम की क्लास देख रहे हो आप, जिसमें हम पूरा One shot आज कर रहे हैं। तो अगर मान लो कि विद्युत ना हो तो क्या आप मेरी क्लास देख सकते हो? कहां कहां पर पाया जाता है विद्युत, कहां कहां पर हम इस विद्युत का इस्तेमाल करते हैं?
जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में, सभी बच्चों के रिप्लाई मुझे मिलने चाहिए। सारे बच्चे जो है कमेंट करते रहिए और बिल्कुल ध्यान से मैम की बातों को सुनते रहिए और पूरा one shot revise हो जाएगा, बहुत ही जल्द हो जाएगा। तो भाई हर जगह हम विद्युत का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ऑनलाइन क्लास देख रहे हो, उसके अलावा बिल्कुल हम लोगों बहुत जितने भी हमारे इंस्ट्रूमेंट है, जितने भी यंत्र है, सारे के सारे विद्युत की वजह से ही चल पाते हैं और मतलब पूरी दुनिया ही विद्युत की वजह से चल रही है, क्योंकि अगर आज के डेट में मतलब थोड़ी देर के लिए भी लाइट चली जाती है, पावर कट हो जाता है, तो हाय गर्मी, उफ उफ गर्मी, इस तरीके से हालत खराब हो जाती है और काम तो अटक ही जाता है बिल्कुल। हाँ, अगर आ, कभी अगर चली गई बिजली तो मैम हमारे फोन में बैटरी खत्म हो गई है, जिसकी वजह से मैं आपकी क्लास पूरी तरह से नहीं देख पाऊंगा। इस तरह के कमेंट्स बच्चों के देखे जाते हैं। तो भाई विद्युत है तो बहुत जरूरी, पर क्या मैजिक है इस विद्युत में, कैसे चलता है, कैसे ऑपरेट होता है, ये आप सभी को सोचना है। जल्दी से फटाफट से बताओ, क्या ऐसा जादू करता है बिजली, हाँ, कि कैसे इंस्ट्रूमेंट्स चलते हैं, क्या होता है इसके अंदर, कौन सी भौतिक घटनाएं घटती है जिसकी वजह से, जैसे कि मान लो कि मेरे को ये बल्ब जलाना है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, अपने घर में मैं बटन दबाती हूँ, स्विच दबाती हूँ, जिससे ये बल्ब जो है वो जलने लगता है, पंखा जो है वो चलने लगता है, ठीक है, ये तो हो जाता है। पर क्या जादू होता है कि जैसे ही बटन दबाओ तो सारी चीजें जो है काम करनी चालू कर देती है। तो इसके पीछे का लॉजिक क्या है, कौन बताएगा जल्दी से फटाफट। वैसे आप लोगों ने बारिश के दिनों में बिजली चमकते हुए भी आप लोगों ने देखा होगा, क्यों भाई, तो वहां पर भी बिजली कड़क रही थी, तो आप लोगों ने कुछ लाइंस देखी होगी, सफेद कलर की चमकती चमकती लाइंस जो देखी होगी, जिसको हम लोग बोलते हैं कि अरे बिजली चमक रही है, है ना, बादल तो गरजते हैं पर बिजली चमकती है। तो ये सारी चीजें मतलब कैसे, तो भाई ये सारे लॉजिक्स हम आज पढ़ने वाले हैं। जितने भी टॉपिक्स के नाम हम लोगों ने देखे यहाँ पर, विद्युत धारा और विद्युत विभव और विद्युत आवेश, ये सारी चीजें जो है, ये सारे फेनोमेना जो भौतिक भौतिक फेनोमेना जो है आप लोगों के, ठीक है, इन सबको जब हम एक एक करके देखेंगे तब आप लोगों को समझ में आएगा कि ये जादू आखिर करके होता कैसे है, कि कोई यूं हाथ नहीं घुमाता है, ठीक है, उसके अंदर सारी चीजें जो है एक एक करके होती है, तो उन सब चीजों को हम वन बाय वन करके देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, जैसे कि विद्युत जो होता है ना, दो प्रकार का होता है, एक होता है रुका हुआ और एक होता है बहता हुआ, ठीक है। एक जो होता है रुका हुआ, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसको हम लोग बोलते हैं स्थिर विद्युत। क्या बोलते हैं इसको, स्थिर विद्युत। और अगर जब धारा बहती है, मतलब सॉरी, जब यहाँ पर मतलब कि जब आपकी विद्युत धारा, विद्युत जो है वो आप लोगों को जब आ, मतलब बहते हुए मिलेगा तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, विद्युत धारा, ठीक है। तो बिल्कुल हम लोग पूरा विद्युत का बेसिक आप लोग यहाँ पर पढ़ोगे। और बेटा ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कक्षा दसवीं में आप लोगों को इसके related theory question, numerical question तो आएगा ही आएगा, बहुत ज्यादा नंबर का पूछेगा। और बहुत सारे बच्चों को यही अध्याय जो है बहुत ज्यादा परेशान करता है। तो बिल्कुल बहुत ही आसान और बहुत मजेदार है। अगर आप लोग फिजिक्स को बहुत ही मजे से पढ़ोगे ना तो आप लोगों को बहुत मजा आएगा, पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, चिंता करने की कोई भी बात नहीं है। आप लोगों के एग्जाम की पूरी तैयारी, पूरा 90% से ऊपर मार्क्स लाने के लिए आप लोग यहाँ पर रेडी रहोगे। बिल्कुल साइंस में फिजिक्स का हिस्सा तो आप लोग पूरा करोगे ही करोगे, ये मेरी गारंटी है। तो बिल्कुल आप लोगों को क्लास को ध्यान से देखते रहना है, ठीक है। जब हम लोग क्या करते हैं इस तरीके से, मतलब दो प्रकार मैंने आप लोगों को बता दिए, ठीक है। तो यहाँ स्थिर विद्युत में क्या होता है, विद्युत जो है वो रुका हुआ होता है। विद्युत किसकी वजह से होता है, तो बिल्कुल ये होता है किसकी वजह से, विद्युत आवेश की वजह से। किसकी वजह से, विद्युत आवेश की वजह से। तो विद्युत आवेश जो है एक छोटा सा कण होता है। इसको समझने के लिए बिल्कुल मैं आप लोगों को कि आ, मतलब एक छोटे अणु और परमाणु के बारे में जो उसकी संरचना है उसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगी, तो आप लोगों को बिल्कुल जो है चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी, जैसे कि मान लो आप लोग छोटी कक्षाओं में, देखो छोटी कक्षाओं में अगर मैं बात करूं तो आप लोगों ने इसके पहले इसके पहले एट्थ क्लास में आप लोगों ने कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत विद्युत के बारे में पढ़ा होगा, सेवंथ में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव के नाम से भी आप लोगों का अध्याय था सेवंथ क्लास में, एट्थ क्लास में, सिक्स्थ क्लास में। तो छोटी कक्षाओं में आप लोगों ने छोटी छोटी बातें पढ़ी होंगी, उन्हीं छोटी छोटी बातों को हम दोबारा से आज याद करेंगे, रिवाइज करेंगे और ये हमारा कक्षा दसवीं का जो विद्युत चैप्टर है ये आज हमारा कवर होगा, ठीक है। तो ये जो विद्युत का सबसे जो बेसिक है, है ना, वो है आप लोगों का क्या, विद्युत आवेश। अब ये विद्युत आवेश कहां से मिलता है हम लोगों को, ठीक है। तो यहां पर जैसे कि जो अणु और परमाणु की संरचना आप लोगों ने देखी होगी, तो बीच में क्या होता है, अणु और परमाणु के बीच में यहां पर होता है नाभिक, ठीक है। अब इस नाभिक में क्या होता है, आप लोग जो है प्रोटॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बारे में तो जानते ही होंगे, जो कि क्या होता है, नाभिक में होता है। और इलेक्ट्रॉन शब्द से आप लोग वाकिफ होंगे जरूर। इलेक्ट्रॉन्स जो होता है वो क्या होता है, आ, मतलब कि जो अणु होता है पर मतलब जो हमारा छोटा सा आ, कण होता है, मतलब कि जैसे कि आ, जो जितनी भी इस दुनिया में वस्तुएं हैं छोटे छोटे कणों से मिलकर के बनी हैं, ठीक है। वो छोटे छोटे कण जो है, सबसे छोटा कण आप लोगों का क्या कहलाता है, अणु कहलाता है, ठीक है। अब इस अणु के अंदर क्या होता है, नाभिक होता है, ठीक है। इस नाभिक में क्या होते हैं, एक तो होता है क्या जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोटॉन, और दूसरा होता है क्या, नाभिक, ठीक है, सॉरी नाभिक नहीं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है, क्या होता है, न्यूट्रॉन, ठीक। अब जो इसकी यहां पर जो है ये अंदर का हिस्सा हो गया, बाहर के हिस्से में एक कक्षाएं होती है, जो सफेद कलर से मैंने लाइन खींची है ना बेटा, ये क्या है, कक्षा है। और बिल्कुल आप लोगों ने साइंस में ये सारी चीजें जरूर पढ़ी होगी, उम्मीद करती हूँ। और इसमें क्या होती है कि इसकी जो कक्षाएं होती है, इलेक्ट्रॉन जो है घूमते रहते हैं, मंडराते रहते हैं, क्या करते हैं, घूमते रहते हैं, मंडराते रहते हैं, ठीक है। तो जो हम लोगों को आ, मतलब कि जो हम लोगों को विद्युत मिलता है, ठीक है, जो हम लोगों को विद्युत मिलता है वो इन्हीं की वजह से मिलता है। यहाँ पर जो हमारा प्रोटॉन है, क्या है, जो हमारा प्रोटॉन है और जो हमारा इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन, ये क्या है बेटा? ये दोनों जो है आवेश है। हर पदार्थ के कणों में ये जो दोनों चीजें हैं वो मौजूद रहते हैं, ठीक है। अब जब हम लोगों को मान लो कि विद्युत का जो जादू है वो जब हम लोगों को देखना होता है तो वो होता है इनके बहने के कारण, ठीक है, इनके बहने के कारण। अब इसमें से बहता कौन है ये मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी। तो जो ये इलेक्ट्रॉन्स है बेटा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये बहते हैं। यही क्यों बहते हैं ये भी मैं बताऊंगी। ये जो मैंने आप लोगों को किसी अणु की संरचना आप लोगों को जो बताई है, ठीक है, इस अणु की संरचना में ये जो बाह्य कक्षाएं हैं, इन बाह्य कक्षाओं में ये जो इलेक्ट्रॉन्स मैंने आप लोगों को बताए, ठीक है, क्योंकि ये बाह्य कक्षा में मौजूद होते हैं, ठीक है, तो जो इनका नाभिक है, जो इसके बीच का हिस्सा है, ये इससे काफी दूर होते हैं। मतलब एक देखा जाए तो प्रोटॉन की तुलना में इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा दूर होते हैं। प्रोटॉन यहां पर एकदम कस के पकड़ के रखा है नाभिक प्रोटॉन को कि भाई मैं तो तेरे को कहीं जाने ही नहीं दूंगा। क्या कि प्रोटॉन भाई मैं तो तेरे को कहीं जाने ही नहीं दूंगा, भाई भाई हम लोग साथ में रहेंगे। इलेक्ट्रॉन बेचारा बाहर बाहर घूम रहा होता है, ठीक है, तो क्योंकि ये बाहर बाहर घूम रहा होता है जिसकी वजह से क्या होता है, ये जो है इससे अलग भी हो सकता है, ठीक है। जब इससे ये अलग हो जाएगा तो केमिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा ऋण आवेश, धन आवेश, इस तरीके से, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है क्या है, मुक्त भी हो सकता है, मुक्त क्योंकि बाह्य कक्षा में घूमता रहता है। तो जब ये इलेक्ट्रॉन्स मुक्त हो जाता है तो ये क्या कहलाते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स कहलाते हैं। और ये जो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स जब मुक्त होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स जब मुक्त होते हैं तब ये क्या होते हैं, यही जो है आवेश के रूप में क्या होते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं सबसे पहले तो ऋण आवेश। क्या बोलते हैं हम लोग इनको, ऋण आवेश। और जो हमारा प्रोटॉन है, इस प्रोटॉन को हम लोग क्या बोलते हैं, इस प्रोटॉन को हम लोग बोलते हैं धन आवेश, ठीक है। समझ में आई बात? तो यहां पर जब मान लो कि ये जब इससे मुक्त होंगे, किसी ना किसी कारण से मुक्त होते हैं, आप लोगों को अभी कक्षा दसवीं में इतना नहीं समझना है, बस इतना समझना है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन आवेश है, एक धन है एक ऋण आवेश है। और क्योंकि ये बाहर की कक्षा में होते हैं, जब मुक्त होना होता है तो बाहर की कक्षा में होने के बाद बाहर वाला आदमी पहले बाहर चला जाता है दरवाजे से, है कि नहीं। अब ट्रेन में बहुत सारे लोग खड़े हुए हैं तो पहले कौन उतरेगा, जो बाहर गेट के पास खड़ा है वही ना उतरेगा, है कि नहीं। तो उसी तरीके से यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स है बिल्कुल बाहर में खड़े होते हैं, तो इसीलिए जब मुक्त होते हैं या बाहर निकलते हैं अपने अणु से तो कौन निकलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं जो कि ऋण आवेशित होते हैं। अब जब जब ये मुक्त इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं तो क्या होता है, इन आवेशों का क्या होता है, प्रवाह। इन आवेशों का क्या होता है, आवेशों का प्रवाह होता है, ठीक है। आवेशों का क्या होता है, प्रवाह होता है। यहां पर मैंने जो क्यू अक्षर से आप लोगों को यहां पर लिखा है, ये क्या है, विद्युत आवेश है, ठीक है। ये क्या है, विद्युत आवेश, जो कि क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक धन आवेश एक ऋण आवेश, ठीक है। धन आवेश और ऋण आवेश, ठीक। अब यहाँ पर ऋण आवेश प्रवाहित हुआ, एकदम क्लियर हो गया होगा। बहुत बेसिक से पूरा पूरा मैं आप लोगों को क्लियर कर रही हूं, यहाँ पर आप लोगों को पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी, कहीं पर कोई डाउट नहीं बचेगा। एकदम आप लोगों को एकदम आसान करके मैं आप लोगों को बता रही हूं यहाँ पर, ठीक है। तो ये मुक्त इलेक्ट्रॉन्स है ना, जो ऋण आवेशित मुक्त इलेक्ट्रॉन्स है वो जो है क्या होंगे, आवेशों मतलब ये जो है आवेश प्रवाहित होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, आवेशों का प्रवाह हुआ। तो जब आप लोग बटन दबाते हो ना अपने घर में, जब बल्ब जल उठता है, जब पंखे चल उठते हैं, तो वहां पे क्या होता है, जैसे ही हम वहां पर बटन दबाते हैं तो बटन दबाने की वजह से, बटन दबाने की वजह से क्या होता है, ये जैसे कि ये क्या है, मान लो कि स्विच को हम लोग ऐसे बना, जैसे आपके घर में ये ऐसे स्विच है, है ना, ये स्विच बोर्ड लगा हुआ है, है ना। जब हम लोग इसको दबाते हैं तो ये स्विच बोर्ड जो है इस तरीके से ऑन हो गया। मान लो कि जैसे ऐसा नहीं बताऊंगी मैं, ऐसे आप, आप लोगों को करके बताती। ये स्विच जो है जब बटन दबा हुआ नहीं है, जब हम लोग इसको दबाएंगे तो क्या होगा, ये इस तरीके से टच हो जाएगा, है ना, और बटन जो है वो दब जाएगा। और जैसे ही बटन दबेगा तो क्या मिलेगा, आवेश को बहने के लिए रास्ता मिल जाएगा। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर से आवेश जो है वो क्या करेंगे, इस तरीके से बहना शुरू करेंगे, ठीक है। आवेश क्या करें, बहना शुरू किए। और जैसे ही आवेश बहना शुरू करते हैं तो क्या होता है कि यहां पर जो है आ, विद्युत धारा मिलती है हम लोगों को, एक नया भौतिक राशि जिसको हम लोग बोलते हैं विद्युत धारा, ठीक है। तो उस विद्युत धारा की वजह से ही हम लोगों को क्या मिलता है, यहाँ पर जितना भी लाइट, पंखा, कूलर और आपका मोबाइल जैसे कि चार्ज हुआ है, क्योंकि उसमें जो है बैटरी चार्ज क्यों हुई, जब आप लोग स्विच ऑन किए होंगे तभी हुई होगी, ठीक है। वहाँ पे ये सब जो है किसके कारण हुए, विद्युत आवेश के प्रवाह के कारण। तो इस तरीके से हम लोगों ने समझा विद्युत का बेसिक क्या है। तो दो तरह के विद्युत आप लोगों को मिलते हैं, स्थिर विद्युत और विद्युत आवेश। तो स्थिर विद्युत का मतलब क्या हुआ कि जैसे आवेश जब बह नहीं रहा था, जब रुका हुआ था, क्या था, आवेश जब रुका हुआ था तब हम लोग इसको क्या बोल रहे थे, रुका हुआ था, तब हम लोग इसको स्थिर विद्युत बोल रहे थे। और जैसे ही बहना शुरू किया तब हम लोग उसको क्या बोल रहे हैं, जब आवेश बहना शुरू हुआ तो उसको हम लोग बोल रहे हैं विद्युत धारा बोल रहे हैं। और इसी का पूरा डिटेल हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे चालक और कुचालक के बारे में कि आवेश किन पदार्थों में से बहता है और किन पदार्थों में से नहीं बहता, रुक जाता है। मतलब कि उस पदार्थ का कुछ ऐसा गुण होगा जो गुण क्या होगा, आवेश को अपने में से बहने नहीं देगा, और कुछ पदार्थ में ऐसे गुण होंगे जो आसानी से बहने देंगे। तो एक एक करके हम समझ लेते हैं यहाँ पर चालक और कुचालक को। तो भाई यहाँ पर डायग्राम देख लो, आप लोगों ने इस तरह से तार तो बहुत सारी देखी होगी, केबल, टीवी का केबल होता है, है कि नहीं, आप लोग मोबाइल चार्ज करते हो उसका केबल होता है। तार तो आप लोगों ने अपने घरों में बहुत देखा होगा। जब भी आप लोगों ने बिजली की तारें देखी होंगी तो उन बिजली की तारों में आप लोगों ने ऊपर में क्या देखा होगा, प्लास्टिक का कवर। क्या देखा होगा बेटा, ऊपर में प्लास्टिक का कवर।
है ना, प्लास्टिक कवर। और अंदर में आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ धातु रुमा, धातु नुमा कुछ चीजें वहां पर अंदर में भरी होती है। कभी आप लोगों ने एल्यूमिनियम देखा होगा, मतलब कि सफेद कलर का एक कुछ रहता है अंदर में, लोहे जैसा कुछ मटेरियल रहता है। और या तो फिर आप लोगों ने एकदम तांबा देखा होगा, तांबा तो सबको पता ही है, ठीक है, जिसको हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं कॉपर। तो ये है कि आप लोगों का तांबे का तार है अंदर में, ठीक है, किसका तार है, तांबे का तार है। तो ये तांबा जो होता है वो अपने में से आवेश को बहने देता है, पर ये जो प्लास्टिक का कवर ऊपर में लगा हुआ है ना, ये अपने में से आवेश को बहने नहीं देता। क्या ये जो ऊपर में प्लास्टिक का कवर लगा हुआ है अपने में आवेश को बहने नहीं देता। तो ये जो प्लास्टिक का कवर है वो क्या काम करता है, कुचालक का काम करता है। इसको हम लोग बोलते हैं विद्युत रोधी, मतलब कि जो विद्युत को अपने में से बहने का विरोध कर रहा है, रोक रहा है, अपने से बहने नहीं दे रहा है, वो विद्युत रोधी या फिर कुचालक पदार्थ कहलाते हैं। और तांबे का तार जो अपने में से विद्युत धारा को प्रवाहित होने दे रहा है वो क्या कहलाता है, यहाँ पर चालक पदार्थ कहलाता है। तो बिल्कुल आप लोगों के लिए यहाँ पर मैं परिभाषा नोट करके लेकर के आई हूँ, जल्दी से आप लोग नोट्स भी बना सकते हो साथ ही साथ, और या तो फिर ध्यान से सुन सकते हो। चालक किसको बोलते हैं? चालक प्रकृति में उपस्थित ऐसे पदार्थ होते हैं, कैसे पदार्थ होते हैं, जिनमें से विद्युत आवेश स्वतंत्र रूप से एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति करता है। क्या करता है? एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति करता है, अर्थात चालक वे पदार्थ होते हैं जिनमें आवेश प्रवाह आसानी से हो सकता है, ठीक है, आसानी से इस तांबे के तार में आवेश का प्रवाह आसानी से हो सकता है। इसी वजह से हमारा यहाँ पर ये जो है वो क्या है, चालक है, और यहाँ पर ये जो प्लास्टिक है वो क्या है, कुचालक। तो इसी तरीके से और भी बहुत सारी वस्तुएं पाई जाती है। जल्दी से सभी बच्चे कमेंट्स करके बताएंगे, आप लोगों ने प्लास्टिक देखा होगा, कांच देखा होगा, लकड़ी देखा होगा, ये सभी कैसी है, ये सभी विद्युत रोधी पदार्थ है जो अपने में से जो है विद्युत आवेश को बहने नहीं देती है। जबकि आप लोगों ने जो है एल्यूमिनियम का तार देखा होगा, आप लोगों ने तांबे का तार देखा होगा, और जो सोना है, चांदी है, ये सब भी क्या है, ये भी अपने में से क्या है, अपने में से विद्युत धारा को, विद्युत आवेश को प्रवाहित होने दे देते हैं, ठीक है। और चांदी जो है वो सबसे अच्छा चालक होता है, चांदी के बाद तांबा सबसे अच्छा चालक होता है, पर बहुत ज्यादा महंगा होता है ना चांदी, तो इसीलिए आ, उनको जो है हम लोग इस्तेमाल नहीं करते। तांबा भी आजकल बहुत महंगा हो गया, इसीलिए एल्यूमिनियम का तार इस्तेमाल करते हैं, और वो हल्का भी होता है और कम प्राइस में भी आता है। बहुत सारा उसका ऐसा क्वालिटी होता है जिसकी वजह से आज के जमाने में जो है एल्यूमिनियम और मिक्स धातु के जो तार है वो इस्तेमाल करे जा रहे हैं, ठीक है। अब हम लोगों ने आवेशों के प्रवाह को तो पढ़ लिया, क्या हम लोगों ने आवेशों के प्रवाह को तो पढ़ लिया, अब हम लोगों को पढ़ना है क्या, विद्युत धारा। तो भाई हमारे पास आवेश थे, आवेश था क्या, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, धन आवेश और ऋण आवेश, दो आवेश थे क्या, धन आवेश और ऋण आवेश। तो जो हमारा ऋण आवेश था क्या, इलेक्ट्रॉन। अब ये इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या है, आवेश है, विद्युत आवेश है। क्या है ये, विद्युत आवेश है। और अभी अभी हम लोगों ने क्या करा पढ़ा है, चालक और कुचालक के बारे में पढ़ा है, जिसमें से क्या हो रहा है, चालक में से विद्युत आवेश बह रहा है। तो जब ये विद्युत आवेश बहता है, क्या होता है, जब ये विद्युत आवेश बहता है, अब किसमें से बहेगा, तो जाहिर सी बात है कि किसमें से बहेगा, ये चालक से आवेश बहता है। किसमें से बहता है, चालक से, चालक पदार्थों से आवेश जो है बहता है। तो ये आवेशों का जो प्रवाह है वो हमें एक नई भौतिक राशि देती है, जिसको हम कहते हैं विद्युत धारा। क्या बोलते हैं बेटा, विद्युत धारा। तो यहाँ पर आवेशों के प्रवाह से हम लोगों को क्या मिल गया, विद्युत धारा। अब ये जो विद्युत धारा है इसको कौन से अक्षर से हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको लिखते हैं हम आई अक्षर से। बिल्कुल हाँ, Ila Kranti ma'am, I for Ila Kranti ma'am और I for विद्युत धारा। तो ये हो गया आप लोगों का विद्युत धारा। और यहाँ पर हम लोग इसके मात्रक के बारे में बात करेंगे तो भाई एम्पियर नाम के साइंटिस्ट ने जो है विद्युत धारा के बारे में पहले हम लोगों को इस भौतिक राशि के बारे में पहली बार बताया था, तो इसलिए जो है इसका जो मात्रक है उन्हीं के नाम पर रखा गया। क्या होता है विद्युत धारा का जो मात्रक होता है वो होता है एम्पियर। हिंदी में लिख देती हूं आप लोगों के लिए एम्पियर। और बेटा जैसे कि आप लोगों को मान लो कि कुछ भी न्यूमेरिकल आएगा या कहीं पर भी आप लोगों को जब इसकी थ्योरी लिखनी होगी तब आप लोगों को जो है यहाँ पर आ, मतलब हर बार उसका मात्रक जरूर लिखना है। इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं क्या, कैपिटल ए अक्षर से। इसके मात्रक को हम प्रदर्शित करते हैं कैपिटल ए अक्षर से। अब ये जो डायग्राम है आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, बिल्कुल यही उदाहरण मैंने आप लोगों को दिया था, जैसे कि आप लोगों की घरों की बिजली जो है जुड़ी हुई है बाहर जो ट्रांसफार्मर लगा है उससे, ठीक है। पर यहाँ पर मेरे को पूरे घर का जो है नहीं पता, मैं यहाँ पर छोटा सा एक मान लो कि टेबल लेती हूँ स्कूल में, मान लो कि मेरे को प्रोजेक्ट बना के टीचर लोग को दिखाना है, मैं कक्षा दसवीं की स्टूडेंट हूँ, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, मैं एक ठो छोटा सा सेल ले लूँगी। क्या करूँगी, मैं एक छोटा सा सेल ले लूँगी या फिर बैटरी ले लूँगी। अब इस सेल या बैटरी से मैं क्या करूँगी, एक बल्ब को जोड़ दूंगी। कैसे जोड़ूंगी, तो भाई यहाँ पर मैं तार के द्वारा जोड़ूंगी। ये तार हो सकता है कि तांबे का तार हो या एल्यूमिनियम का तार हो, पर ये जो तार होगा इस तार में अंदर में क्या होगा, चालक धातु होगा और बाहर में क्या होगा, कुचालक होगा। तभी तो हम लोग खुला तार तो नहीं इस्तेमाल कर सकते, नहीं तो हमको क्या लग जाएगा, झटका। क्या लग जाएगा, झटका। और पता नहीं कोई सी एक पिक्चर थी, याद धमाल पिक्चर था या कुछ तो पिक्चर था जिसमें सबको इस तरीके से यूं यूं क्या झटका लग जाता है तो सब यूं हिलने लगते हैं। तो भाई ऐसा नहीं कर सकते, हमको हर बार क्या करना होता है, तार के ऊपर जो है कुचालक वस्तु का लेयर लगाना ही पड़ता है, चिपकाना ही पड़ता है, ठीक है। तो हुआ क्या, अब यहाँ पर हम लोगों ने एक, एक क्या लगाया, स्विच लगाया, बटन लगाया। जैसे आप लोगों के घरों में हर चीज को चालू बंद करने के लिए क्या लगा होता है, स्विच लगा होता है, एक स्विच बोर्ड लगा होता है जिसमें बहुत सारे बटन्स लगे होते हैं। तो इस स्विच को हम लोग क्या करते हैं, जैसे ही हम लोग इस स्विच को दबाते हैं, ठीक है, तो हम लोगों ने क्या किया, इस स्विच को चालू किया।
ऑन किया, ठीक है। इस स्विच को क्या किया हम लोगों ने, चालू किया। तो चालू करने से क्या हो गया, ये तार जो है पूरा जो वो आपस में पूरा कनेक्ट हो गया, जुड़ गया, ठीक है। अब यहाँ पर जुड़ा तो हम लोगों ने यहाँ पर जो, यहाँ पे जो सेल लगाया है, तो इस सेल से क्या हुआ, इस सेल से जो है आवेश जो है निकले, यहाँ पर धन, अ, मतलब इधर से निकलना शुरू करेंगे आवेश, और आवेश इस तरह से निकलते निकलते क्या होंगे, बहने लगेंगे। तो इस पूरे तार में बहेंगे, तो बहते हुए कहाँ पर आएंगे, आप लोग देख सकते हो कि यहाँ से बहना शुरू किया, और क्योंकि ये स्विच हम लोगों ने ऑन कर दिया तो यहाँ से बहते हुए, इतना नहीं घुमाते इसको, एक काम करते हैं, यहाँ से बहते हुए ये बल्ब पे पहुंचा। जैसे ही बल्ब में पहुंचा तो ये जो बल्ब का ऊपर तंतु लगा होता है ना, इसको क्या मिल गया, आवेश मिल गया, जिससे यहाँ पर जो आपकी विद्युत ऊर्जा है वो प्रकाश ऊर्जा में बदल गई। विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में बदली, और फिर उसके बाद फिर, अ, यहाँ पर से इस तरीके से बहते हुए इस तरीके से ये जो है यहाँ पर पूरे, पूरे हिस्से में जो है पूरे तार में बहने लगी, ठीक है। तो हम लोगों ने अभी अभी देखा कि विद्युत धारा को हम क्या करते हैं, आई अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। तो जहां जहां यहाँ पर आवेश का प्रवाह हो रहा है वहां वहां हम लोगों को विद्युत धारा मिल रही है, जिसको हम लोग इस तरीके से एरो बना के दिखाते हैं। कैसे बना के दिखाते हैं, इस तरीके से एरो बना के दिखाते हैं। ये जो है क्या कर दिखा रहा है हम लोगों को यहाँ पर कि विद्युत धारा किस दिशा में बह रही है, ये हम लोगों को बता रहा है, ठीक है। किस दिशा में विद्युत धारा बह रही है ये हम लोगों को बता रहा है, ठीक। चलो, तो विद्युत धारा हो गया। अब ये जो हम लोगों का पूरा बन रहा है, ठीक है, एक जो पूरा बन रहा है, पूरा एक गोल, अ, सर्कल बन रहा है, यहाँ पर एक गोला बन रहा है, कहना चाहिए गोल नहीं कहना चाहिए, कुछ भी आकृति नहीं है, पर एक बार यहाँ से लेकर के यहाँ तक सब तरफ जुड़ा हुआ है, कहीं पर भी बीच में ब्रेक नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, विद्युत परिपथ। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम लोग, विद्युत परिपथ, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्या बन रहा है, विद्युत परिपथ बन रहा है, पूरा कंप्लीट विद्युत परिपथ। अब यहाँ पर ये जो विद्युत परिपथ है, ठीक है, अब इस विद्युत परिपथ में हम लोगों ने इस बल्ब को जलाने के लिए सेल तो लगाया, पर ये बल्ब जलेगा कब, जब हम लोग क्या करेंगे, स्विच को चालू करेंगे तब, ठीक है। अब जब हम लोग स्विच को बंद कर देंगे, मतलब कि बंद का मतलब क्या होगा, स्विच के बंद का मतलब होगा कि स्विच जो है खुला है। क्या है, स्विच जो है खुला है। तो जब खुला होगा स्विच तो यहाँ पर जो है ये परिपथ जो है बीच से ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि ये स्विच ऐसे खुल गया तो क्या हो गया, मान लो यहाँ पर स्विच, अ, मतलब कि ये परिपथ में यहाँ से रास्ता ही नहीं मिला, आवेश को बहने का रास्ता भी तो मिलना चाहिए, रास्ता साफ नहीं है, रास्ता ब्लॉक है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर स्विच जो है खुला है, क्योंकि हम लोगों ने बटन को बंद कर दिया है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका बल्ब जो है वो जल नहीं पाएगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं बंद विद्युत परिपथ। आ, नहीं, आ, इसको हम लोग बोलते हैं खुला विद्युत परिपथ। क्या बोलते हैं हम लोग इसको, खुला विद्युत परिपथ। जब स्विच खुला रहता है और इस तरीके से बंद होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बंद विद्युत परिपथ बोलते हैं, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता दूंगी जरूर, पर पहले हम लोग परिभाषाएं देख लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को परिभाषा एक नंबर में जरूर पूछता है आप लोगों को, एक नंबर दो नंबर में अगर आपको पूछा तो आप लोगों को परिभाषा के साथ साथ उसको पूरे तरीके से आप लोगों को उसका तात्पर्य बताना है, पूरा उसको डिटेल में आप लोगों को डिटेल करके एक्सप्लेन करके आप लोगों को लिखना है। विद्युत परिपथ को हम लोग कैसे परिभाषित कर सकते हैं? विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को हम क्या कहते हैं? विद्युत परिपथ। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया ना कि यहाँ पर स्विच को जब हम लोगों ने चालू किया तो यहाँ पर ये जो विद्युत परिपथ है वो कैसा है? यहाँ पर ये जो विद्युत परिपथ है वो बंद विद्युत परिपथ है। ठीक है, कैसा परिपथ है? विद्युत परिपथ जो है बंद विद्युत परिपथ है। तो जब विद्युत परिपथ बंद होता है तभी क्या होता है, वहां पर से विद्युत धारा का प्रवाह होता है, सतत प्रवाह होता है, जो कि क्या कहलाता है? विद्युत परिपथ। विद्युत धारा, विद्युत धारा क्या कहलाती है? विद्युत धारा यहाँ पर विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को हम लोग क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं, जिसको हम लोग क्या करते हैं? आई अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, इस आई अक्षर से जो प्रदर्शित करते हैं इसका मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है एम्पियर। ठीक है, आ, और इसका मात्रक होता है एम्पियर। अब क्योंकि जो हमारा विद्युत आवेश, विद्युत धारा जो है वो आवेश के प्रवाह से मिलता है और कितने समय में कितना आवेश प्रवाहित हो रहा है वो क्या कहलाती है? आवेश प्रवाह की दर। कितने समय में कितना आवेश प्रवाहित हो रहा है वो कहलाती है आवेश प्रवाह की दर। तो आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। इस तरह से हम लोगों ने परिभाषित किया। इसकी परिभाषा आप लोग पुस्तक में अगर देखोगे तो आप लोगों को भी ये भी मिल सकती है कि अगर हम लोग टी को जो है एक सेकंड ले ले तो यहाँ पर हम लोग इसको ले बोल सकते हैं क्या? एकांक समय। क्या बोल सकते हैं इसको? तो एकांक समय। तो एकांक समय में, एकांक समय में किसी विद्युत परिपथ में से जितना आवेश प्रवाहित होता है वह क्या कहलाती है? विद्युत धारा। क्योंकि अगर टी को हम लोग वन सेकंड लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये क्यू बाई एक हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो गया? ये विद्युत धारा बराबर विद्युत आवेश। तो एकांक समय में जितना आवेश जो है परिपथ से बहता है वो क्या कहलाती है? विद्युत धारा कहलाती है। तो परिभाषा लिखने के बहुत सारे अपने अपने तरीके हैं। ठीक है, और ये तो मैंने बता दिया। अब जो मैंने इसके आगे आप लोगों को बताया था वो भी मैं बता देती हूँ। देखो यहाँ पे बंद परिपथ लिखा है तो परिपथ दो प्रकार के होंगे। एक होगा कब? जब हम लोगों का ये जो स्विच लगा हुआ था इस तरीके से, ये स्विच जब है इस तरीके से, जब क्या होगा, मान लो कि ये पूरा सर्किट है, आ, मतलब कि ये जो विद्युत परिपथ है ये क्या है? विद्युत परिपथ जिसमें क्या लगा हुआ है? सेल लगा हुआ है, और यहाँ पर क्या लगा हुआ था? बल्ब लगा हुआ था। तो ये क्या है आप लोगों का? खुला विद्युत परिपथ। ठीक है, और बंद विद्युत परिपथ कब होगा? जब हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग इस बटन को, इस स्विच को जब क्या करेंगे, यहाँ पर बंद कर देंगे, तो इसको बोलेंगे क्या? बंद विद्युत परिपथ। तो जब विद्युत परिपथ बंद होगा तभी क्या होगा, तभी जो है आप लोगों को, आप या तभी तो जो है आप लोगों के परिपथ में, इस विद्युत परिपथ में विद्युत धारा को बहने के लिए रास्ता मिलेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, ये जो बल्ब है ये जल जाएगा, है ना, बल्ब जल गया, है ना। और दिमाग का भी बल्ब जला लो, ध्यान से सुन रहे हो कि नहीं, पूरा ध्यान से आप लोगों को देखते जाना है। विद्युत परिपथ आरेख की हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो हम लोग विद्युत परिपथ बनाए हैं, ठीक है, इस परिपथ में बहुत सारी चीजें हैं जिसको हम लोगों को जोड़नी पड़ती है उस वहाँ पर तार के बीचों बीच जोड़नी पड़ती है, तो उसको हम लोगों को आरेख के रूप में जब प्रदर्शित करना होता है तो कैसे प्रदर्शित करेंगे, इस चीज को हम लोग पूरा इस सारणी में हम लोग वन बाय वन एक एक करके देखते जाएंगे। तो सबसे पहले भाई हुआ क्या, आवेशों के प्रवाह के कारण हम लोगों को विद्युत धारा मिली, पर आवेश प्रवाहित कैसे हुए? जब हम लोगों ने वहां पर सोर्स के रूप में, स्रोत के रूप में विद्युत सेल लगाया। क्या लगाया हम लोगों ने वहां पर? विद्युत सेल लगाया, तब जाकर के हम लोगों को आवेश जो है प्रवाहित हुआ, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को वहां से ऊर्जा मिलती है। सेल से क्या मिलती है हम लोगों को? ऊर्जा मिलती है। तो आप लोग वैसे थोड़ा बहुत केमिस्ट्री में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा विद्युत सेल किसको बोलते हैं, तो ध्यान रखना इस चीज को। जब हम लोग इसको परिपथ बनाते हैं, जब हम लोग ये जो विद्युत परिपथ हम लोग यहाँ पर जो हम लोगों ने बनाया है ना, ये जो हम लोग बनाया है, तो इसको जब हम लोग विद्युत परिपथ के रूप में जब बनाएंगे, तो अभी मैं जब पहले आरेख आप लोगों को बता देती हूँ, फिर मैं आप लोगों को उसका विद्युत परिपथ बना करके दिखाऊंगी, ठीक है। इस आरेख के रूप में, प्रतीक के रूप में विद्युत परिपथ बना के दिखाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पे विद्युत सेल को इस तरीके से एक बड़ी लाइन, एक छोटी लाइन, यहाँ पे धन और एक ऋण, इस तरीके से विद्युत सेल का जो प्रतीक चिन्ह है वो इस तरीके से होता है। जब हम लोग क्या करते हैं, विद्युत सेल या बैटरी को हम लोग क्या करते हैं, आपस में जोड़ते हैं, मतलब कि जैसे कि हम लोगों का रिमोट होता है तो रिमोट में हम लोगों का कम से कम दो सेल लगता है। बहुत सारे खिलौने होते हैं जहाँ पर चार सेल लगते हैं, तो वहां पर हम लोगों को क्या करना पड़ता है, सेलों को जोड़ना पड़ता है, बैटरी को जोड़ना पड़ता है। तो अगर हम लोगों को जोड़ना होता है तो कैसे जोड़ते हैं हम लोग, इस तरीके से एक के बाद एक लाइन से हम लोग क्या करते हैं, जोड़ते जाते हैं, है ना। ये ये पहला सेल, ये दूसरा सेल और ये तीसरा सेल, ये चौथा, तीसरा सेल, तीन सेल यहाँ पर जोड़ करके दिखाया गया है आरेख में। अगर आप लोगों को बनाना हो तो, तो पूरे सेल में जो है ये वाला हिस्सा जो होता है धन आवेशित, ये ऋण आवेशित। जैसे कि मैंने आपको जो है उस डायग्राम में इस तरीके से एक बैटरी बनी हुई थी जहां पे ये वाला हिस्सा धन आवेशित और ये वाला हिस्सा क्या था, ऋण आवेशित था, इस ऐसा ही था। तो हो सकता है कि वहां पर हम लोग को ज्यादा सेल जोड़ना पड़े, तो इस तरीके से आरेख में हमको जो है परिपथ का चित्र जब हम बनाएंगे तो वहां पे हम लोगों को दिखाना होगा। अब बारी आती है प्लग या कुंजी की या फिर स्विच की। तो भाई स्विच यहाँ पर क्या है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि भाई इस तरीके से जब बटन है आपका, बटन जब ऑन मतलब कि जब आप चालू नहीं करे रहते हो तो यहाँ पर जब बटन होता है वो खुला होता है, ठीक है। जब आप इसको जो है चालू करते हो तो क्या हो जाता है, बटन जो है इस तरीके से बंद हो जाता है। तो ये जो है वो क्या है, बंद स्विच है और ये क्या है, खुला स्विच। आप लोग जब इसमें विद्युत चैप्टर में जब इसको पढ़ोगे, ठीक है, तो विद्युत चैप्टर में जब इसको पढ़ोगे तो इसको आप लोग बोलोगे कुंजी, ठीक है। क्या बोलोगे फिजिक्स में इसको, कुंजी बोलोगे। तो कुंजी को जब आप परिपथ में आरेख के रूप में दर्शाओगे तो उसका जो प्रतीक चिन्ह है वो बिल्कुल इस तरीके से, इस तरह से बनता है, जो आप लोगों को डायग्राम में दिखाया गया है। ये जो है वो क्या है, खुला कुंजी है, खुला कुंजी, और ये जो है इस तरीके से है वो क्या है, बंद कुंजी। तो आप लोगों को प्रतीक चिन्ह देख करके समझते जाना है, ठीक है। अब तार संधि, तार संधि का मतलब ये है इस तरीके से ये जो है ना, ये बिंदु जो है संधि बिंदु है, संधि का मतलब क्या है, यहाँ पर यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर दो से अधिक तार जो है आपस में किसी एक जगह पर मिल आकर के मिल रहे हैं, ठीक है। जैसे कि दो नदियां मिलती है, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है, प्रयाग बोला जाता है। जहां पर भी नदियां मिलती है, जैसे कि प्रयागराज है तीर्थ हमारा, वहां पर तीन नदियों का संगम है। उसी तरीके से यहाँ पर तीन तार जुड़ रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, संधि बोलते हैं, ठीक। आगे भी प्रतीक चिन्ह मैं आप लोगों को बता देती हूँ। यहाँ पर बिना संधि के तार अगर एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, मतलब कि एक तार इधर जा रहा है और एक तार इधर से आ रहा है, एक दूसरे को ये टच नहीं कर रहा है, ऊपर से जा रहा है। जैसे बहुत सारी वायरिंग होती है ना, आप लोगों ने अभी आप लोग बहुत त्योहारों का सीजन में आप लोग देख रहे होंगे कि झालर वगैरह जलाए जाते हैं, तो उसमें बहुत सारे तार इधर उधर होते हैं। और मेरे ख्याल से आप में से भी कोई ज़रूर घरों में जो है इस तरीके से कुछ ना कुछ जरूर मम्मी पापा को, भाई बहन को, बड़े भाई बहन को मदद करते होंगे। आप लोग इस तरीके से मान लो कि तार क्रॉस हो रहा है, ठीक है। अब मेरे को विद्युत आरेख में दिखाना है, तो विद्युत आरेख में दिखाने के लिए मैं क्या करूंगी, ये वाला जो यहाँ पर चिन्ह बता रही हूँ ना, ये जो चिन्ह मैं यहाँ पर बना रही हूँ वो यही दर्शा रहा है कि तार जो है एक दूसरे को इस तरीके से क्रॉस कर रहे हैं। पर इसको मेरे को क्या करना है, जब क्रॉस कर रहे हैं तो भाई उसमें तो प्लास्टिक का लेयर चढ़ा होगा ऊपर में, तो एक दूसरे से टच भी होगा, तो कुछ दिक्कत का बात नहीं होगा, शॉर्ट सर्किट वगैरह भी कुछ नहीं होगा। पर हम लोगों को आरेख में दिखाने के लिए उसको इस तरीके से शो करा शो किया जाता है। अब विद्युत बल्ब की बात करें तो विद्युत बल्ब, जैसे कि मैंने अभी अभी आप लोगों के लिए ऐसे ऐसे डायग्राम बनाया होगा, तो आप लोगों ने सोचा होगा कि अरे ये मैम क्या गोदागादी कर रही है, ऐसे ही कुछ सोचा था क्या? नहीं ना, चलो अच्छी बात है अगर नहीं सोचा है तो, बट अगर सोचा है तो जान लो भाई ये क्या है, विद्युत विद्युत बल्ब का प्रतीक है। आरेख जब हम लोगों को बनाना होता है तो हम लोग इस विद्युत बल्ब को इस तरीके से प्रदर्शित करते हैं, ठीक। अब हम बात करते हैं प्रतिरोध की, तो भाई आगे हम लोग पढ़ेंगे प्रतिरोध के बारे में, तो फिलहाल अभी जान लो कि प्रतिरोध नाम से कुछ होता है, ठीक है, जो तारों में पाया जाता है प्रतिरोध। तो अभी सिर्फ प्रतीक चिन्ह को देख लो क्या होता है वो, जस्ट आज के सेशन में ही मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, तो बिल्कुल बने रहना है आप लोगों को। गाइस मजा आ रहा है कि नहीं? पूरा शुरू से लेकर के आखिरी तक एक ही सेशन में, एक ही One Shot में मैं पूरा आज आप लोगों को पढ़ा रही हूं, तो बिल्कुल पूरा आप लोगों को एक ही बार में रिवाइज होने वाला है और आपकी पूरी परीक्षा की तैयारी आज के इस सेशन में होने वाली है। तो जाना नहीं है कहीं, शुरू से लेकर आखिरी तक पूरी क्लास देखनी है। जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताओ कौन कौन बच्चा देखेगा, मैं सबके कमेंट्स देख रही हूं, बताओ जल्दी से मुझे कौन कौन बच्चा देखेगा पूरी पूरी क्लास। ओके गुड, देखोगे ना भाई पूरा One Shot मिलने वाला है शुरू से लेकर के आखिरी तक आप लोगों को। तो ये जो है प्रतिरोधक को इस तरीके से हम जिग जैग जिग जैग मतलब इस तरीके से जो है शेप में हम लोग जो है दर्शाते हैं। इस प्रतिरोध को जो है हम लोग आर अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। अभी आगे पढ़ेंगे, पर फिलहाल आप लोग इसका प्रतीक चिन्ह यहाँ पर देख सकते हो। और जहां पर ये प्रतिरोध जो है परिवर्ती है, मतलब कि बार बार बदल रहा है, जिसको हम लोग धारा नियंत्रक के नाम से भी जानते हैं, तो वहां पर कुछ नहीं करते हैं। ये जो प्रतिरोध को हम लोगों ने प्रदर्शित किया था ना, उसमें हम लोग इस तरीके से एरो का चिन्ह लगा देते हैं या फिर इस तरीके से एरो का चिन्ह लगा देते हैं। इसका मतलब ये है, इसको खसका के हम लोग आगे पीछे करके क्या कर रहे हैं, प्रतिरोध के मान को बदल सकते हैं, ठीक है, प्रतिरोध के मान को बदल सकते हैं, इसीलिए ये क्या कहलाता है, परिवर्ती प्रतिरोध या फिर धारा नियंत्रक। धारा नियंत्रक क्यों कहलाता है बताऊंगी आगे, अभी नहीं समझ पाओगे, बस आप प्रतीक चिन्ह देख लो। एमीटर और वोल्ट मीटर की बात हो रही है तो ये जो एमीटर है, ए, ए अक्षर है, तो ये इसका प्रयोग हम लोग किस लिए करते हैं, इस एमीटर का प्रयोग जो है, जो हमारी विद्युत धारा यहाँ पर इस तार में से बह रही है ना, इसको नापने के लिए, इसका मेजरमेंट लेने के लिए हम लोग इस एमीटर का प्रयोग करते हैं। और ये एमीटर को इस तरीके से ए अक्षर में गोल बना करके एक तरफ धन और ऋण से प्रदर्शित किया जाता है। मान लो कि यहाँ पर मैं ये तार लगाई हुई हूँ जिसका प्रतिरोध क्या है, आर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस तार से बहने वाली जो विद्युत धारा है वो हम लोग नाप सकते हैं, इस तरीके से एमीटर होता है। और आप लोगों ने स्कूल में भी देखा होगा, नहीं देखा है तो जरूर आप लोग जा करके देखना। और यहाँ पर जो वोल्ट मीटर लगा हुआ है, ठीक है, तो वोल्ट मीटर किस, वोल्टेज, वोल्ट किसको बोलते हैं, वोल्टेज किसको बोलते हैं, विभव किसको बोलते हैं, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। अभी हम लोग केवल विद्युत धारा पढ़े हैं, अभी विद्युत विभव और विभवांतर पढ़ेंगे तो आप लोगों को वहां पर समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल जो विद्युत विभव एक भौतिक राशि है, आप लोगों को विद्युत धारा की तरह आगे पढ़ने के लिए मिलेगा। इसको अगर जब हम लोगों को नापना होता है तो वहां पर हम लोग क्या करते हैं, इस वोल्ट मीटर का इस्तेमाल करते हैं, जिसका प्रतीक चिन्ह जो है इस तरीके से दिया हुआ है। और इसको जो है किसी भी तार के हम लोग क्या करते हैं, सापेक्ष इस तरह से जोड़ते हैं, ठीक है। तो ये आगे भी आप लोग सीखोगे, पर कोई बात नहीं, आरेख था तो मैंने यहाँ पर भी आप लोगों को बता दिया, ठीक है। अब ये वोल्ट मीटर किसको नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वो भौतिक राशि है क्या, विद्युत विभव या फिर विभवांतर। अब इसको भी मैं समझाऊंगी आप लोगों को, क्योंकि अभी ना हम लोग पूरा विद्युत के जादू को देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं हम लोग, विद्युत के पूरे जादू को देख रहे हैं, ठीक है। तो अब जादू में क्या हो रहा था, जादू में हो रहा था कि पहले तो हम लोगों का बल्ब जल रहा था, तो कैसे जल रहा था, दिमाग का भी बल्ब शायद जल ही गया होगा इस One Shot में। आप लोगों को पूरी चीजें याद आ, याद आ गई होंगी अभी तक कि आप लोगों ने विद्युत चैप्टर में जो भी पढ़ा होगा वो सब कुछ आप लोगों को याद आ गया होगा आज के इस सेशन में। तो अभी बल्ब जला, सबसे पहले बल्ब किसके कारण जला, तो आवेश के प्रवाह के कारण जला, ठीक है। किसके कारण जला, आवेश के प्रवाह के कारण। तो ये आवेश का प्रवाह क्यों हो रहा था, तो ये आवेश का प्रवाह हो रहा था जिसकी वजह से हम लोगों को क्या मिल रही थी, इलेक्ट्रॉनों के, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के बहने की वजह से आवेशों का प्रवाह हो रहा था, जिससे हम लोगों को क्या मिल रहा था, यहाँ पे विद्युत धारा मिल रही थी। क्या मिल रही थी हम लोगों को, विद्युत धारा मिल रही थी, ठीक है। तो हुआ क्या, हम लोगों को फाइनली पता चला कि विद्युत धारा के बहने की वजह से, विद्युत धारा के इस बल्ब से होकर के गुजरने की वजह से हम लोगों को ये बल्ब जल करके मिला, ठीक है। किसमें मिला, विद्युत परिपथ में।
हम लोगों ने एक विद्युत परिपथ बनाया जिसमें हम लोगों ने बल्ब जोड़ा, ठीक है। पर यहाँ पर विद्युत धारा और ये आवेशों का जो प्रवाह है वो किसके कारण मिल रहा था हम लोगों को, किसके कारण मिल रहा था? जल्दी से देखो यहाँ पर डायग्राम में आप लोग देख सकते हो किसके कारण मिल रहा था। तो भाई हम लोगों ने यहाँ पर क्या लगाया था, एक सेल लगाया था, विद्युत सेल लगाया था हम लोगों ने। तो इस विद्युत सेल के वजह से हम लोगों को मिल रहा था, ठीक है। तो इस विद्युत सेल में ऐसा क्या है जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर जो है आवेश मिल रहे हैं, इस आवेश जो है इस धन सिरे से मिल रहे हैं और ऋण सिरे पर आकर के खत्म हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को परि, इस परिपथ में क्या मिली, विद्युत धारा मिली। कैसे मिली, इसको हम लोगों को समझना है, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे समझेंगे, तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि जैसे ये आप लोगों को विद्युत परिपथ दिख रहा है जिसमें ये बल्ब को प्रदर्शित कर रहा है, ठीक है, बल्ब को प्रदर्शित कर रहा है। यहाँ पर आप लोगों को धारा की दिशा भी बना करके दिखाई गई है इस तरीके से, ठीक है, धारा की दिशा बना करके दिखाई गई है। अब ये धारा किसकी वजह से बन बह रही है, इस सेल या फिर बैटरी की वजह से बह रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर सेल में क्या है, यहाँ पर ये जो है धन सिरा है, ये जो है क्या है, ऋण सिरा है। क्या है ये, ऋण सिरा है। अब यहाँ पे समझना क्या है आप लोगों को, आप लोगों को ये समझना है कि इस सेल से हम लोगों को क्या मिल रही है, ऊर्जा। क्या मिल रही है, ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा मिल रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पर जो तार है, ठीक है, यहाँ पर जो तार है और इस तार में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, इस तार में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको बहने के लिए ये जो बैटरी है ऊर्जा दे रहा है, ऊर्जा दे रहा है मतलब कि ऊर्जा की वजह से यहाँ पर देखो ऊर्जा दे रहा है, तो ऊर्जा की, ये ऊर्जा है ना, ये क्या है, ऊर्जा, और इस ऊर्जा की वजह से क्या हो रहा है, बल मिल रहा है। इसको विद्युत बल बोलते हैं। तो विद्युत बल को मैं इलेक्ट्रिक फोर्स के नाम से जो है यहाँ पर इसको विद्युत बल्ब को प्रदर्शित, सॉरी विद्युत बल को प्रदर्शित कर रही हूँ, ठीक है। अब जब ये विद्युत बल मिला, ठीक है, ये विद्युत बल मिला, ठीक है, तो इन विद्युत बलों की वजह से क्या होता है, इन विद्युत बलों की वजह से जो यहाँ पर इस तार के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो मुक्त होते हैं, मुक्त अवस्था में आते हैं और उनको क्या मिलता है, गति करने के लिए बल मिल रहा है यहाँ पर। अब जैसे कि आप लोगों ने कक्षा नौवीं में मोशन में पढ़ा होगा, गति कब होती है, जब हम लोग क्या लगाते हैं, आप किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो उस बल की वजह से गति होती है। तो इलेक्ट्रॉन्स भी यहाँ पर एक विद्युत आवेश का सबसे छोटा कण है, विद्युत आवेश का सबसे छोटा कण है, उससे छोटा कोई कण होता ही नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब हम लोग बैटरी लगाते हैं, तार के इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ पर विद्युत बल मिलता है, जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रॉन्स जो है क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन की गति होती है, ठीक है, इन इलेक्ट्रॉनों की गति की वजह से ही क्या होते हैं, आवेश जो है वो प्रवाहित होते हैं। अब इलेक्ट्रॉनों की गति मतलब क्या हुआ, आवेश का प्रवाह हुआ।
क्या हुआ? इलेक्ट्रॉन की गति का मतलब आवेश का प्रवाह हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की गति हुई, आवेश का प्रवाह हुआ, पर यहाँ पर हो क्या रहा है? ये प्रवाह कब होगा? जब एक उच्च होगा, एक निम्न होगा। अब जैसे कि पानी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि पानी कब बहता है, ठीक है, पानी कब बहता है? जब मान लो कि हम लोग ऊंचाई से नीचे, मतलब ऊंचाई से कोई पानी मान लो कि जैसे पहाड़ों से झरने गिरते हैं, तो क्योंकि वो ऊंचाई पर है तो वो ऊंचाई से नीचे की तरफ ही बहेगा हमेशा, ठीक है। तो उसी तरीके से जब यहाँ पर विद्युत बल लगता है तो आवेशों का प्रवाह तो होगा, पर कहाँ से कहाँ होगा? उच्च से निम्न की तरफ, ठीक है, उच्च से निम्न की तरफ, ठीक। तो ये जो उच्च से निम्न की तरफ जब प्रवाह होगा इनका, ठीक है, तो ये जो धन है, ये धन आवेश, ये जो है क्या है? उच्च है, और ये क्या है? ऋण, ये जो है इस तरफ जो है निम्न है, ठीक है, उच्च है और निम्न है यहाँ पर। और यहाँ पर जैसे कि यहाँ पे हो क्या रहा है, अब इनको जैसे कि विद्युत बल लगाया गया जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुई, इलेक्ट्रॉनों में गति हुई, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉनों में गति करवाने के कारण यहाँ पर क्या हो रहा है, काम हो रहा है, कार्य करना पड़ रहा है, मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, मेहनत तो करनी पड़ेगी। कार्य, ऊर्जा और शक्ति के बारे में आप लोगों ने कक्षा नौवीं में पढ़ा ही है, ठीक है। तो जब यहाँ पर कार्य हो रहा है, किसको बहाने के लिए, आवेशों को बहाने के लिए कार्य हो रहा है, तो यहीं से हम लोगों को क्या मिलता है, यहीं से हम लोगों को एक नई भौतिक राशि के बारे में मिलता है, जिसको हम भौतिक राशि हमको मिलती है, जिसको हम कहते हैं क्या, विद्युत विभव। तो यहाँ पर विद्युत विभव कैसे मिला कि इन आवेशों को बहाने के लिए, ठीक है, इन आवेशों को एक जगह से दूसरी जगह बहाने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ा, जो कार्य करना पड़ा, ठीक है, वही क्या कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है। और यहाँ पर हम लोग विद्युत विभव को कैसे प्रदर्शित करते हैं, तो यहाँ पर हम लोग विद्युत विभव को आप लोग नाम से ही समझ सकते हो, विभव, ठीक है, विभव, विभव बोल रहे हैं तो इसको वी अक्षर से इस विभव को प्रदर्शित करते हैं हम वी अक्षर से। और यहाँ पर जो कार्य करना पड़ रहा है आवेशों को बहाने के लिए, ये तो कार्य बटे आवेश, ठीक है। तो यहाँ पर आवेशों को कितने, मान लो कि Q आवेश को बहाने के लिए W कार्य किया गया, तो यहाँ पर विद्युत विभव क्या हो जाएगा, W बटे Q का जो अनुपात है वो विद्युत विभव हो जाएगा। ये नई भौतिक राशि मिली एक जगह से दूसरे जगह तक के आवेश को बहाने के लिए, Q आवेश को बढ़ाने के लिए W कार्य किया गया, जो हम लोगों को एक नई भौतिक राशि दिया विद्युत विभव, जिसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं V से। अब क्योंकि ये जो विद्युत विभव है, इस भौतिक राशि के बारे में सबसे पहले हम लोगों ने, हम लोगों को वोल्टा जी ने बताया। वोल्टा जो है एक साइंटिस्ट का नाम है, है ना, तो उन्हीं के नाम पर जो है इनका जो मात्रक है वो वोल्ट हुआ, ठीक है। और इस विद्युत विभव को अंग्रेजी में जो है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या फिर वोल्टेज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या फिर वोल्टेज। सुन सकते हो, सुन के अंग्रेजी के भी नाम याद रखो, आगे चल के आप लोगों को हेल्प होगा, काम आएगा बिल्कुल, है ना। तो आप लोगों को दोनों तरह से पता होना चाहिए ये क्या कहलाता है, वोल्टेज कहलाता है या फिर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी हम लोग इसको बोलते हैं। परिभाषा आप नोट कर सकते हो, किसी आवेश को विद्युत परिपथ में प्रवाहित करने में बैटरी या सेल द्वारा किया गया कार्य। ज़ाहिर सी बात है कि यहाँ पर ऊर्जा किसकी वजह से मिल रही है, ठीक है, और कार्य करने की क्षमता को ही तो क्या कहते हैं हम लोग, ऊर्जा कहते हैं। तो यहाँ पर बैटरी या सेल की वजह से ही हम लोगों को ऊर्जा मिल रही थी, है कि नहीं। तो आ, बैटरी या सेल द्वारा किया गया कार्य तथा आवेश के अनुपात को हम लोग क्या कहते हैं, उस परिपथ में विद्युत विभव कहते हैं, जिसको हम लोग V से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, V बराबर कार्य बटे आवेश, क्योंकि यहाँ पर कार्य और आवेश का अनुपात बताया गया है। विभव का मात्रक वोल्ट या फिर जूल पर कुलाम होता है। अब जूल पर कुलाम क्यों? क्योंकि जो हमारा विद्युत आवेश है इसका मात्रक हमारा क्या है, कुलाम, और जो हमारा यहाँ पर कार्य है इसका मात्रक है क्या, जूल। आप लोगों ने इसके पहले की कक्षाओं में पढ़ा ही होगा, इसलिए इसका मात्रक जूल पर कुलाम, या फिर अगर हम बात करें साइंटिस्ट के नाम पर तब हम उसको लिख लेते हैं क्या, वोल्ट, है ना। तो विद्युत विभव या फिर वोल्टेज का मात्रक होता है क्या, वोल्ट, या तो फिर joule ampere per second, sorry joule ampere, joule per ampere second. इसका मतलब क्या हुआ, तो ये भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर ये विभव है, ये डब्ल्यू है, और ये जो क्यू आवेश है, तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ा हुआ है क्या, आई बराबर क्यू बाई टी। तो यहाँ से हम लोगों को आवेश बराबर क्या मिल जाएगा, अगर मैं समय को इधर भेज दूंगी तो आवेश बराबर मिल जाएगा मेरे को क्या, आई इंटू टी। तो यहाँ पर आई का मात्रक क्या होता है, विद्युत धारा का एम्पियर और समय का सेकंड, तो इसलिए यहाँ पर आप मात्रक लिख सकते हो क्या, जूल पर एम्पियर सेकंड, ठीक है। हम लोगों ने यहाँ पर रखा क्या, Q बराबर I T. समझ में आ गया, बिल्कुल सारी चीजें याद आ गई। आप लोगों ने बहुत डिटेल में आराम आराम से पढ़ा होगा, पर मैं कोशिश कर रही हूं आप लोगों को इस सेशन में मैं आप लोगों को पूरे डिटेल में और पूरा अच्छे से आप लोगों को रिवाइज करवा दूं, पूरा One shot में आप लोगों को दे रही हूं, ठीक है। तो ये हो गया, चलो हाँ समझ में आ गया विद्युत विभव। अब हम बात करेंगे किसकी, विभवांतर की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे हम लोग, विभवांतर, ठीक है। तो यहां पर जब कार्य हो रहा था, जब कार्य हो रहा था तो आवेशों को प्रवाह जो है, यहां पर मैंने आप लोगों को बताया कि उच्च से निम्न की तरफ हो रहा था। किधर हो रहा था आवेशों का प्रवाह आप लोगों का, उच्च से, मतलब विद्युत धारा जो आप लोगों की बह रही थी, विद्युत धारा आप लोगों के उच्च से निम्न की तरफ बह रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो उच्च से निम्न की तरफ बोल रहा है, ये धन है, एक तरफ ऋण है, ठीक है। तो ये जो है क्या है, ये धनात्मक, ये जो है धनात्मक बिंदु है और ये मतलब धनात्मक हिस्सा है, ये जो है ऋणात्मक हिस्सा है, ठीक है। तो जो ये धनात्मक हिस्सा होगा इसको हम लोग बोलेंगे उच्च विभव, इसको बोलेंगे हम लोग क्या, निम्न विभव। तो मैं बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर बता देती हूँ, ये जो हिस्सा है वो क्या है, उच्च विभव का, ठीक है, और ये वाला जो हिस्सा है वो है निम्न, निम्न विभव का, ठीक है, तो इस तरीके से हो क्या रहा है, इस धन आवेश से जो ये आ, मतलब कि जो विद्युत धारा है इधर इस दिशा में बह रहे हैं, इस दिशा में बहते हुए वापस से किधर आ रहे हैं, ऋण आवेश की तरफ आ रहे हैं। धारा का प्रवाह किधर हो रहा है, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ हो रहा है। तो यहाँ पर हम लोगों के पास दो बिंदु हैं, ठीक है, क्या है, दो बिंदु हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि इस तार में मान लो कि ये वाला हिस्सा हम लोगों ने लिया, ये हमारा ए बिंदु, और ये वाला हिस्सा लिया हम लोगों ने क्या, ये हमारा बी बिंदु। और हर बिंदु पर यहाँ पर इसका विभव होगा क्या, वी ए, इस बिंदु पर वी ए विद्युत विभव होगा, है ना। विद्युत विभव आवेश को बहान प्रवाहित करने के लिए जो तार में जो किया गया कार्य है वही क्या कहला रहा है, विद्युत विभव कहला रहा है आप लोगों का। क्यू आवेश को प्रवाहित करने के लिए अगर डब्ल्यू कार्य कर रहे हैं तो डब्ल्यू और क्यू का जो अनुपात है वही विभव कहला रहा है। तो इस, इस बिंदु पर भी एक विभव होगा, दूसरे बिंदु पर भी विभव होगा। अब हम लोगों ने यहाँ पर दो बिंदु लिया, ठीक है। अब इन दोनों के बीच के जो विभव में अंतर होगा, जाहिर सी बात है मैंने आप लोगों को बताया ना कि जो आप लोगों का विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है वो किधर किधर हो रहा है, उच्च से निम्न की तरफ हो रहा है। किधर हो रहा है विद्युत धारा का प्रवाह, उच्च से निम्न की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर आपका तभी प्रवाहित होगा ना जब यहाँ पर उच्च विभव होगा और यहाँ पर क्या होगा, निम्न विभव होगा, ठीक है। जैसे कि पानी है ना, पानी ऊपर से नीचे बहती है, ठीक उसी तरीके से। तो ये जो दो बिंदुओं के बीच के विभव का जो अंतर है ना, वही क्या कहलाएगा आप लोगों का, विभवांतर। क्या कहलाएगा, विभवांतर, मतलब विभव का अंतर। दो बिंदुओं के बीच के विभव के अंतर को हम क्या कहते हैं, विभवांतर। बहुत ही आसान परिभाषा है इसकी और इसको समझना भी बहुत ज्यादा आसान है, ठीक है। आसान है कि नहीं भाई, क्यों भाई, क्यों बेटा, आसान है कि नहीं, जल्दी कमेंट्स करके बताओ। अभी तक के जो भी मैंने समझाया आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, जल्दी बताओ मुझे, बताओ भाई जल्दी बताओ। एक चीज मैं ना आप लोगों को और बताना चाहूंगी यहाँ पर, ठीक है, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि हम लोगों ने जब यहाँ पर हम विद्युत धारा प्रवाहित करा रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है वो आवेशों की वजह से हो रही है, पर विद्युत धारा का प्रवाह किधर से किधर हो रहा है, उच्च से निम्न की तरफ हो रहा है, ठीक है। किधर से किधर हो रहा है, यहाँ से यहाँ, ये देखो दिखाई दे रहा है क्या, हाँ बिल्कुल दिखाई दे रहा है, उच्च से निम्न की तरफ हमारा विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है, ठीक है। परंतु जो विद्युत धारा बहती है वो इलेक्ट्रॉन्स के बहने के कारण बहती है। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है कि जो विद्युत धारा बहती है वो किसके बहने के कारण बहती है, इलेक्ट्रॉन्स के बहने के कारण बहती है, इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह के कारण बहती है। पर इलेक्ट्रॉन्स का जो प्रवाह है, इस इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह वो ऋण से धन की तरफ होता है, ठीक है। किधर से किधर होता है, ऋण से धन की तरफ होता है। क्यों होता है, क्योंकि ये ऋण आवेश है, ठीक है, क्योंकि ये ऋण आवेश है, ठीक है। और हमारा जो धन आवेश जो प्रोटॉन है वो तो प्रवाहित हो ही नहीं रहा है, वो अपने नाभिक के साथ बैठा हुआ है। मैंने शुरुआत में ही आप लोगों को बताया था। फिर भी हम लोग यहाँ पर विद्युत धारा की दिशा कैसे इधर क्यों लेते हैं, क्यों लेते हैं हम इधर विद्युत धारा की दिशा। देखो यहाँ पे ये जो है वो विद्युत धारा की दिशा है, जबकि इलेक्ट्रॉनों के बहाव की दिशा जो है वो ये है।
ठीक है, तो बेटा इसका कारण ये है कि जब मतलब साइंटिस्ट लोगों ने जितना भी अध्ययन किया, खोज किया, ठीक है, तो उन्होंने इस कारण को बाद में जाना। मतलब पहले उन्होंने ये निकाल लिया था कि उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ हमारी विद्युत धारा बहती है। जैसे हम लोगों ने पढ़ा ना जिस सीक्वेंस में कि पहले तो भाई बल्ब जल रही थी, बल्ब क्यों जल रही थी, तो हमने देखा कि आवेश के प्रवाह के कारण जल रही थी, क्योंकि उसमें से विद्युत धारा करंट बह रहा है। करंट क्यों बह रहा है, तो आवेश के प्रवाह के कारण बह रहा है। तो आवेश क्यों प्रवाहित हो रहा है, क्योंकि एक बिंदु पर उच्च विभव है और एक बिंदु पर निम्न विभव है। तो जैसे ऊपर से नीचे पानी गिरता है, ठीक उसी तरीके से यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर विद्युत धारा भी बह रही है। पर बाद में इस चीज की क्लैरिटी मिली कि इलेक्ट्रॉनों के अणु और परमाणु में वो बाद में आए, तो इस बाद में इस चीज की क्लैरिटी मिली कि जो आवेश प्रवाहित मिल हो रहे हैं, पहले तो हमको बस इतना ही पता था कि क्यों आवेश प्रवाहित हो रहे हैं, तो जो क्यू आवेश प्रवाहित हो रहे हैं वहां पे धन आवेश और ऋण आवेश दो प्रकार के आवेश हो रहे थे, तो इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह के कारण यहाँ पर हो रहा है, ये चीज हमको बाद में पता चला। तो पहले से इस चीज को ना इस दिशा में मान लिया गया था, ठीक है, तो इस चीज को ना उसी दिशा में कंटिन्यू रखा गया, ठीक है, कंटिन्यू रखा गया। और यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह उच्च से, क्योंकि देखो जाहिर सी बात है ये भी बात सही है कि ऊपर से नीचे ही बह सकता है पानी, और जो विभव है वो भी मतलब उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ बह जाता है, इसलिए हम लोग विद्युत धारा की दिशा को जो है इस तरीके से उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ ही हम लोग इसको कंटिन्यू करें। पर जो हमारा जो इलेक्ट्रॉन है, जो इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की वजह से, ऋण आवेशों के प्रवाह की वजह से जो हम लोगों को विद्युत धारा परिणाम स्वरूप मिल, मिल रही है, ठीक है, तो उसको हम लोगों ने ऋण से धन की दिशा जो है, ये जो है इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा है, ये जो है विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा है, ठीक है। तो ये ये जो है विपरीत दिशा में होती है, तो इस चीज को आप लोगों को याद रखना है, समझना है, कंफ्यूज नहीं होना है। अब एक बात ये भी है कि यहाँ पर हम लोगों ने विद्युत धारा की दिशा जो है धन से ऋण की तरफ इसलिए लिया क्योंकि जाहिर सी बात है कि यहाँ पे उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ बह रही है और विभवांतर के वजह से हमको विद्युत धारा मिल रही है। तो विद्युत धारा के प्रवाह का कारण क्या है, उच्च विभव और निम्न विभव, विभव का अंतर ही कारण है। अगर विभव में अंतर नहीं होगा तो धारा भी नहीं बहेगी, ठीक है। इसीलिए जो हम लोग कारण जानते गए ना, धीरे धीरे कारण हम लोगों को पता चलता गया, ठीक है। तो उच्च विभव से निम्न विभव होगा तभी यहाँ पर क्या लगेगा, विद्युत बल लगेगा, जिसकी वजह से हम लोगों को इलेक्ट्रॉन जो हमारे आवेश हैं वो प्रवाहित होंगे और विद्युत धारा हम लोगों को मिलेगी। तो बस ध्यान रख लेना इस चीज को, और मे भी आप लोगों को जो है इसका कारण लिखने के लिए पूछ सकता है एग्जाम में, हो सकता है कि दो नंबर का आप लोगों को पूछ सके कि इलेक्ट्रॉनों की दिशा जो है, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा विद्युत धारा के प्रवाह के विपरीत दिशा में क्यों होती है, इसका कारण समझाइए, ठीक है। तो बाकी जो भी हम लोगों ने अभी पढ़ा है उसके रिलेटेड हम एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं छोटा सा। क्या बोल रहा है प्रश्न में, तो देखो बेटा, वैसे तो आप लोगों को जब आप लोग परीक्षा दोगे तो ज्यादातर आप लोगों को जो है थ्योरी का हिस्सा पूछेगा, ठीक है, एक नंबर की परिभाषाएं आ जाएगी। कई जगह जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आते हैं, बहुत सारे बोर्ड्स में, बिहार बोर्ड, झारखंड बोर्ड में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, और यूपी बोर्ड हो गया और छत्तीसगढ़, एमपी, राजस्थान, इन सब बोर्ड में जो है कुछ गिने चुने जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, बाकी थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं। तो एक नंबर के क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं, तो उसमें छोटी छोटी चीज़ों को आप लोगों को प्रिपेयर करना है। दो नंबर वाले में उस चीज़ को क्या करना है आप लोगों को, जो भी आप लोगों ने पढ़ा है उसको अच्छी तरह आप लोगों को डिटेल में बताने आना चाहिए, समझाने आना चाहिए। अगर आप क्लास को ध्यान से सुन रहे हो, ठीक है, तो जरूर आप एक बार पुस्तक पढ़ोगे। देखो पुस्तक पढ़ना भी बहुत जरूरी है। आप अपनी किताब पढ़ोगे तो किताब में एक बार अगर न्यूज़पेपर की तरह पढ़ोगे ना, तो अगर आपने मैम की क्लास, इला क्रांति मैम की क्लास अगर आपने ध्यान से सुनी है तो आपको I am sure बिल्कुल पक्का पक्का आपको जो है समझ में आ जाएगा और बहुत अच्छे नंबर आप ला सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक बात और बताना चाहूंगी दसवीं के बच्चों को कि भाई बड़ी कक्षाओं में जब आप जाओगे तो ये नौवीं दसवीं का ये जो फिजिक्स और ये जो साइंस का जितना भी सिलेबस है, अगर ये आप लोगों का अच्छे से क्लियर रहेगा ना तो आपकी नींव मजबूत हो पाएगी। तो जो नींव मजबूत होती है ना, असली नींव मजबूत होती है आप लोगों के नौवीं दसवीं में, ठीक है ना। चलो ठीक है भाई, छठवीं से आठवीं तक मान लो कि आप छोटे बच्चे थे, पर अब तो आप बच्चे नहीं रहे, अब आप बड़े हो गए हो, टीन एज में आ गए हो, अच्छी समझ पैदा हो गई है। नौवीं दसवीं में आप लोगों को हर कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से डिटेल में समझा समझना है। आगे चल के जो बड़े एग्जाम्स की आप लोग तैयारी करोगे, बहुत सारे तरह के एग्जाम होते हैं, जे डबल ई नीट के एग्जाम होते हैं, तो उन एग्जाम की जब आप तैयारी करोगे तो आप लोगों को ये नौवीं दसवीं का बेसिक कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं में आप लोगों को काम आएगा। इनको समझे बिना, दसवीं को समझे बिना आप कक्षा बारहवीं को नहीं समझ सकते हो। तो जितना भी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना, ये आगे आप लोगों को बहुत ज्यादा काम आने वाला है। तो इसका मतलब ये नहीं कि परीक्षा में नंबर लाना है सिर्फ इसलिए हम पढ़ रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप लोगों को पूरा पूरा ध्यान से पढ़ना होगा, ठीक है, पूरा अच्छे से समझना होगा और अपनी नींव मजबूत रखनी होगी। मतलब आपको जो बेसिक है, जो मतलब बहुत ही छोटी छोटी बातें हैं, ठीक है, छोटी छोटी और मोटी बातें, ये आप लोगों को एकदम क्लियर होनी चाहिए। और इसी के साथ हम ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन कर लेते हैं। तो जब भी इस तरीके से क्वेश्चंस आएंगे आप लोगों को, तो आप लोगों को दो या तीन नंबर के ही न्यूमेरिकल्स आएंगे, ठीक है। दो या तीन नंबर के न्यूमेरिकल्स में आप लोगों को, जैसे कि मान लो क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है, तो क्या करोगे, सबसे पहले आप सवाल को ध्यान से पढ़ना, ठीक है। पढ़ोगे किसी चार प्रति चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकंड सौ जूल की ऊष्मा जो है उत्पन्न हो रही है, तो प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो विभवांतर के बारे में मैंने आप लोगों को बताया है, पर अभी प्रतिरोध के बारे में नहीं बताया है आप लोगों को। कोई बात नहीं, ये न्यूमेरिकल आ गया है तो हम इसको अभी रहने देते हैं, पहले हम प्रतिरोध के बारे में पढ़ लेते हैं। तो प्रतिरोध जो हम लोगों को मिलेगा वो हम लोगों को मिलेगा ओम के नियम से, जिसके बाद हम लोग इस न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है बेटा। चलो, तो अब हम बारी आती है ये पढ़ने की कि ओम का नियम क्या है। तो ओम बिल्कुल एक साइंटिस्ट का नाम है, वैज्ञानिक का नाम है, जिन्होंने हम लोगों को विद्युत धारा और विद्युत विभव से संबंधित एक नियम दिया, जिस नियम का नाम है क्या, ओम का नियम। और इन ओम के नियम के अनुसार जो हम लोगों ने एक विद्युत परिपथ पहले पढ़ा था ना, ये वाला, इसी परिपथ में मैं आप लोगों को समझाती हूँ, ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर ओम के नियम के बारे में हम लोग समझ रहे हैं इस विद्युत परिपथ में, ठीक है। तो यहाँ पर जो विभवांतर है आप लोगों का, ठीक है, ये जो है विभवांतर, ये V A minus V B. तो हम लोगों ने क्या लिया, एक चालक तार लिया। एक चालक तार के हमारे पास क्या है, दो सिरे हैं। पहला सिरा आपका ए है, दूसरा सिरा वी बी है। और पहले सिरे में आप लोगों का यहाँ पर विभव क्या है, वी ए, और दूसरे सिरे पर आप लोगों का विभव क्या है, वी बी, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों सिरों में के बीच क्या है, विभवांतर, जिसको हम लोग प्रदर्शित कर रहे हैं किससे, वी से। दोनों सिरों के बीच में विभवांतर है जिसको हम लोग प्रदर्शित कर रहे हैं वी से। तो ये जो वी है वो क्या है, वी बराबर V A minus V B, ठीक है। ये वी जो है वो विद्युत विभव है दोनों बिंदुओं के बीच का, और V A minus V B क्या है, विभवांतर है दोनों बिंदुओं के बीच, ठीक है। तो यहाँ पर इन विभवांतर की वजह से ही हम लोगों को क्या मिली, विद्युत धारा मिली, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ए बिंदु पर विभव उच्च है और बी बिंदु पर विभव निम्न है, तो इसमें अंतर है जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर आवेश जो है प्रवाहित हुए, विद्युत धारा मिली, ठीक है। तो जितना विभव हम इसको देंगे उसके हिसाब से ही यहाँ पर क्या हो रही है, इस विद्युत परिपथ में ये विद्युत धारा बह रही है, ठीक है। तो ये जो विद्युत धारा है इस विभव के समान अनुपात में ही बहेगी। बस शर्त इतनी है कि यहाँ पर तापमान जो है वो नियत होना चाहिए, जो भी भौतिक राशियां हैं, लंबाई, दाब, ये सारी चीजें जो है वो नियत होनी चाहिए, ठीक है। तो ये नियत रहेगी तो हम लोगों को क्या मिलेगा, जितना हम लोग उस विद्युत परिपथ में क्या लगाएंगे, इस विद्युत परिपथ में हम क्या लगाएंगे, जितना विभव लगाएंगे। देखो यहाँ पे मैं बल्ब बना रही हूँ, ये आपका क्या है, ये जो है मान लो कि ये आप लोगों का ये, ये वाला हिस्सा ही दे, देख लेते हैं हम, ये है वी ए और ये है वी बी, और यहाँ पे हम लोगों को क्या मिलेगी, धारा बह के मिलेगी, जितना विभवांतर होगा उतना ही धारा मिलेगा। तो इन दोनों के बीच का जो विभवांतर है वो क्या है, वी है। तो ये होगा वी समानुपाती आई के, ठीक है, वी समानुपाती आई के समान अनुपात में बढ़ेगी, है ना। जैसे जैसे हम इस विभव के अंतर को अगर बढ़ाते जाएंगे, ठीक है, वैसे वैसे हम लोगों की विद्युत धारा भी क्या होगी, बढ़ते जाएगी। तो हम इसको अगर ओम के नियम के अनुसार परिभाषित करें तो कैसे लिख सकते हैं कि यदि किसी चालक तार के भौतिक अवस्था में ताप, दाब, आयतन आदि को परिवर्तित ना करें, ठीक है, परिवर्तित ना करें मतलब कि अगर ये सारी भौतिक अवस्थाएं क्या हो, नियत हो, फिक्स हो, तो चालक के चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर, ठीक है, हम लोगों ने यहाँ पर क्या लगाया, चालक के सिरों पर विभवांतर। तो चालक के सिरों पर लगाया गया जो विभवांतर V है वो इन चालक तार में बहने वाली विद्युत धारा के क्या होता है, अनुत्क्रमानुपाती या फिर समानुपाती होता है, ठीक है, अनुत्क्रमानुपाती या फिर समानुपाती। तो ये जो चिन्ह मैं यहाँ पर बना रही हूँ, ये वाला जो चिन्ह है ये है अनुत्क्रमानुपाती या फिर समानुपाती का चिन्ह, इतना तो आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है, अनुत्क्रमानुपाती या समानुपाती का चिन्ह, ठीक। और इसका मतलब ये होता है कि जितना हम विभव बढ़ाएंगे उसी के समान अनुपात में आप लोगों का विद्युत धारा भी यहाँ पर बढ़ेगा, ठीक है। अब ये जो बल्ब हम लोगों ने लगाया, ये जो हम लोगों को ये क्या मिल गया, हम लोगों को ओम का नियम मिल गया। बिल्कुल इसको बॉक्स बना करके लिख लो और ये आप लोगों को ना बहुत आगे तक काम आएगा, बहुत आगे तक, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान रख लो। आसान है कि नहीं? एकदम आसान है कि नहीं? समझ आया कि नहीं? क्लियर है कि नहीं गाइस? सभी बच्चों को एकदम क्लियर होगा, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आप लोगों को। हाँ, अब हम आगे क्या करेंगे, आगे हम इस समानुपाती के चिन्ह को अगर हटाएंगे, ठीक है, तो जैसे ही हम समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो हमको लगाना होता है क्या, बराबर का चिन्ह लगाना होता है। हमारे पास यहाँ पर पहले से आई मौजूद है, पर जब भी हम समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो हम लोग वहां पर क्या लगाते हैं, एक नियतांक लगाते हैं, जिसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं आर अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, और इसको हम लोग बोलते हैं क्या, प्रतिरोध। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम लोग, प्रतिरोध, ठीक है। ये क्या है, प्रतिरोध, ठीक। तो इसका मतलब क्या होता है ये भी मैं आप लोगों को समझा देती हूँ कि अगर हम लोगों को इस प्रतिरोध को समझना है तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आई को पक्षांतर कर लेती हूँ किधर, वी के तरफ, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को ये नई भौतिक राशि मिली, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, इसकी परिभाषा भी हम पढ़ेंगे, पर इतना ही जान लो कि ये है क्या, प्रतिरोध है यहाँ पर। और बिल्कुल ये जो V equals to R I है, V बराबर आर आई, ये जो है आपके ओम के नियम को गणितीय रूप में परिभाषित करता है। पर अगर पर, आपको कोई भी सवाल पूछा आपको वाइवा में या परीक्षा में, तो भाई V equals to R I मत बोलना। ओम का नियम, ohm's law मतलब कि V equals to R I नहीं होता है। ओम्स के नियम का ये गणितीय रूप है। परिभाषा आप लोगों को इस तरह से लिखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर चित्र भी बना सकते हो। चित्र में क्या बनाओगे आप लोग, चित्र में आप लोग यही बनाओगे कि जैसे कि मान लो कि कोई विद्युत परिपथ है आप लोगों के पास, ये आप लोगों के पास क्या है, विद्युत परिपथ, जहां पर आप लोगों ने क्या लगाया हुआ है, ये मान लो कि आप लोगों ने क्या लगाया, विद्युत सेल, धन और ऋण, उच्च विभव निम्न विभव। यहां पर क्या लगाया आप लोगों ने, बल्ब, ठीक है। तो ये क्या हुआ यहाँ पर, विद्युत धारा बही, क्योंकि यहाँ पर क्या है, इसके विभव में अंतर है। ये सेल से आप लोग क्या लगा रहे हो, यहाँ पर इसको सेल से जो है ऊर्जा दे रहे हो, और जिसकी वजह से यहाँ पर हम लोगों को क्या मिला, ये जो है ओम का नियम मिला, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, ये जो प्रतिरोध को हम प्रदर्शित कर रहे हैं ना, हम लोगों ने अभी अभी जब आरेख देखा था, विद्युत परिपथ का आरेख, तो हम लोगों ने देखा था कि जब भी हम लोगों को प्रतिरोध बनाना होता है तो हम क्या करते हैं, प्रतिरोध को इस तरह से बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बल्ब के जगह हम इस प्रतिरोध को भी वहां पर लगा करके प्रदर्शित कर सकते हैं। आगे हम पढ़ेंगे, पर फिलहाल आप इतना नोट कर सकते हो। जल्दी से फटाफट नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो बेटा।
बेटा नोट कर लिया, आगे बढ़े। ये हो गया आप लोगों का ओम का नियम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आप लोगों को जो है आराम से आप लोगों को पूछ सकता है, तीन नंबर पांच नंबर का सवाल आ सकता है आप लोगों को, तो बिल्कुल इसके लिए आप लोगों को रेडी रहना है, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्रतिरोध, जो हम लोगों को एक नई भौतिक राशि मिली तो इसके बारे में हम समझ लेते हैं। क्या मिला हम लोगों को, आर इक्वल्स टू वी बटे आई, है ना। यहाँ पे हम लोगों को विभव बटे विद्युत धारा मिला। और ये जो है प्रतिरोध की अगर परिभाषा देखें तो प्रतिरोध किसी चालक का क्या है, किसी चालक का वह गुण है, मतलब कि जो तार से हम विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे हम लोगों को उस चालक तार में ही क्या मिल रहा है, प्रतिरोध मिल रहा है। ये जो है उस चालक तार का गुण है। कैसा गुण है, जिसके द्वारा वह इसमें प्रवाहित धारा का विरोध करता है। क्या करता है, विरोध करता है। नाम से ही समझ में आ रहा है, प्रतिरोध में ही आप लोगों का क्या है, विरोध शब्द जुड़ा हुआ है। अगर आप हिंदी में संधि समास के हिसाब से अगर थोड़ा सोचोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, विरोध कर रहा है किसका, प्रवाहित धारा का। तो क्योंकि प्रवाहित धारा का विरोध कर रहा है तो हम लोगों ने इसको नाम दे दिया क्या, प्रतिरोध, क्योंकि चालक तार है, ठीक है। ये क्या है, ये जो है क्या है, चालक तार है। अब इस चालक तार में हम लोग क्या करा रहे हैं, विद्युत धारा बहा रहे हैं। आवेशों के प्रवाह की वजह से हमको विद्युत धारा मिल रही है, पर जितनी विद्युत धारा हम चालक तार में देंगे तो पूरी पूरी चालक तार में विद्युत धारा नहीं बहेगी, उसमें ना कुछ ना कुछ क्या होगा, नुकसान होगा, क्षय होगा, ठीक है। क्यों होगा वो, इस प्रतिरोध के कारण होगा, इस विरोध के कारण होगा। जैसे कि अभी हम लोग ये कैसे होगा इसको समझते हैं, आप लोगों को एग्जाम्पल मैं आप लोगों को बताती हूँ। जैसे कि यहाँ पर मान लो कि क्या है, कोई बल्ब है, ठीक है। अब बल्ब है तो बल्ब में से जब हम लोग विद्युत धारा बहाएंगे तो बल्ब हम लोगों को जल के मिलेगा, प्रकाश ऊर्जा के रूप में मिलेगा वहां पर, पर होगा क्या, बल्ब गर्म भी होगा, ठीक है। मतलब कि वहां पर प्रकाश के साथ साथ कुछ उष्मा भी उत्पन्न हो रही है, जिसकी वजह से बल्ब जो है वो गर्म हो रहा है। क्यों हो रहा है, क्योंकि वहां पर कुछ ना कुछ जो है, कुछ ना कुछ रुकावट तो होगा, जिसकी वजह से जो धारा प्रवाहित हो रही है, जो कुछ थोड़ा सा नुकसान होगा उष्मा के रूप में, जिसकी वजह से बल्ब हमारा गर्म हो जाता है। जितने भी हमारे इंस्ट्रूमेंट्स आप लोगों ने देखे होंगे, हर इंस्ट्रूमेंट जो बिजली से चलने वाले हैं सब गर्म होते हैं, तो इस प्रतिरोध की वजह से ही होते हैं, क्योंकि उष्मा के रूप में वहां पर ऊर्जा का क्या होता है, क्षय होता है, नुकसान होता है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, प्रतिरोध कहलाता है। अब इस प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, तो इस प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। ये क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, ओम। ये प्रतिरोध का मात्रक है, बिल्कुल साइंटिस्ट के नाम पर ही रखा गया, क्योंकि हम लोगों को ओम के नियम में क्या मिला, V equals to V equals to R I, ठीक है। अब यहां से हम लोगों को ये नियतांक मिला प्रतिरोध, ठीक है। अब ये प्रतिरोध नियत कब रहेगा, जब भौतिक राशियां जैसे कि ताप, दाब और आयतन ये सब नियत हो, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर मान लो कि तापमान नियत नहीं रहा, ठीक है, तो होगा क्या, इस प्रतिरोध का मान नियत ना होकर के बदलने लगेगा, ठीक है। तो इतने डिटेल में हमको नहीं जाना है, ये आप आगे की कक्षाओं में पढ़ोगे, पर बस मैं यहाँ पर आपको जानकारी दे रही हूँ कि तापमान का, दाब का और आयतन का नियत होना बहुत जरूरी है, तभी आप लोगों को यहाँ पर ये जो प्रतिरोध है वो नियत रूप में प्राप्त होगा, नहीं तो नहीं प्राप्त होगा। अब हम लोग देखेंगे कि ये प्रतिरोध का सूत्र क्या होता है, ठीक है। तो ये जो प्रतिरोध है इसका सूत्र होता है आर बराबर रो एल बाई ए, ठीक है। ये हम लोगों को कैसे मिलता है, ये हम लोगों को मिलता है कि प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है, ठीक है, किन किन कारकों पर निर्भर करता है, वहां से हम लोगों को ये प्रतिरोध का सूत्र मिलता है। फिलहाल आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, यहाँ पर एल क्या है, लंबाई है, ए जो है वो क्षेत्रफल है, और यहाँ पर ये जो रो है ये जो है यहाँ पर इसके लिए नियतांक है, ठीक है। ये कैसे आया इसको भी मैं समझाऊंगी, पर फिलहाल आप लोग यहाँ पर बॉक्स बना करके लिख सकते हो, क्योंकि हम रिवाइज कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लोगों को ये लिखना जरूरी है। इसके रिलेटेड तीन नंबर के न्यूमेरिकल आप लोगों को पूछ सकते हैं, ज्यादातर पूछे जाते हैं, अलग अलग तरीके से आप लोगों को पूछे जाते हैं। I hope कि आप लोगों ने बहुत तरह के न्यूमेरिकल प्रैक्टिस किए होंगे। हम भी कोशिश करेंगे कि आज के इस क्लास में हम कुछ न्यूमेरिकल्स जो है वो कर लें। प्रतिरोधकता की अगर बात करें तो यहाँ पर ये जो रो है, ठीक है, ये जो रो है यही क्या है, ये प्रतिरोधकता को प्रदर्शित करती है। यहाँ पर इसको ही हम लोग, इस रो को ही क्या बोलते हैं, प्रतिरोधकता बोलते हैं, जो यहाँ पर इस प्रतिरोध के सूत्र में नियतांक का कार्य करता है, ठीक है। इसको हम लोग प्रतिरोध का नियतांक बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं प्रतिरोधकता, ठीक है। इसको परिभाषित अगर करें तो क्या होगा, किसी धातु के लिए, ठीक है, क्योंकि हम लोग अभी केवल और केवल चालक धातुओं की ही बात कर रहे हैं, क्योंकि उसी में से ही जो है हमारे आवेश प्रवाहित हो सकते हैं, जिसकी वजह से विद्युत धारा प्रवाहित हो पाएगी। तो यहाँ पर किसी चालक धातु के एक समान चालक का प्रतिरोध, एक समान चालक का प्रतिरोध, मतलब कि मान लो कि कोई चालक तार है, आ, एक समान चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है, उसके अनुप्रस्थ काटकल के क्षेत्रफल के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका मतलब यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो किसी भी चालक तार है, है ना, किसी भी चालक तार में जो प्रतिरोध होता है, जिसको हम लोग इस तरह से आरेख में प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, तो इसका ये जो प्रतिरोध है वो किस पर किस पर निर्भर करता है, तार की लंबाई पर निर्भर करता है और जो तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होता है उस पर निर्भर करता है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों को जब हम लोग क्या करते हैं, इसको जब हम लोग मिला करके लिखते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर क्या मिलता है, इसको मिला करके लिखने से हम लोगों को मिलता है आर समानुपाती है एल बाई ए के। जब हम इस समानुपाती के चिन्ह को हटाते हैं तब हम लोगों को यहाँ पर क्या मिलता है, प्रतिरोधकता मिलता है, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों को रो जो है प्रतिरोधकता मिलता है। अब जब हम लोग इस प्रतिरोधकता को आ, मतलब कि यहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं तो बिल्कुल हम लोगों को कहाँ से मिला प्रतिरोधकता, इसको हम लोग को बता रहे हैं कि प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर कर रहा है, हम लोगों को वहां से मिल रहा है, वो लंबाई और अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर निर्भर कर रहा है। किसके, चालक तार के, बेटा किसके, चालक तार के। तो यहां पर आप लिख सकते हो क्या, रो बराबर पक्षांतर कर दो, क्या हो जाएगा आर इंटू ए बटे एल। तो ये क्या मिल गई आप लोगों को, किसी भी चालक तार की प्रतिरोधकता, और इस प्रतिरोधकता का मान जो है फिक्स रहता है, शून्य डिग्री के लिए फिक्स मान जो है रहता है। इसकी सारणी होती है, आप लोगों की पुस्तक में दिया होगा, पर वो सारणी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि अगर आप लोगों को परीक्षा में गणित आएगा, इससे रिलेटेड आप लोगों को अगर आंकिक प्रश्न आएंगे तो वहाँ पर आप लोगों को प्रतिरोध का मान, प्रतिरोधकता का जो नियत मान है शून्य डिग्री के लिए, वो आप लोगों को प्रश्न में सवाल में दिया रहेगा। तो बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आसानी से आप लोगों को बन जाएंगे। पर हाँ, आप लोग एनसीईआरटी की बुक में देखोगे तो वहां पर आप लोगों को जो है एक चार्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने प्रतिरोध और प्रतिरोधकता के बारे में समझा। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि मान लो कि जैसे कि कोई भी चालक तार है जिसमें से हम क्या बहा रहे हैं, यहाँ से हम विद्युत धारा बहा रहे हैं, ठीक है। तो इस चालक तार में जब विद्युत धारा बह रही है तो किसकी वजह से बह रही है, बह रही है दोनों सिरों के विभवांतर की वजह से बह रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कुछ रुकावट मौजूद है जिसको हम लोग क्या नाम दे रहे हैं, प्रतिरोध नाम दे रहे हैं। अब ये रुकावट जो मौजूद है, जो प्रतिरोध है, वो किस पर किस पर निर्भर करेगी। ये जो व्हाइट कलर से मैंने लाइन खींची है, जो चालक तार है हमारा, ठीक है, जैसे कि ये तार है, तो ये तार में आप लोग देखे होंगे कि कुछ ना कुछ यहाँ पर इसकी जो है इस तरीके से मोटाई भी होगी, ठीक है। इसकी लंबाई तो समझ में आ रही है, ये इसकी क्या है, लंबाई है, और क्या है इसकी कुछ मोटाई है। तो यहाँ पे तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये वाला जो हिस्सा है ना इसका, ये वाला जो हिस्सा है ये क्या कहलाता है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। ये क्या कहलाता है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, जिसको हम प्रदर्शित करते हैं ए अक्षर से, ठीक है। तो जो ये प्रतिरोध है जहां पर हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं, तो आप लोग इस प्रतिरोध में देख सकते हो कि मैं यहाँ पर इस सिरे से लेकर के इस सिरे तक प्रवाहित कर रही हूँ, तो मैं कितनी लंबाई में प्रवाहित कर रही हूँ। ये पहला कारक हो गया जिस पर हमारा प्रतिरोध निर्भर करेगा। प्रतिरोध मतलब कि उस चालक तार में आने वाला जो विरोध या रुकावट है जो विद्युत धारा को बहने से रोकेगा। तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, जो पहला कारक हो गया हमारा हो गया क्या, चालक तार की लंबाई। तो जितनी ज्यादा इसकी लंबाई होगी चालक तार की, उतना ज्यादा जो है प्रतिरोध अधिक होगा। लिख सकते हो थ्योरी जो मैं बोल रही हूँ बेटा, आप लोग नोट कर सकते हो। तार की लंबाई जितनी ज्यादा होगी उतना उस चालक तार का प्रतिरोध भी ज्यादा होगा, ठीक है। क्या होगा, उतना ही उस चालक तार का प्रतिरोध भी ज्यादा होगा, ठीक। अब इसके बाद हम क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पर अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में आप लोग ये वाला हिस्सा जो है आप लोग देख सकते हो तार का, ठीक है। तो यहां पर ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जितना ये जो है ये आ, मतलब यहाँ पर जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है प्रतिरोध के। और व्युत्क्रमानुपाती का मतलब ये होता है कि अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जितना ज्यादा होगा उतना ही आप लोगों का जो प्रतिरोध है वो क्या होगा, कम होगा, क्योंकि ये व्युत्क्रमानुपाती है, उल्टा है। आ, यहाँ पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज्यादा मतलब कि प्रतिरोध कम, और यहाँ पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम मतलब कि यहाँ पर क्या होगा, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम, इसका मतलब होगा आप लोगों का क्या, प्रतिरोध ज्यादा। तो इस चीज का ध्यान रखना है, इसीलिए हम क्या करते हैं, पतली तारें बनाते हैं। क्यों बनाते हैं, अब ये पूरी इंजीनियरिंग फिजिक्स है, इसमें आगे बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, पर आप लोगों को मैं यहाँ पर बताना चाहूंगी कि जैसे कि हम लोगों ने जब, यहाँ पर देख लो, एक काम करो, ये जब स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को यहाँ पर तार दिखाई थी ना, तो आप लोगों ने देखा होगा कि एक मोटी तार लेने के बजाय हम लोगों ने बहुत सारी पतली पतली तारों का गुच्छा लिया है। यहाँ पे क्या किया है, बहुत सारी पतली पतली तारों का गुच्छा लिया है। क्यों लिया है, तो इसका कारण यही है, क्या इसका कारण क्या है, पतली तारों का गुच्छा लेने का कारण यह है कि जो हमारा प्रतिरोध है वो कम हो जाता है, क्योंकि जितना अनुप्रस्थ काट का मतलब यहां पर क्या होगा, जितना अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम होगा, ठीक है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हम लोगों ने जो यहाँ पर लिया है वो इसी वजह से लिया है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब आप लोग देख रहे हो कि ये जो पतली पतली तारे हैं इसमें अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है, कम है, कम है तो मतलब यहाँ पर जो है प्रतिरोध होगा, है ना, प्रतिरोध होगा। तो बिल्कुल इस तरह से हम लोग जो है यहाँ पर देख सकते हैं। अब आगे हम बात करेंगे किसकी, आगे हम बात करेंगे, ये हमारा प्रतिरोध हो गया, प्रतिरोधकता हो गई। गाइस पूरा आप लोगों को वन शॉट मैं दे रही हूं, शुरू से लेकर के आखिरी तक ओम के नियम में हम पहुंचे हैं, बहुत ही जल्द हम इसको पूरा करने वाले हैं। तो बिल्कुल आप लोगों को इस क्लास में बने रहना है और पूरा ध्यान से आप लोगों को ये वन शॉट देखते जाना है, सुनते जाना है, ठीक है। पूरा वन शॉट देखते जाओ, सुनते जाओ। अभी तक के जो भी मैंने बताया, I hope आप लोगों को पूरी क्लैरिटी मिल गई होगी, ठीक है। ये प्रवाहित कर, प्रभावित करने वाले कारक हम पढ़ रहे हैं, तो भाई इस कारक में तीसरा वाला जो है कारक वो है आप लोगों का क्या, तापमान। क्या है, ताप, टेम्परेचर, तापमान, ठीक है। तो होता क्या है कि अब जैसे कि मान लो कि मैं तार ले रही हूं, तो एक तार का टुकड़ा मैंने लिया, तो उसका जो प्रतिरोध है ना, ये जो प्रतिरोध है वो क्या रहेगा, फिक्स्ड रहेगा, क्योंकि लंबाई बड़ी होगी नहीं, तार को मैंने काट के ले लिया और उस अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी क्या रहेगा, नियत रहेगा, ठीक है। ये जो है एक बार मैंने कोई भी चालक तार ले ली तो ये क्या हो गया, फिक्स हो गया। पर जब मैं तापमान की अगर बात करती हूँ तो तापमान जो है मतलब जिस जगह में हम लोग रखते हैं वहां पर ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए हम मान लो कि जैसे कि नॉर्थ है, मतलब कि हमारे भारत के नॉर्थ में उत्तर दिशा में तापमान कम होता है, बर्फीले जगह है, पहाड़ी एरिया है, ठंडा होता है, ठीक है, मौसम ठंडा होता है, तो वहां पर के लिए जो है वहां पर का तापमान अलग होता है, तो उसके अनुसार हम लोग वहां पर कैलकुलेशन करके जो भी आप इंजीनियर्स लोग वहां पर करते होंगे तो उसके अकॉर्डिंग करते होंगे। अब जैसे कि मान लो कि मैं रेतीले जगह की बात करूं वहां पर जो है अलग होता है, तापमान ज्यादा होता है, तो उसके मतलब कि वहां पर अलग हिसाब से जो है इंजीनियर लोग सारा सिस्टम जमाते होंगे। तो यहाँ पर जब हम लोग इसकी बात करें ना, प्रतिरोध की बात करें, तो जैसे जैसे हम लोग चालक तार का तापमान अगर बढ़ाते, तापमान को प्रदर्शित करते हैं टी से, तो चालक चालक तार का अगर हम तापमान बढ़ाएंगे तो इसका प्रतिरोध भी क्या होता है, बढ़ता है। पर ये हमारे कंट्रोल मतलब कि इसको हम लोग मतलब फिक्स नहीं रख सकते, ठीक है, फिक्स नहीं रख सकते। इसीलिए मतलब हम जब मतलब जिस जगह पर भी मान लो कि चालक तार को लगा रहे हैं तो उस जगह हम लोग मतलब सोच समझ के मतलब पूरा कैलकुलेशन करके रखते हैं। देखो आदर्श रूप में तो हम लोग जो है इस प्रतिरोध को नियत मानेंगे, परंतु आ, कुछ ना कुछ जो है फेरबदल तो होगा ही, पर हम कोशिश करते हैं कि तापमान जो है वो नियत रहे भौतिक राशि का, तभी हम वहां पर ओम के नियम का लगा करके कैलकुलेशन कर पाते हैं। पर आदर्श रूप है ये, पर जो रियलिटी है रियल में पूरा पूरा एकदम फिक्स तो हो नहीं पाता, पर फिर भी हम लोग उसको लगभग फिक्स मान के चलते हैं, ठीक है। तो इसलिए तापमान बढ़ने से प्रतिरोध बढ़ता है। इसीलिए हम लोगों ने जिन भी भौतिक राशियों के बारे में पढ़ा था यहाँ पर परिभाषा में, तो वहां पर हम लोगों ने देखा था कि ये जो भौतिक अवस्थाएं हैं, ताप, दाब और आयतन, ये जो है वो क्या होने चाहिए, नियत होने चाहिए, फिक्स होने चाहिए, परिवर्तित नहीं होने चाहिए, तभी हम लोगों का क्या लगेगा, ओम का नियम लगेगा। तो दाब का तो उतना असर होगा नहीं, आयतन तो फिक्स हो ही जाएगा क्योंकि आयतन जो है आपकी लंबाई और क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, तो इसका प्रतिरोध तो यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। पर मेन यहाँ पर सबसे ज्यादा जरूरी है कि ताप नियत होना, क्योंकि इसका बहुत इंपैक्ट पड़ता है प्रतिरोध पर, बहुत ज्यादा असर पड़ता है प्रतिरोध पर, ठीक है। इस वजह से उसको जो है मेंटेन रखना बहुत जरूरी है। पर यहाँ पर प्रभावित करने वाले कारकों में है तापमान, तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया, आप लोग देख सकते हो, लिख सकते हो, नोट कर सकते हो प्रभाव प्रवाहित करने वाले कारक, और पूरा आप लोगों को इसमें जो है थ्योरी लिखनी है, आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन करके लिखना है। जल्दी से नोट कर लो गाइस, फटाफट से। समझ आया कि नहीं? सभी बच्चों को यहाँ पर कमेंट्स करके बताते रहना है। बिल्कुल मैं आप लोगों के कमेंट्स लगातार देख रही हूं। जल्दी बताओ, अभी तक जो भी मैंने पढ़ाया क्या आप सभी बच्चों को वो पूरा क्लियर है? यस या नो, जल्दी से मेरे को बता दो, अभी तक जो भी मैंने बताया क्या पूरा आप लोगों को क्लियर है? चलो वेरी गुड। अच्छा, ये तो हम लोगों ने देख लिया, हम लोगों ने प्रतिरोध देख लिया, प्रतिरोधकता देख ली, और यहाँ पर हम लोगों ने जो है सूत्र भी देख लिया। तो एक बार फिर से मैं लिख देती हूँ आप लोगों के लिए ये जो सूत्र हैं उनको, यहाँ पर जिन भी कारकों पर निर्भर कर रहा है तो इनकी निर्भरता के अनुसार ही हम लोगों को क्या मिला, यहाँ पर एल बाई ए मिला। अगर हम समानुपाती का चिन्ह हटाए तो यहाँ पर हम लोगों को रो मिला एल बाई ए। तो यहाँ पर जो प्रवाहित प्रभावित करने वाले कारक है, तो प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक चौथा नंबर में आप लोग लिख सकते हो, यहाँ पर चौथे नंबर में आप लोग लिख लो क्या, जो हमारी प्रतिरोधकता है वो भी क्या है, यहाँ पर प्रतिरोध को प्रभावित कर रही है। तो अगर प्रतिरोधकता बढ़ेगी तो आप लोगों का प्रतिरोध भी बढ़ेगा, पर जब हम लोगों को इस प्रतिरोध को फिक्स मानना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, इस प्रतिरोधकता को फिक्स ही लेते हैं। ये प्रतिरोधकता फिक्स कब होती है, जब तापमान नियत हो तभी ये फिक्स होती है। इसीलिए हम लोगों ने जो भौतिक अवस्था में लिया कि तापमान हमारा फिक्स होना चाहिए, पहले भी मैंने आप लोगों को बताया, फिर से यहाँ पर बता रही हूँ, तापमान का नियत होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब यहाँ से हम लोगों को प्रतिरोधकता का तो मिल जाएगा, ठीक है, ये क्या मिल जाएगा, रो बराबर आर ए बाई एल। अगर कैलकुलेट करने बोला किसी का प्रतिरोधकता, किसी तार की प्रतिरोधकता, तो आप लोगों को वैल्यू दिया रहेगा न्यूमेरिकल में, आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो। पर अभी तक मैंने इसका मात्रक नहीं बताया, तो मैं मात्रक भी बता देती हूँ। इसका मात्रक होता है क्या, ओम मीटर। कैसे ओम मीटर हुआ, तो भाई प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम, और क्षेत्रफल बटे लंबाई, तो वहां पे मीटर स्क्वायर बटे में एम कट गया, तो वहां से हम लोगों को इसका मात्रक मिल गया क्या, ओम मीटर। ठीक है, क्या मिल गया इसका मात्रक, ओम मीटर। याद रखना है आप लोगों को मात्रक, ठीक है। तो देखते हैं हम एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं, और इसके पहले भी हमारा जो न्यूमेरिकल था विभवांतर वाला, वो न्यूमेरिकल भी हम करेंगे, कोशिश की हम सॉल्व कर सके और आप लोगों को सारी चीजें समझ में आए। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हो यहाँ पे प्रश्न को पढ़ो, क्या लिखा हुआ है। किसी विद्युत स्त्री में अधिकतम तापन दर के लिए 840 वाट की दर से ऊर्जा उपयुक्त होती है और 300 वाट की दर से उस समय उपभोग उपयुक्त ऊर्जा जब तापन की दर से निम्नतम है। यदि विद्युत स्रोत की वोल्टता 220 वोल्ट है तो दोनों प्रकरणों में आप लोगों को विद्युत धारा और प्रतिरोध का मान जो है निकालना है। क्या निकालना है यहाँ पे आप लोगों को, विद्युत धारा और प्रतिरोध का मान निकालना है। तो देखो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो न्यूमेरिकल है, ठीक पिछले न्यूमेरिकल की तरह ये आगे के हमारे टॉपिक शक्ति से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये न्यूमेरिकल आप देख रहे हो, तो मैं आप लोगों को इस टॉपिक के बाद इसलिए लेकर के आई हूँ कि भाई मतलब दो टॉपिक्स को मिला करके इस तरह से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर जो है इस प्रश्न को नोट करके रखना चाहो तो रख सकते हो, ठीक है। और पहले आ, मतलब कि इस शक्ति वाला टॉपिक हम पढ़ लेते हैं, इसके बाद हम लोगों ने, मैंने आप लोगों को शुरुआत में ही बताया था, तो ये टॉपिक हमारा कहाँ पर है, हाँ ठीक है। तो चलो वो तो हम कर लेंगे, पर ये न्यूमेरिकल हम यहाँ पर कर लेते हैं। पहले ये न्यूमेरिकल कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या बोल रहा है कि चार ओम प्रतिरोधक से प्रति सेकंड 100 जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, तो प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर हम लोगों को ज्ञात करना है, ठीक है। अब ये 100 जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, तो देखो दो टॉपिक से मिक्स है, यहाँ पर भी ऊष्मा की बात कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके के इन टॉपिक्स में से सवाल आएंगे। ये सवाल आपको दो नंबर का पूछेगा, अगला सवाल आपको तीन नंबर का पूछेगा, तो इस तरह से सवाल आ सकते हैं। तो जस्ट ये आप लोगों को ध्यान रखना है। पर हम करेंगे सवाल पहले हम और आगे के जो टॉपिक्स हैं वो हम रिवाइज कर लेते हैं, पर सवालों को बीच में बताना इसीलिए जरूरी है ताकि आपको पता रहे कि भाई कौन से टॉपिक से किस तरह के आप लोगों को सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। चलो तो आगे हम लोग और रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ पर क्या अगला टॉपिक हम क्या करेंगे, प्रतिरोधों का संयोजन। अच्छा, एक न्यूमेरिकल ये भी है, तो ये ट्राई करके देखते हैं क्या यहाँ पर अभी तक जो भी हम लोगों ने पढ़ा है उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखो प्रश्न को पढ़ के देखते हैं एक बार हम, ठीक है, उसके बाद हम अपने अगले टॉपिक पे आएंगे, क्या, प्रतिरोधों के संयोजन पर। तो यहाँ पे दिए गए पदार्थ के किसी एल लंबाई और ए मोटाई के तार का प्रतिरोध चार ओम है, इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई एल बाई टू और मोटाई टू ए, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न में हाँ बिल्कुल हम लोग जो अभी प्रतिरोध का जो सूत्र यहाँ पर लिखे थे आर बराबर रो एल बाई ए, ठीक है, तो बिल्कुल इसी सूत्र से जो है हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। पर बिल्कुल मैं आप लोगों को समय दे रही हूँ, थोड़ा जल्दी से एक बार प्रश्न को पढ़ो। यहाँ पर मैं थोड़ा समझा देती हूँ, फिर मैं समय देती हूँ ताकि आप लोगों को सॉल्व करना आसान हो, ठीक है। यहाँ पर दिए गए पदार्थ में मान लो कि कोई सा भी पदार्थ है जिसकी लंबाई क्या है, कोई भी पदार्थ है जिसकी लंबाई क्या है, एल है, एल लंबाई है और मोटाई क्या है इसकी, ए मोटाई है, ठीक है। और इसका प्रतिरोध क्या है, इसका प्रतिरोध मान लो कि चार ओम पहले दिया हुआ है पहले वाले पदार्थ का, ठीक है। उसके बाद क्या दिया हुआ है हम लोगों को, प-, इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का, मतलब कि पदार्थ वही है, पदार्थ वही है का मतलब क्या हो जाएगा, क्योंकि ये जो है पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, तो अगर समान पदार्थ है तो उसकी प्रतिरोधकता भी समान ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर प्रतिरोधकता में कोई बदलाव नहीं होगा, पर प्रतिरोध बदलेगा, ठीक है। तो उसी पदार्थ की लंबाई में और क्षेत्रफल में अगर हम परिवर्तन कर दे तो हम लोग क्या लेते हैं, उसका दूसरा प्रतिरोध जो है वो कुछ और आएगा। ये प्रतिरोध ही हम लोगों को क्या करना है, ज्ञात करना है। और इसकी लंबाई को मान लेते हैं, ये हम मान लिए एल वन और ए वन, और इसकी लंबाई एल टू बराबर क्या है, एल टू बराबर क्या है, पहले वाली लंबाई का आधा, पहले वाली लंबाई का आधा, ठीक है। और जो दू-, उसी पदार्थ का जो दूसरा तार हम लोग ले रहे हैं, ठीक है, ये दूसरा तार है ना, दूसरा तार, तो इसका प्रतिरोध क्या दिया हुआ है, सॉरी इसका जो है, अ, मोटाई क्या दिया हुआ है, ए टू बराबर टू ए वन। अब हम लोगों को यहाँ पर इस दूसरे तार का प्रतिरोध निकालना है, तो देखो लंबाई बदल रही है, क्षेत्रफल बदल रहा है, ठीक है। यहाँ पर प्रतिरोधकता वही रहेगी, प्रतिरोधकता क्या रहेगी, सेम रहेगी। क्यों सेम रहेगी, क्योंकि पदार्थ वही है, पदार्थ सेम है, वही है, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीजों पर निर्भर कर रहा है, किस पर किस पर, ये आर जो है निर्भर कर रहा है आप लोगों का एल और ए पर। अब इसका इस्तेमाल करके आपको सॉल्व करना है, ट्राई करो, कोशिश करो, बिल्कुल मैं यहीं पर हूं और आपको क्वेश्चन को हल करने के लिए यहाँ पर ट्राई करना है।
हो रहा है गाइस, थोड़ा बहुत ट्राई कर रहे हो, समझ आ रहा है कुछ? चलो मैं बता देती हूँ आप लोगों को। यहाँ पे जैसे कि ये है, इस रिलेशन पर निर्भर कर रहा है, पर हमारे पास यहाँ पर हम लोगों ने दो तार लिए हुए हैं, समान पदार्थ के दो तार लिए हुए हैं। तो अगर हम लोगों को उसके लिए सेकंड वाले तार के लिए R2 निकालना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एक बार यही इक्वेशन जो है हम R1 के लिए लिख सकते हैं और एक बार यही इक्वेशन जो है हम लोग किसके लिए लिख सकते हैं, R2 के लिए लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया इक्वेशन नंबर वन, ये हो गया हमारा क्या, इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, अब यहाँ पे दो इक्वेशंस हमारे हो गए। जब अगर हम लोगों को R2 यहाँ पर निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर समीकरण दो में एक का भाग देंगे। ठीक है, समीकरण दो में एक का भाग देंगे तो हो क्या जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा R2 बटे आर वन बराबर होगा L2 बटे ए टू बटे एल वन बटे ए वन। इसको अगर हम लोग फिर से जमा करके अगर लिखें तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, एल टू बटे ए टू और यहाँ पे क्या हो जाएगा गुणा में ए वन बटे एल वन, है ना। और हम लोगों को सवाल में दिया हुआ है कि L2 बराबर जो है पहले वाले तार की लंबाई का आधा और जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है पहले वाली तार की तार का दो गुना है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा प्रतिरोध, ये हो जाएगा R2 बटे आर वन बराबर हम लोग रखेंगे L2 की जगह एल वन बाई टू, है ना। और यहाँ पर हम लोग दूसरे वाले अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल की जगह में रखेंगे क्या, टू ए वन, ये हो जाएगा ए वन बटे एल वन। ठीक है, और यहाँ से क्या हो जाएगा आप लोगों का, ये L1 और ये L1 cut जाएगा, A1 और A1 cut जाएगा। गाइस ध्यान से देखना, समझ में आ रहा है कि नहीं, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं है सवाल में, बस हम लोगों को दो तार दिए हुए हैं, दो अलग अलग तार है पर पदार्थ उनका समान है। मान लो कि मैं तांबे का तार ली तो दो तार ली मैं, एक तार अलग दूसरा तार अलग, जिसमें उसकी लंबाई और क्षेत्रफल जो है अलग अलग है। तो पहले वाले का मान लो कि एल और ए है, दूसरे वाले की लंबाई को मान लो कि मैंने आधा कर दिया, उस तार का आधा कर दिया, पर उसको मैं मोटा ले ली, तार को क्या कर ली, उस तार को मोटा ले ली। तो मेरे को पहले वाले का प्रतिरोध सवाल में दिया हुआ है, दूसरे का प्रतिरोध मेरे को निकालना है, है ना। तो दूसरे का प्रतिरोध मैं कैसे निकालूंगी, तो उसके लिए मैं ये वाला जो हमारा सूत्र अभिकारक जिस पर प्रतिरोध निर्भर करता है वो मैंने जब आप लोगों को बताया तो वहां पर एल बाई ए था हमारा, ठीक है। तो इसकी सहायता से मैंने दोनों तार के लिए जो है ले लिया, आर वन हम लोगों को दिया हुआ है, are to हम लोगों को निकालना है। तो क्या करेंगे, दोनों को हम लोगों को दोनों समीकरण को एक साथ जोड़ के लिखना है। तो कैसे जोड़ के लिखूंगी, धन और ऋण मत कर देना, करेंगे क्या, भाग देंगे एक समीकरण से दूसरे समीकरण को। तो R2 निकालना है तो उसको मैंने ऊपर रख लिया, इसलिए मैंने दूसरे समीकरण से पहले समीकरण को भाग दे दिया। और भाग देने के बाद ये इस तरीके से, ये तो गणित में आप लोगों ने बीज गणित में किया होगा, है कि नहीं। तो ये हो गया आपका L1 cut गया L1 से, A1 cut गया A1 से, और यहाँ पर ये जो बटे में है ये क्या हो गया, दो गुणा दो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आप लोगों का क्या, एक बटे चार, ठीक है, एक बटे चार हो गया। अब बारी आती है इस आर वन को उधर भेजने की, तो मेरा are to बराबर क्या हो जाएगा, आर वन बटे चार। आर वन का मान कितना दिया हुआ है सवाल में, चार ओम दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या लिख लोगे आप, चार बटे चार, तो ये कैंसिल हो गया, क्या हो जाएगा एक ओम। तो यहाँ पे मेरा जो are to का मान है वो क्या आ गया, are to का मान क्या आ गया बेटा, एक ओम आ गया। सभी बच्चों को समझ में आया न्यूमेरिकल? Are to का मान एक ओम कैसे आया? बिल्कुल मैं साइड हट रही हूं और आप लोग पूरा नोट कर सकते हो। हम लोगों को दूसरे तार के प्रतिरोध को ज्ञात करना था, दूसरे तार का प्रतिरोध आ गया हमारा क्या, दूसरे तार का प्रतिरोध क्या आ गया हमारा, एक ओम का प्रतिरोध आ गया। चलो भाई अब हम चलते हैं हमारे आगे के टॉपिक में। तो हमारा अगला टॉपिक है क्या, प्रतिरोधों का संयोजन। क्या है हमारा अगला टॉपिक, प्रतिरोधों का संयोजन। तो जैसे कि अभी तक के हमारे पास एक तार थी, इस तार का जो प्रतिरोध था क्या, आर था, ठीक है, ठीक है। अब अगर ऐसा कहीं पर जरूरत आन पड़ा जहां पर हम लोगों को प्रतिरोध ज्यादा चाहिए, ठीक है, या प्रतिरोध कम चाहिए, तो प्रतिरोध ज्यादा या कम, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ आर बराबर हम लोगों को क्या मिला, we by आई, जिसका मात्रक क्या है, ओम है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इस सूत्र में देख पा रहे हो कि यहाँ पे वी और आई जो है वो क्या होंगे, समान अनुपात में तो बढ़ेंगे। तो जैसे कि मान लो कि मेरे को विद्युत धारा कम चाहिए, क्या चाहिए मेरे को, विद्युत धारा कम चाहिए, तो अगर मैं ज्यादा प्रतिरोध लगाऊंगी तो क्या होगा, यहाँ पर मेरी विद्युत धारा का जो मान है यहाँ पर कम हो जाएगा, और अगर मैं मान लो कि कम प्रतिरोध लगाऊंगी तो यहाँ पर मेरी विद्युत धारा का मान ज्यादा हो जाएगा। गाइज मैं यहाँ पर जो, जो है रो का निशान लगा रही हूँ ये, ठीक है, तो ये जो है ऊपर वाला जो साइन है ये जो है बढ़ने की, बढ़ते क्रम को दिखा रहा है, यहाँ पर बढ़ रहा है, नीचे वाला साइन है वो घट रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल पूरा पूरा ना लिखते हुए मैं बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर साइंस के माध्यम से सिखाऊंगी, तो बिल्कुल ध्यान रखना है। यहाँ पर अगर हम लोगों को विद्युत धारा का मान कम चाहिए तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, प्रतिरोधों को बढ़ाना पड़ेगा, प्रतिरोध का मान, और जहां पर हम लोगों को विद्युत धारा का मान ज्यादा चाहिए वहां पर हम लोगों को प्रतिरोध को कम करना है, ठीक है। तो जब हम लोगों को इस तरह से कुछ करना होता है तो हम क्या करते हैं, आपस में तारों को जोड़ करके, मतलब मान लो कि तार तार उतना ही है मेरे पास, उतना ही लंबा उतना ही चौड़ा है, है ना, तो क्या करूंगी, मेरे को अगर मान लो कि प्रतिरोध को बढ़ाना घटाना है, ऐसी कोई प्रैक्टिकल लाइफ में कहीं पर जरूरत होती होगी तो वहां पे मैं क्या करती हूँ, प्रतिरोधों का संयोजन करती हूँ। मतलब संयोजन का मतलब ये है कि प्रतिरोधों को मैं जोड़ती हूँ, ठीक है। तो जब मैं प्रतिरोधों को जोड़ूंगी तो मतलब मेरे पास जब एक से ज्यादा अधिक प्रतिरोध होंगे तो मान लो कि ये ए बी है सिरा, दूसरा प्रतिरोध है मेरे पास क्या, ये मान लो कि बी है, और ये वाला सिरा मान लो कि क्या है, सी है। ठीक, अब तीसरा प्रतिरोध है मेरे पास, मान लो कि ये क्या है, ये वाला सिरा इसका सी है और ये वाला सिरा इसका क्या है, डी है। ये R1 हो गया है प्रतिरोध, R2, R3, तीन प्रतिरोध है मेरे पास। ठीक है, तो मेरे को इनको जो है जोड़ना है। ठीक है, तो मैं जब इन तीन प्रतिरोध को अगर जोड़ूंगी तो मैं इनको दो तरीके से जोड़ सकती हूँ। ठीक है, एक तरीके से जोड़ूंगी तो मेरे को प्रतिरोध बढ़ के मिलेगा। ठीक है, एक तरीके से जोड़ूंगी तो क्या मिलेगा, मेरे को प्रतिरोध बढ़ के मिलेगा, और दूसरे तरीके से जोड़ूंगी तो मेरे को क्या मिलेगा, प्रतिरोध जो है घट के मिलेगा। ठीक है, एक बार मेरे को प्रतिरोध को बढ़ाना है, प्रतिरोध बढ़ाना है मतलब यहाँ पर मेरी विद्युत धारा कम हो जाएगी, और प्रतिरोध कम हो रहा है मतलब कि विद्युत धारा बढ़ जाएगी। इनको बोलते क्या है ये मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। तो इनको बोलते हैं, इनके दो नाम है, पहला है श्रेणी और दूसरा है समानांतर। ठीक है, लिख लो यहाँ पर, प्रतिरोधों का संयोजन दो तरह से किया जाता है, पहला है श्रेणी क्रम संयोजन और दूसरा क्या है, समानांतर क्रम संयोजन। ठीक है, अब ये श्रेणी क्या है, समानांतर क्या है, ये भी मैं आप लोगों को समझाऊंगी। ठीक है, जैसे कि आप लोग मान लो कि आ, स्कूल में पंक्ति में खड़े होते हो, ठीक है, तो आप लोग दो प्रकार से खड़े हो सकते हो। कैसे, एक बार लाइन वार खड़े हो सकते हो, है ना, लाइन वार खड़े हो गए तो मान लो कि यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हैं, कोई अंजलि है, कोई मान लो साक्षी है, कोई सलोनी है, कोई मान लो, है ना, कोई अभिषेक है मान लो, तो एक लाइन से जैसे खड़े हो गए, एक लाइन से कैसे खड़े हो गए, ये इस तरीके से एक लाइन से खड़े हो गए, है ना, पंक्ति में इस तरीके से, पंक्तिबद्ध जिसको बोलते हैं। ठीक है, अब एक तरीके से आप कैसे खड़े हो सकते हो, ऐसे हाथ पकड़ के आजू बाजू, ठीक है, आजू बाजू, ठीक है, तो इसको बोलते हैं क्या, चैन सीरीज, हिंदी में बोलते हैं श्रेणी। ठीक है, तो एक याद रखोगे तो दूसरा भी याद रह जाएगा, जस्ट मैंने उदाहरण देकर के आप लोगों को समझाया। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग दो प्रकार के संयोजन देख रहे हैं, एक श्रेणी क्रम संयोजन, एक समानांतर क्रम संयोजन। तो जो ये वाला मैंने बताया ना, चेन बनाते हैं, सीरीज जिसको बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, सीरीज कनेक्शन। क्या बोलते हैं इसको हम लोग अंग्रेजी में सीरीज कनेक्शन बोलते हैं। और समानांतर क्रम संयोजन तो इस तरीके से एक के पीछे एक, क्या, एक के पीछे एक, इसमें क्या है, एक के बाद एक है, इसमें एक के पीछे एक है, तो एक के पीछे एक को बोलते हैं क्या, समानांतर क्रम संयोजन, जिसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं क्या, पैरेलल।
ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम अंग्रेजी में? पैरेलल। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? समानांतर क्रम संयोजन को पैरेलल। तो सीरीज कनेक्शन और पैरेलल कनेक्शन अंग्रेजी में कहा जाता है। जो हमारे प्रतिरोध है हमारे पास, यहाँ पर मैं कम से कम तीन प्रतिरोध लेकर के बता रही हूँ। एन संख्या में प्रतिरोध हो सकते हैं, बहुत सारे प्रतिरोध हो सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो बिल्कुल आप लोगों को ध्यान से सुनना है। यहाँ पर हम समझेंगे वन बाई वन करके, ठीक है। एक और उदाहरण यहाँ पर ले लो, जैसे कि मेरे पास क्या था, बल्ब था। अभी तक के मैं बल्ब जोड़ रही थी तो मेरे पास जो विद्युत परिपथ बन रहा था इस तरीके से, ये यहाँ पर विभवांतर लग रहा था और ये क्या था यहाँ पर, ये यहाँ पर बल्ब था एक, और यहाँ पर इस तरीके से था, ठीक है। अब मैं क्या कर रही हूँ, इस बल्ब का ही क्या था मेरे पास, इस बल्ब का ही मेरे पास एक प्रतिरोध था, ठीक है। तो अगर मैं एक से ज़्यादा बल्ब जोड़ना है मेरे को, देखो प्रतिरोधों के संयोजन में मेरे को ये एग्जाम्पल लेना इसीलिए ज़रूरी है ताकि आप रियल लाइफ के वर्ड से रिलेटेड, मतलब आसपास आपके जो आगे है सामने जो है उनसे आप संबंधित अगर सीखोगे तो आपको जल्दी समझ में आएगा। तो अभी तक मैंने जो बताया उसको मैं बुकिश लैंग्वेज में आपको समझाऊंगी, पर यहाँ पर ध्यान से समझते जाओ। जैसे कि यहाँ पर क्या है, ये जो है बैटरी कनेक्ट है, बैटरी जुड़ा हुआ है। ये क्या है आप लोगों का, बैटरी जुड़ा हुआ है, जिससे हम लोग क्या कर रहे हैं, इस बल्ब को जला रहे हैं। तो बल्ब को जब हम लोग तार से जोड़ रहे हैं ना, तो मैंने यहाँ पर क्या करा, तार से ये जो है, ये मान लो कि ए हिस्सा है और ये इसका बी हिस्सा है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने इसके बी हिस्से से ये वाला जो बी हिस्सा है, मान लो कि ये वाला जो तार है उसको मैंने जोड़ा और ये वाला तार जो है वो सी हिस्सा है। तो मैंने क्या किया यहाँ पर, एक के बाद एक, मतलब चेन के रूप में जोड़ा। कैसे जोड़ा, चेन के रूप में, ठीक है। गले में भी चैन पहनते हो तो ऐसे ही रहता है ना, चेन के रूप में जोड़ दिया, सीरीज कनेक्शन। तो ये क्या कहलाता है आप लोगों का, श्रेणी क्रम संयोजन कहलाता है, श्रेणी क्रम। यहाँ पर ये जो लगा हुआ है वो स्विच है, चालू करोगे तो बल्ब जलेगा, बंद करोगे तो जो है खुला परिपथ हो जाएगा। तो बंद परिपथ में ही क्या होती है, विद्युत धारा बहती है। ठीक इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग बल्ब को देख रहे हो, ठीक है। तो ये जो इसका हिस्सा है ए हिस्सा है, ये वाला हिस्सा बी, मैं ये जो हिस्सा है बी है, मैं इसके बी वाले हिस्से में एक तार जो जोड़ रही हूँ, यहाँ पर भी जोड़ रहा है, तो ये क्या है, बी वाले हिस्से से ही जुड़ रहा है, ये भी क्या हो जाएगा बी। तो मैंने इसका क्या किया, इन दोनों, इन दोनों के जो बल्ब के पहले सिरे हैं, ठीक है, ये जो है पहले सिरे, तो यहाँ से मैंने दोनों बल्ब के पहले सिरे को पहले सिरे से ही जोड़ा। क्या किया मैंने, दोनों बल्ब के पहले सिरे को यहाँ पर मैंने पहले सिरे से ही जोड़ा और दूसरे सिरे को मैंने क्या किया, दूसरे सिरे को मैंने दूसरे सिरे से ही जोड़ा, ठीक है। तो जब इस तरह से हम लोग जोड़ते हैं तो ये क्या कहलाता है, ये संयोजन मैं बता रही हूँ कि किसको क्या बोलते हैं, ये कहलाता है आप लोगों का समानांतर क्रम संयोजन। और यहाँ पर देखो बल्ब जो है, ये इसका बल्ब का पहला सिरा है और ये इस बल्ब का क्या है, दूसरा सिरा। अब ये फर्स्ट बल्ब है और ये क्या है, सेकंड बल्ब। अब सेकंड बल्ब में ये वाला जो है उसका क्या है, ये वाला हिस्सा जो है इसका पहला सिरा है और ये वाला हिस्सा क्या है, दूसरा सिरा।
तो आप लोग देख पा रहे हो कि मैंने यहाँ पर पहले वाले बल्ब के दूसरे सिरे से दूसरे वाले बल्ब के पहले सिरे को जोड़ा है। क्या? पहले वाले बल्ब के पहले पहले वाले बल्ब के दूसरे सिरे से मैंने दूसरे वाले बल्ब के पहले सिरे को जोड़ा है। समझ, सुनाई दे रहा है, समझ आ रहा है? दिमाग का बल्ब बुझ तो नहीं गया? काफी लंबा है क्लास, One shot हम कर रहे हैं, एक बार में ही हम पूरा चैप्टर कवर कर रहे हैं, तो बिल्कुल अपने दिमाग के बल्ब को जलाए रखना है। फुल एनर्जी से पानी पीते रहो, पढ़ाई करते रहो, पानी पीते रहो, पढ़ाई करते रहो। बिल्कुल हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया है, श्रेणी क्रम संयोजन में पहले वाले बल्ब के दूसरे सिरे को दूसरे वाले बल्ब के पहले सिरे से, और यहाँ पर दूसरे वाले बल्ब के दूसरे सिरे को तीसरे वाले बल्ब के पहले सिरे से, इस तरीके से अगर मैं जोड़ूंगी तो ये क्या कहलाता है, श्रेणी क्रम संयोजन कहलाता है। तो जब हम लोग बल्ब की जगह यहाँ पर, मतलब बल्ब के अंदर का ही प्रतिरोध होता है एक्चुअली में, तो जब हम बल्ब की जगह अगर प्रतिरोध को करें तो हमारा यहाँ पर डायग्राम कैसे बन जाएगा, श्रेणी क्रम संयोजन में हमारा डायग्राम ऐसा बन जाएगा। ये हो गया क्या, पहले वाले बल्ब का दूसरा सिरा दूसरे वाले बल्ब के पहले सिरे से मैंने जोड़ दिया, पहले वाले बल्ब का दूसरा सिरा। ध्यान से सुनना, कंफ्यूज मत होना। ये सेकंड है, पहले का फर्स्ट का सेकंड है ना, एग्जाम में ऐसे ही लिखते हो ना, फर्स्ट का सेकंड इस तरीके से लिखते हो, और यहाँ पे क्या है, ये सेकंड का फर्स्ट, इस तरीके से। जस्ट समझने के लिए बता रही हूँ। ठीक इसी तरीके से मान लो कि अगर मैं यहाँ पर तीसरा वाला प्रतिरोध जोड़ूं अगर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये मान लो कि ये दूसरे का दूसरा सिरा है तो ये तीसरे के पहले सिरे से जुड़ेगा, ये श्रेणी क्रम संयोजन। ठीक है, ये क्या हो गया, श्रेणी क्रम संयोजन हो गया, है ना। और यहाँ पे हम लोग क्या लगाएंगे, विभवांतर लगाएंगे, तब जाकर के क्या बहेगी, इस परिपथ में से विद्युत धारा बहेगी। ठीक, ये हो गया श्रेणी क्रम संयोजन। अच्छे से बना लेते हैं थोड़ा डायग्राम, है ना, स्पेस मेंटेन करके, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर दोनों का डायग्राम अच्छे से समझना है। ये हो गया क्या, श्रेणी क्रम संयोजन, ये ए बी सी और डी। ठीक है, अब यहाँ पर धारा कैसे प्रवाहित होगी, जब मैं बैटरी लगाऊंगी, सेल लगाऊंगी तभी ना, एक सेल से काम नहीं बनेगा, दो सेल लगा दिया, चलो ये हो गया धन और ऋण, है ना। और यहाँ पे क्या है, विभवांतर वी ए और यहाँ पे वी डी। तो यहाँ पर जो विभव में अंतर है वो क्या है, विभव में अंतर V A minus V D है, है ना। क्या है यहाँ पर विभव में अंतर V A minus V D. अब यहाँ पर देखो जैसे कि विद्युत धारा बहेगी तो आप लोग देख सकते हो कि एक से लाइन, एक सीरीज में कनेक्ट हुआ है, ठीक है, एक सीरीज में कनेक्ट हुआ है, यहाँ पर श्रेणी में जुड़ा हुआ है प्रतिरोध, तो यहाँ पर हर प्रतिरोध में क्या बहेगा, समान विद्युत धारा बहेगी, हर प्रतिरोध में समान विद्युत धारा बहेगी। ठीक है, इसी तरह से अगर हम प्रतिरोध को समानांतर क्रम में संयोजित करें तो क्या होगा, यहाँ पे प्रतिरोध, ठीक है, तो जैसे कि आप लाइन से पंक्ति में खड़े होते हो तो मैंने क्या बताया आप लोगों को, सबके पहले सिरे को जोड़ देते हैं। तो ये क्या है, सबका पहला सिरा है, ये ए है और ये क्या है, बी है। आर वन प्रतिरोध, are to प्रतिरोध और ये हो गया आर थ्री प्रतिरोध। सबके पहले सिरे को मैंने जोड़ लिया और यहाँ पर मैं क्या करूँगी, जब विद्युत सेल लगाऊंगी विभवांतर, तब जाकर के क्या होगा, इस विभवांतर की वजह से यहाँ पर धारा प्रवाहित होगी, आई धारा प्रवाहित होगी। पर यहाँ पर आप लोगों को समझना ये है कि जैसे कि मान लो कि मैं यहाँ पर विभवांतर वी लगा रही हूँ, यहाँ पर भी मैंने विभवांतर वी लगाया था, तो यहाँ पे विभव का अंतर V A minus V D था, पर यहाँ पर जो विभव का अंतर है वो क्या है, V A minus V B है, क्योंकि सिर्फ दो ही सिरे हैं और सारे के पहले सिरे, सारे के दूसरे सारे के पहले सिरे एक तरफ, सारे के दूसरे सिरे एक तरफ, ठीक है। पर यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर दो ही सिरे हैं तो यहाँ पर विभवांतर V A minus V B हो गया। इसका मतलब ये है कि प्रत्येक प्रतिरोध के सापेक्ष जो विभव होगा वो क्या होगा, वी ही होगा। क्यों वी ही होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है केवल और केवल दो ही सिरे हैं और विभवांतर क्या होता है, दो सिरों के बीच में होता है, बटेगा नहीं यहाँ पर, है ना। पर यहाँ पर, यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो था क्या हो रहा था, यहाँ पर देखो धारा तो समान बह रही थी, पर यहाँ पर जो है एक अकेला विभव तीन को बांट रहा है, एक अकेला विभव तीन को बांट रहा है। V A minus V D का मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, V A minus V B plus V B minus V C plus V C minus V D, ऐसा हो जाएगा। तो तीन अलग अलग भाग में बट रहा है, तो इसको मान लेती हूँ मैं we one, इसको मान लेती हूँ we to और यहाँ पर इसको मान लेती हूँ क्या, we three. ये हो गया V one, V one, V two और ये हो गया क्या, we three. Are three के सापेक्ष, are to के सापेक्ष और आर वन के सापेक्ष, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर क्या था, विभव तो समान है, परंतु यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, धारा बट बांट रहे हैं, क्योंकि ये क्या है, संधि है, संधि है। अब एक संधि है, अब यहाँ से क्या हो रही है, यहाँ से धारा आ रही है, तो क्या होगा, ये इधर जाएगा, इधर जाएगा, किधर जाएगा, किधर जाएगा, तीनों तरफ जाएगा, तीनों तरफ जाएगा तो क्या होगा, बट जाएगा, बट जाएगा तो इसको मान लो कि मैं I one मानी, इसको आई टू मानी और इसको क्या मानी, I three मानी, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों के डायग्राम्स बनेंगे। जल्दी से फटाफट डायग्राम बना लो भाई। और यहाँ पर डायग्राम बन रहा है तो यहाँ पर जैसे कि विभव बढ़ रहा था, यहाँ पर विभव बढ़ रहा था तो यहाँ पे विद्युत धारा बढ़ रही है, तो आप लोग लिख सकते हो आई बराबर I one plus I two plus I three, ठीक है। इस तरीके से लिख लो भाई, जल्दी से डायग्राम बना लो। बिल्कुल आप लोगों को समय दे रही हूं मैं एक मिनट का, क्विकली।
बन गया भाई डायग्राम। चलो एक एक करके अब हम श्रेणी क्रम और संयोजन, श्रेणी और समानांतर के लिए सबसे पहले तो हम परिभाषाएं देख लेते हैं इनकी, ठीक है। ये डायग्राम जो आप लोगों ने यहाँ पर, मैं आप लोगों को तुलना करके इसीलिए बनवाई हूँ ताकि आप लोगों को दोनों का कंपैरिजन पता रहेगा तो आसान होगा समझना। और इसको एक एक करके हम लोग इसका डेरिवेशन करेंगे। डेरिवेशन छोटा सा ही है, ज्यादा बड़ा नहीं है, आसान है बहुत ज्यादा, जिसमें हम श्रेणी क्रम संयोजन का जो कुल प्रतिरोध है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, तुल्य प्रतिरोध, वो तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। बढ़ के मिलेगा कि घट के मिलेगा ये भी हमको पता चलेगा। उसी तरीके से हम क्या करेंगे, समानांतर क्रम संयोजन का भी क्या करेंगे, तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। तुल्य का मतलब होता है कुल प्रतिरोध, कि इस तरह से जब हम लोगों ने प्रतिरोधों को जोड़ा है तो उसका कुल, मतलब कि कुल मिलाकर तीनों के कारण जो तुल्य है, है ना, वो क्या होगा, मतलब उसके बराबर इक्विवेलेंट, तीनों को जोड़ने के बाद इनके इक्विवेलेंट क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले परिभाषाएं देख लो कि जब दो या दो से अधिक, जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को इस प्रकार संयोजित किया जाए कि प्रत्येक प्रतिरोध में विद्युत धारा का मान जो है एक समान हो, इस प्रकार प्रतिरोधों के संयोजन को हम लोग क्या बोलते हैं, श्रेणी क्रम संयोजन बोलते हैं, है ना। क्या बोलते हैं इसको, श्रेणी क्रम संयोजन बोलते हैं कि इस प्रकार जोड़ रहे हैं कि विद्युत धारा का मान क्या है, विद्युत धारा का मान एक समान है, है ना। और इसके बाद समानांतर क्रम संयोजन की बात करेंगे तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, दो या दो से अधिक प्रतिरोध को इस प्रकार संयोजित कर रहे हैं कि प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर का मान समान है। क्या है यहाँ पर देख रहे हो, प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर का मान समान है। तो प्रतिरोधों के इस प्रकार के संयोजन को हम क्या कहते हैं, समानांतर क्रम संयोजन बोलते हैं। अगर इसको डिटेल में एक्सप्लेन करना पड़ा, ठीक है, आप लोगों को डिटेल में लिखना पड़ा तो परिभाषा लिखने के बाद आप लिख सकते हो कि यहाँ पर जो है पहले प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से और तीसरे प्रतिरोध का पहला सिरा दूसरे प्रतिरोध के दूसरे सिरे से जोड़ा गया तो श्रेणी क्रम संयोजन। तो इस तरीके से डिटेल में एक्सप्लेन करके अगर लिखना हुआ थ्योरी में तो आप लोग लिखोगे। सेम यही डायग्राम वन बाई वन करके जब हम लोग समझेंगे तो यहाँ पर बनेगा, बिल्कुल वही डायग्राम बनेगा। तो मैं पूरा पूरा नॉमेनक्लेचर नहीं बना रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारा मैंने लिख दिया है, मैं जस्ट आप लोगों को समझाने में यहाँ पर क्विक डायग्राम बना रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा था हमारा, हम लोग यहाँ पर विभवांतर लगा रहे थे we one, we to और we three, यहाँ पे आर वन, are to और आर थ्री, है ना, और हम लोगों की धारा बह रही थी आई, तो यहाँ पे हम लोगों का विभव, विभव अलग अलग था, तो विभव V बराबर V one plus V two plus V three, ये आप लिख सकते हो क्या, समीकरण नंबर एक, ठीक है, समीकरण नंबर एक लिख सकते हो। अब हम लोगों को क्या पता है, इसके पहले प्रतिरोध के पहले हम लोगों ने ओम का नियम पढ़ा। ओम के नियम के अनुसार क्या हुआ था, ओम के नियम के अनुसार होता है V बराबर आर आई, ठीक है। मतलब कि जो विभव है वो क्या होता है, मतलब जो विभवांतर है वो तार में बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। ओम के नियम से हम लोग को मिला था V बराबर आर आई। प्रत्येक प्रतिरोध के लिए अगर, अगर अलग अलग हम लोग लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, V one बराबर आर आई वन, और क्या हो जाएगा यहाँ पर we to बराबर आर आई टू और we three बराबर आर आई थ्री, ठीक है। अब ये जितने भी मान हम लोगों को मिले हैं, ठीक है, ये सभी मान को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर समीकरण एक में रख देंगे। तो जब हम लोग इन सभी मानों को समीकरण एक में रखेंगे तो हम लोगों का समीकरण क्या हो जाएगा, आर आई बराबर यहाँ पे R one I plus R two I plus R three I, ठीक है। तो आप लोग देख पा रहे हो समीकरण में एक चीज जो है वो कॉमन है। श्रेणी क्रम में जोड़ने का मतलब क्या होता है कि हर प्रतिरोध से एक समान विद्युत धारा बह रही है। अभी अभी हम लोगों ने परिभाषा में पढ़ा, ठीक। तो यहाँ पर से हमारा क्या हो जाएगा, ये आर आई है और यहाँ से क्योंकि विद्युत धारा समान है तो ये जो है आई जो है हमारा विद्युत धारा कॉमन निकल जाएगा, अंदर बच जाएगा आर वन, are to और आर थ्री, ठीक है। अब ये जब बाहर निकल गया तो गणित तो पढ़े ही हो, है कि नहीं। जो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ये धारा और ये धारा दोनों पक्षों में एक समान है तो कैंसिल हो जाएगी और बचेगा क्या यहाँ पर, आर बराबर R one plus R two plus R three. ये हो गया हमारा क्या, जब हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ रहे हैं, जब हम श्रेणी क्रम में जोड़ रहे हैं तो यहाँ पर ये जो श्रेणी क्रम में हमारा क्या हो गया, श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध, ठीक है। अब यहाँ पर ये तुल्य प्रतिरोध हो गया, मतलब ये वाला जो आर है उसको मैं कैसे लिखूंगी, यहाँ पर लिखूंगी आर तुल्य बराबर R one plus R two plus R three. इसको आर इक्विवेलेंट भी बोलते हैं अंग्रेजी में, आर इक्विवेलेंट इस तरीके से भी प्रदर्शित करते हैं अंग्रेजी में, ठीक है। तो कई पुस्तकों में आप लोगों को दिखेगा तुल्य मतलब कि इक्विवेलेंट, लगभग बराबर, ठीक है। तो ये मिल गया हम लोगों को यहाँ पे क्या, तुल्य प्रतिरोध। बॉक्स बना लो भाई, ये आपका श्रेणी क्रम का डेरिवेशन हो गया पूरा, यही है श्रेणी क्रम में, बस और कुछ भी नहीं है। जल्दी से नोट कर लो फटाफट से। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर देखो तीन जो है जुड़ रहे हैं। मान लो कि यहाँ पर एक ओम, दो ओम और तीन ओम होगा, तो तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, टोटल छह ओम का हो जाएगा यहाँ पर क्या, तुल्य प्रतिरोध, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम लोग श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को संयोजित करते हैं, जोड़ते हैं, तो हमारा जो तुल्य प्रतिरोध का मान होता है वो क्या होता है, बढ़ता है। तुल्य प्रतिरोध का मान क्या होता है, बढ़ता है। तो बिल्कुल आप लोग नीचे लिख सकते हो कि जो तुल्य प्रतिरोध, जब भी हम लोगों को क्या है प्रतिरोध ज्यादा चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, उसको श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, ठीक है। इसके विपरीत होगा समानांतर क्रम में, जब भी हम लोगों को कम प्रतिरोध चाहिए तो उसको हम लोग समानांतर क्रम में जोड़ेंगे, वहां पे तुल्य प्रतिरोध का मान हम लोगों को कम मिलेगा, पर इसको हम लोग जो है करके देखेंगे तब समझेंगे। अच्छा, क्या क्या कंक्लूजन निकला कि यहाँ पे धारा समान है, विभव बढ़ रहे हैं, ठीक है, और जो प्रतिरोध का मान है वो हम लोगों को क्या हो रहा है, बढ़ के मिल रहा है, जो कि तीनों प्रतिरोध के योग के बराबर है। तो चार कंक्लूजन हम लोगों को यहाँ पर मिलते हैं। अब हम बात करेंगे किसकी, समानांतर क्रम संयोजन की। तो बिल्कुल समानांतर क्रम संयोजन में जैसा डायग्राम हम लोगों ने वहां पर बनाया था, बिल्कुल वही डायग्राम हम वापस से बना रहे हैं। बिल्कुल आप लोगों को बार बार डायग्राम अगर बनाना है तो अच्छी बात है, उससे प्रैक्टिस हो जाएगी। अब मुझे तो अलग अलग स्लाइड में पढ़ाना है तो मुझे बनाना ही पड़ेगा, पर पूरा पूरा नहीं बना रही हूँ क्योंकि मैंने पूरा पूरा बना करके ऑलरेडी एक बार आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, दो ही सिरे हैं, दो ही सिरे हैं, तो इनके वजह से क्या होगा, सभी के सापेक्ष का जो विभव होगा एक समान होगा, जबकि क्या होगा, जबकि विद्युत धारा जो है बट जाएगी तीनों में I one, I two, I three. तो यहाँ पे बट क्या रही है, विद्युत धारा बट रही है। तो यहाँ से हम लोगों को समीकरण मिला था I बराबर I one plus I two plus I three, ठीक है। ये हो गया समीकरण नंबर एक, बिल्कुल लिख लो समीकरण नंबर एक, ऑलरेडी समझ चुके हैं हम इसको, ठीक है। अब वापस से हम लोगों को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, वापस से हम लोगों को यहाँ पर तीनों प्रतिरोधों के लिए ओम का नियम लगाना पड़ेगा। तो ओम के नियम के अनुसार क्या होता है, ओम के नियम से यहाँ पर देखो धारा अलग अलग है, विभव समान है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सबसे पहले V बराबर V बराबर पहले वाले प्रतिरोध के लिए क्या हो जाएगा, आर आई होता है ना, तो आर वन I one, तो यहां से हम लिख सकते हैं क्या, I one बराबर V बटे आर वन, ठीक है। तो ये समीकरण दो हो गया मान लो। और इसी तरीके से V बराबर दूसरे वाले प्रतिरोध के लिए R2 और I2, जिसको हम लोग लिख सकते हैं I2 बराबर V बटे are to, ये हो गया हमारा क्या, तीसरा समीकरण। अब अगला नेक्स्ट लिख सकते हैं हम लोग क्या, V बराबर आर थ्री I three, यहां से क्या हो जाएगा, I three बराबर हमारा हो जाएगा V बटे आर थ्री, ये हो गया हमारा क्या चौथा समीकरण। तो दो तीन और चार समीकरण देख लिए। अब कुल विभव के लिए लास्ट वाले के लिए पूरे परिपथ के लिए क्या हो जाएगा, V equals to R I, ठीक है। यहाँ पर ये जो R है वो क्या है, तुल्य प्रतिरोध है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, I बराबर V बटे आर तुल्य, क्या हो जाएगा ये V बटे आर तुल्य, जो पूरे परिपथ का जो कुल प्रतिरोध है वो। अब ये हो गया हमारा समीकरण नंबर पांच। अब क्या करेंगे, दो तीन चार पांच जो हमारा समीकरण है उसको हम लोग रखेंगे किसमें, एक में, ठीक है। चलो भाई रखो फटाफट से, बिल्कुल मैं भी रख रही हूँ आप लोगों के साथ, वैल्यू रखो। क्या हो जाएगा यहाँ पर आप लोगों का, आ, ये हो जाएगा V by are तुल्य बराबर ये हो जाएगा V by R one plus V by R two plus V by R three. होगा कि नहीं? जल्दी से बताओ। हाँ भाई, होगा कि नहीं? जाग रहे हो कि सो रहे हो? सोना नहीं है, जागते रहो, जागते रहना है, पढ़ाई करते रहना है। बिल्कुल हम बहुत जल्द ही पूरा कर लेंगे हमारा One shot, जल्दी से ही पूरा हो जाएगा हमारा। यहाँ पर क्या होगा हमारा V जो है ये R तुल्य और यहाँ पे ये कॉमन निकल जाएगा। जब कॉमन निकलेगा तो क्या होगा, यहाँ पे ये हो जाएगा एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus ये क्या हो जाएगा एक बटे आर थ्री. ठीक है, होगा कि नहीं? यस या नो, जल्दी से बताओ। यहाँ पर क्या हो सकता है आप लोगों का ये विभव और ये विभव जो है एक समान है, कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या एक बटे आर तुल्य बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. ठीक है, इस तरीके से बच जाएगा ये। तो ये हमारा इक्वेशन हो जाएगा क्या, समानांतर क्रम संयोजन के लिए, प्रतिरोधों के समानांतर क्रम संयोजन के लिए ये हमारा इक्वेशन हो जाएगा। लिख सकते हो आप लोग बिल्कुल। अब यहाँ पर जब हम लोगों को मिलेगा तो यहाँ पर जो हमारा जो तुल्य प्रतिरोध है वो घट करके मिलेगा। तुल्य प्रतिरोध घट करके मिलेगा मतलब कि जो हमारा परिपथ है, विद्युत परिपथ, उसकी विद्युत धारा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो बिल्कुल आप लोग कंक्लूजन लिख सकते हो कि यहाँ पर क्या है, विभव समान है, जबकि दूसरा क्या हो रहा है, यहाँ पर धारा जो है क्या है, अलग अलग है तीनों ही प्रतिरोध के लिए। ये हमारा दूसरा कंक्लूजन हो गया है ना। श्रेणी क्रम में भी ऐसे ही मैंने आप लोगों को बोल करके बताया था। और यहाँ पर नेक्स्ट कंक्लूजन क्या हो जाएगा कि जो तुल्य प्रतिरोध हम लोगों को मिल रहा है, तुल्य प्रतिरोध क्या मिलेगा, वो हम लोगों को घट करके मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पर जो नेक्स्ट कंक्लूजन है वो आप लोगों का ये फॉर्मूला हो सकता है कि यहाँ पर जो तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम है, क्या तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम है वो जो हमारा प्रत्येक प्रतिरोध के व्युत्क्रम के योग के बराबर है। तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम प्रत्येक प्रतिरोध के व्युत्क्रम के बराबर है। तो ध्यान से सुन लो, बस रिवाइज कर रही हूँ, ठीक है। आप लोगों ने पूरा चीज लिखा होगा अपने नोट्स में। तो ये हो गया आप लोगों का समानांतर क्रम संयोजन, ठीक है। अब इसके रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करना है। क्या करना है, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करना है। तो मैं आप लोगों को सवाल पढ़ के बता रही हूँ और बिल्कुल आप लोगों को कोशिश करना है। और भी सवाल हमारे रह गए हैं, सारे सवाल करेंगे हम। फिलहाल हम प्रतिरोधों के संयोजन से संबंधित ये सवाल पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, ट्राई करेंगे। नीचे दिए गए चित्र में पर के परिपथ आरेख में मान लीजिए कि प्रतिरोधक R1, R2 और R3 के मान क्रमशः 5 ओम, 10 ओम और 30 ओम है, ठीक है। तो यहाँ पे R1 का मान क्या है, 5 ओम, और R2 का मान है 10 ओम और इसका मान है क्या, 30 ओम।
और यहाँ पे 12 वोल्ट की बैटरी से संयोजित किया गया है, तो मतलब ये जो बैटरी लगाई गई है 12 वोल्ट की। और ये संयोजन कैसा है, चित्र देख के ही समझ में आ रहा है परिपथ के आरेख से कि समानांतर क्रम संयोजन है। और इस समानांतर क्रम संयोजन में हम लोगों को प्रत्येक प्रतिरोध से बहने वाली धारा निकालनी है। इसका मतलब ये है कि अभी अभी जो हम लोगों ने पढ़ा है तो वहाँ पे क्या पढ़ा कि इस विद्युत परिपथ में इस वोल्टेज के कारण आई धारा बह रही है जो तीन भागों में बढ़ रही है, I one, I to और I three. तो ये I one, I two, I three हम लोगों को ज्ञात करना है। तो लिख लो पहले, सबसे पहले ए में हम लोगों को क्या निकालना है, I one, I two, I three निकालना है। ठीक है भाई, निकल जाएगा, बिल्कुल आराम से निकल जाएगा, है ना। और उसके बाद सेकंड में क्या निकालना है, परिपथ में प्रवाहित कुल धारा निकालनी है। तो कुल धारा निकालना तो बहुत आसान है, इन तीनों को जोड़ देंगे, इन तीनों को जोड़ देंगे तो क्या निकल जाएगा हमारे पास, परिपथ में कुल विद्युत धारा निकल जाएगा। ठीक है, और परिपथ का कुल प्रतिरोध परिकलित करीजिए। तो यहाँ पर हम लोगों को करना क्या है, कुल प्रतिरोध का मतलब क्या निकालना है, यहाँ पर हम लोगों को इस समानांतर क्रम में हम लोगों को तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। क्या करना है यहाँ पर, तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखो सॉल्व कैसे होगा मैं आप लोगों को बता रही हूँ, हिंट दे रही हूँ, आप लोगों को करना है। देखो यहाँ पे हम लोगों को 12 वोल्ट का यहाँ पर बैटरी का विभव दिया हुआ है, तो यहाँ पर प्रत्येक के सापेक्ष क्या लगेगा, वी विभव लगेगा। ठीक है, तो अगर हम प्रत्येक के सापेक्ष ओम का नियम लगाएंगे, जो 2 3 4 5 अभी अभी मैंने आप लोगों को समीकरण दिखाए थे समानांतर क्रम संयोजन में, तो उन समीकरण की सहायता से यहाँ पर प्रत्येक के सापेक्ष जो है विद्युत धारा निकल जाएगी I one, I two, I three. ठीक है, और इन तीनों को जब आप जोड़ोगे तो कुल धारा निकल जाएगी। और जो प्रतिरोध के लिए संयोजन के लिए सूत्र है आप लोगों का, ये सूत्र क्या है आप लोगों का, ये सूत्र है आप लोगों का एक बटे आर तुल्य बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. तो ये सूत्र लगाओगे तो निकल जाएगा। यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ, यहाँ पे I one का सूत्र क्या हो जाएगा, I one का सूत्र हो जाएगा वी बटे आर वन, और आई टू का सूत्र हो जाएगा क्या, वी बटे are to, और I three का सूत्र हो जाएगा वी बटे आर थ्री. सारा कुछ मैंने आप लोगों को हिंट कर दिया है, अब थोड़ा कोशिश करो आप अपने तरफ से, कर रहे हो कोशिश, ट्राई कर रहे हो। चलो सॉल्व करते हैं, हम सॉल्व करते हैं बिल्कुल। I one कितना आया, किसी का आंसर आया, जल्दी से कमेंट्स करके बताओ कितना आया। बहुत ही आसान है। आर वन कितना दिया हुआ है, 5 ओम। चलो वन बाई वन करके करते जाते हैं। यहाँ पर हम I one हमारे पास निकालना है हम लोगों को, जिसके लिए प्रतिरोध दिया हुआ है 5 ओम और विभव दिया हुआ है 12 वोल्ट का। ठीक है, आई टू निकालना है, इसके लिए क्या दिया हुआ है प्रतिरोध हम लोगों को प्रश्न में देखो यहाँ पर दिया हुआ है 10 ओम और 30 ओम। ठीक है, तो ये दिया हुआ है 10 ओम और थर्ड वाले के लिए दिया हुआ है ये 30 ओम। ठीक है, ये तो है सबके लिए सेम होगा, क्या होगा ये 12 और 12, कितना आया I one I two I three कितना आया, जल्दी से बताओ कैलकुलेट करके कितना आया।
ये आएगा आप लोगों का क्या, दो दशमलव चार ओम, ठीक है, और ये आ गया आप लोगों का एक दशमलव दो ओम, और ये आ गया आप लोगों का क्या, शून्य दशमलव चार, सॉरी ओम नहीं भाई एम्पियर, हम लोग तो विद्युत धारा निकाल रहे हैं ना, ध्यान रखना आप भी, है ना, मैंने भी गलती से बोल दिया अभी पाँच ओम और दस ओम और तीस ओम के फ्लो फ्लो में, तो ध्यान रखो हम लोग विद्युत धारा निकाल रहे हैं। तो पहली वाली विद्युत धारा हम लोगों को दो दशमलव चार एम्पियर और दूसरी वाली एक दशमलव दो एम्पियर और तीसरी वाली शून्य दशमलव चार एम्पियर मिली। तो हम लोगों को ये पहला वाला ए हिस्सा तो हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, ठीक है, ए हिस्सा हमने सॉल्व कर लिया। अब बी हिस्से में हम लोगों को क्या पूछा था, बी हिस्से में हम लोगों को कुल विद्युत धारा पूछी थी, परिपथ से बहने वाली कुल विद्युत धारा। तो तीनों को जोड़ देंगे, क्या करेंगे, तीनों को जोड़ देंगे, जल्दी से जोड़ दो, कितना आएगा, एक है दो दशमलव चार प्लस एक दो, एक दशमलव दो एम्पियर और तीसरा क्या है शून्य दशमलव चार एम्पियर। जोड़ो कितना आएगा, जोड़ो कितना आएगा, ये हो जाएगा कुल चार एम्पियर। हाँ चार एम्पियर विद्युत धारा, कुल विद्युत धारा। तो ये आ गया आपका बी आंसर, आंसर बी, है ना। अब नेक्स्ट हम लोगों को क्या बोला है, तुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए बोला है। तो एक बटे आर तुल्य बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक बटे पांच प्लस एक बटे दस और एक बटे तीस ओम, है ना। अब यहाँ पर अब इसका आप लोगों को लघुत्तम समापवर्त निकालना है। भाई एलसीएम निकालने आना चाहिए, समानांतर क्रम संयोजन सॉल्व करने के लिए आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा जरूरी है, आपको फटाफट से सीखना पड़ेगा कि कैसे निकालना है करके। और बिल्कुल अगर जब तक कि आप लोगों को ये क्लियर नहीं होगा तब तक के गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, तब तक के क्या हो जाएगा, गड़बड़। कैसे निकालते हैं लघुत्तम, चलो भाई अब इतनी गणित तो मतलब कि मुझे बतानी नहीं चाहिए, पर फिर भी चलो मैं बता देती हूँ। पाँच, दस और तीस, ठीक है, पाँच एकम पाँच दूनी और ये क्या हो गया पाँच छक्का, यहाँ पे क्या हो गया दो एकम और ये क्या हो गया दो तिया, तो ये क्या हो गया पाँच गुणा दो गुणा तीन कितना हो गया, पाँच दूनी दस तिया तीस, क्या आ गया इसका एलसीएम आपका आ गया तीस। तो यहाँ पर हो जाएगा क्या पाँच छक्का तीस और ये हो जाएगा दस तिया तीस और यहाँ पे एक हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा छः चार दस और दस बटे तीस, मतलब ये हो गया क्या एक बटे तीन। तो यहाँ पर आप लोगों का एक बटे आर तुल्य बराबर कितना आ गया, एक बटे तीन आ गया। इसका मतलब आप लोग अगर यहाँ पर तुलना करोगे तो तुलना करने से आपको आर तुल्य क्या मिल जाएगा, यहाँ पर आर तुल्य बराबर मिल जाएगा तीन ओम। तो ये हो गया आप लोगों का क्या आंसर सी, क्या हो गया ये आंसर सी। समझ आ गया सभी को? अच्छा प्रश्न था, क्यों भाई था कि नहीं अच्छा सवाल? जल्दी से बताओ कमेंट्स करके, सबके कमेंट्स आते आने चाहिए। बिल्कुल दिमाग का बल्ब जल रहा है कि नहीं, धारा बह रही है कि नहीं आप लोगों के दिमाग में, ये मेरे को आप लोगों को कमेंट्स करके आप सभी बच्चे मेरे को बताते रहिए, बिल्कुल बने रहिए हमारे साथ। और इसी के साथ हम अपना नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं। क्या होगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक?
विद्युत शक्ति बहुत ही थोड़ा सा हिस्सा बचा हुआ है, जल्दी से हम जो है पूरा electricity यानी कि विद्युत का पूरा One shot कवर कर लेंगे। विद्युत शक्ति के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगी, सेल द्वारा, सेल द्वारा विद्युत शक्ति क्या होती है। तो जब मैंने आप लोगों को बताया था कि जैसे कि मान लो कि जो विद्युत धारा बह रही है, मैंने विद्युत परिपथ के बारे में बताया, वहां पर एक सेल लगा हुआ था, है ना, क्या लगा हुआ था, सेल लगा हुआ था। इसमें क्या हो रहा था, विद्युत धारा बह रही थी जिसमें बल्ब लगा हुआ था मान लो, है ना। तो अब ये विद्युत धारा किसके कारण बह रही थी, इस सेल से मिलने वाली ऊर्जा के कारण। किसके कारण, इस सेल से मिलने वाली ऊर्जा के कारण यहाँ पर क्या लग रहा था, विद्युत बल लग रहा था। क्या लग रहा था, विद्युत बल लग रहा था। तो ये जो ऊर्जा मिल रही है, ठीक है, तो इस ऊर्जा के लिए यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर इस ऊर्जा मतलब ये जो ऊर्जा मिल रही है, है ना, जिसकी वजह से यहाँ पर विद्युत धारा बह रही है, ठीक है, तो ये जिसके वजह से विद्युत बल लग रहा था, तो इस विद्युत बल की वजह से क्या हो रहा था, आवेशों की गति हो रही थी, ठीक है। आवेशों की गति जब हो रही थी, ठीक है, तो यहां पर क्या करना पड़ रहा था, कार्य करना पड़ रहा था। और यहां पर हम लोगों ने विभव बराबर क्या पढ़ा था, कार्य बटे आवेश, ठीक है, क्योंकि क्यू आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के ले जाने के लिए कितना कार्य करना पड़ता है, इन दोनों के अनुपात को हम लोग क्या कह रहे थे, विभव कह रहे थे। पर जब शक्ति की बात करेंगे तो शक्ति में क्या हो जाएगा कि कार्य की दर, मतलब कि कार्य की दर मतलब कितने समय में वो कार्य हो रहा है वो उसकी शक्ति कहलाएगी, ठीक है। जैसे कि मान लो, मान लो कि क्या हुआ कि एक बॉडी बिल्डर एक पंच मारता है, ठीक है, तो वो कितनी शक्ति मतलब कितनी ताकत लगाया उसमें, तो देखो वो पंच मारा तो क्या किया, कार्य किया, है ना, कार्य किया तभी तो किसी सामने वाले का क्या हो गया, सर फट गया, ठीक है। तो वो कितने समय में मारा, मतलब कितनी स्पीड से मारा, ये भी तो मैटर करेगा ना, कितने आ, मतलब जल्दी से मारा, एक सेकंड में मारा, दो सेकंड में मारा, तो वहां से जो है आप लोगों का यहाँ पर शक्ति उसका पता चलता है कि उसके मुक्के में कितनी शक्ति है। तो जहां यहाँ पे हम लोग विद्युत शक्ति की बात कर रहे हैं तो विद्युत शक्ति का मतलब क्या हो गया कि अगर जो सेल द्वारा परिपथ में धारा प्रवाहित हो रही है, ये सेल द्वारा जो परिपथ में धारा प्रवाहित हो रही है, तो इसके लिए जो कार्य करना पड़ रहा है, तो इस कार्य की जो दर है, इस कार्य को करने की जो दर है वो क्या कहलाती है, इस विद्युत परिपथ की शक्ति कहलाती है। क्या कहलाती है, इस विद्युत परिपथ की शक्ति, कि उस कार्य को करने के लिए उसको कितना समय लगा वो उस परिपथ की विद्युत शक्ति कहलाती है। और इसका जो मात्रक होता है वो होता है वॉट, क्योंकि आप साइंटिस्ट के नाम यहाँ पर साइंटिस्ट के नाम में यहाँ पर वॉट शब्द है, इसी वजह से यहाँ पर वॉट लिया गया। या तो फिर आप इसका मात्रक लिख सकते हो क्या, जूल पर सेकंड भी लिख सकते हो यहाँ पर, अगर आप जो है शक्ति का मात्रक लिखना चाहो तो। इस शक्ति को हम लोग क्या कर रहे हैं, कैपिटल पी अक्षर से प्रदर्शित कर रहे हैं। इस विद्युत शक्ति को कैपिटल पी अक्षर से प्रदर्शित कर रहे हैं। समझ में आया सभी को? अब इसके रिलेटेड आपको जैसे क्वेश्चन आएगा तो ये बिल्कुल आप लोगों को तीन नंबर का सवाल, दो नंबर का सवाल पूछ सकता है, अगर सिर्फ परिभाषा पूछेगा तो। या तो फिर आप लोगों को ये जो लिखा हुआ है ना, ये वाली थ्योरी आप लोगों को जो है ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन में भी आप लोगों को पूछ सकती है। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, इसको नोट कर सकते हो, ठीक है।
अब इसके आगे हम लोगों को करना क्या है, देखो यहाँ से हम लोगों को क्या मिल रहा है, यहाँ से हम लोगों को W बराबर Q और V, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर किया गया कार्य चाहिए कितने समय में हो रहा है, ठीक है। तो इसके आगे हम लोग देखेंगे विद्युत शक्ति के बारे में, बिल्कुल यहाँ पर हम ध्यान से देखेंगे कि हम लोगों को यहाँ पे मिल रहा था क्या, W बटे Q, और W हमारे पास क्या है यहाँ पर, Q into V, sorry ये T है, है ना, और ये बटे में क्या है, T, ठीक है। अब यहाँ से क्या हो गया, क्यू वी मैंने रख दिया है ना, T रख दिया, और फिर ये तो कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये क्या हो गया, पावर का इस तरीके से आप लिख सकते हो Q into we, हाँ ये हो गया। अब इसके आगे हम लोगों ने I बराबर क्या पढ़ा था, I बराबर Q by T पढ़ा था, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर आवेश लिखूं तो आवेश बराबर मैं क्या लिख सकती हूँ, I into T, क्या लिख सकती हूँ, I into T. तो यहाँ पर मैं आवेश के जगह में अगर रखूंगी, क्या रखूंगी यहाँ पर, I T और V, तो बटे में क्या हो जाएगा T, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये T और T जो है कट जाएगा और ये हो जाएगा क्या, I और V, या तो फिर इसको आप लिख सकते हो VI। तो यहाँ से इसका हम लोगों ने इस्तेमाल किया, इसको लिख लो, चूंकि ये होता है तो यहाँ से हम लोगों को ये पावर बराबर क्या मिल गया, पावर बराबर यानी कि शक्ति, शक्ति को अंग्रेजी में बोलते हैं पावर, तो शक्ति, विद्युत शक्ति बराबर हम लोगों को क्या मिल गया, VI मिल गया। क्या मिल गया, विद्युत शक्ति बराबर VI मिल गया। अब यहाँ पर हम लोग इसको अलग अलग रूप में लिख सकते हैं। आप लोगों को ये चक्र दिख रहा होगा, बिल्कुल चक्रव्यूह है, बिल्कुल आप लिख सकते हो। सारा चीज इसमें मैं समझाऊंगी, पर पहले आप लोग यहाँ पर समझ लो कि जैसे कि हम लोगों को ओम के नियम से क्या पता है, हम लोगों को क्या पता है, यहाँ पर ही लिख दे रही हूँ, हम लोगों को ओम के नियम से पता है क्या, V equals to R I, ठीक है, V equals to R I या फिर I बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, V by R, है ना। तो इसको दोनों तरीके से रख के देखते हैं। अगर मैं V equals to यहाँ पे पहला वाला रखूं, ये पहला है मान लो और ये दूसरा है मान लो, पहला वाला अगर इसमें रखूंगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा विद्युत शक्ति बराबर क्या हो जाएगा, आर आई इंटू आई बराबर ये हो जाएगा आर आई का वर्ग। तो ये एक तरीका हो गया, या तो फिर इसको जनरली हम लोग इस तरीके से लिखते हैं, आई का वर्ग और आर, आई का वर्ग और आर ये लिखते हैं। अब मैं आई के जगह में अगर मान रखूं V by are, तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकती हूँ, P बराबर विद्युत शक्ति बराबर ये हो जाएगा V और I के जगह में हो जाएगा क्या, V into are, V बटे आर। इसको अगर लिखूं मैं, ये हो जाएगा क्या, V का वर्ग बटे आर। तो ये क्या हो गया, शक्ति के सूत्र का दूसरा रूप हो गया। इन रूपों में आप शक्ति के सूत्र को लिख सकते हो। इन रूपों में शक्ति के सूत्र को लिखोगे तो यहाँ पर आपका शक्ति का सूत्र क्या हो जाएगा, ये वाले सूत्र आपके यहाँ पर और जोड़ लो, बिल्कुल यहाँ पर बॉक्स में ही लिख लो।
लिख लो यहाँ पर क्या हो जाएगा, V equals to P, Shakti equals to V I, या फिर यहाँ पे शक्ति इक्वल्स टू क्या हो गया, आई का वर्ग आर, या फिर यहाँ पे विद्युत शक्ति इक्वल्स टू क्या हो गया, V का वर्ग बटे आर। तो इस, इन तीन तरीके से आप लोग क्या कर सकते हो, शक्ति के फॉर्मूला को लिख सकते हो, ठीक है, शक्ति के फॉर्मूला को लिख सकते हो, ठीक है। अब अगर ये समझ में आ गया तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को इसका लिख देती हूँ। यहाँ पे हम लोगों को क्या मिला, तीन तरह से हम लोगों को मिला शक्ति का P बराबर वी आई, या फिर आई का वर्ग आर, या फिर V का वर्ग बटे आर। ये हम लोगों को फाइनल शक्ति का तीन सूत्र मिला, ठीक है। तो बिल्कुल तीन नंबर में पूछ सकता है आप लोगों को विद्युत शक्ति के बारे में, विद्युत शक्ति से क्या तात्पर्य है और पूरा मतलब कि उसका सूत्र जो भी है उसका व्यंजक स्थापित करिए बोल के। ये जो चार्ट आप लोगों को दिख रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को ये चीजें दिख रही है, विभव, प्रतिरोध, धारा और शक्ति। तो इसकी जो तीन चीजें लिखी हुई है, तो यहाँ पे लिखी हुई है कि जो विभव है उसको आप तीन तरीके से कैसे लिख सकते हो। ये है V equals to R I, जो ओम के नियम से आप लोगों ने देखा, ठीक है। अब यहाँ से P बटे आई कैसे मिलेगा, क्योंकि हम लोगों को क्या पता है, यहाँ पर P बराबर वी आई पता है, तो यहाँ से मैं V बराबर P बटे आई लिख सकती हूँ, लिख सकती हूँ कि नहीं। तो यहाँ से मिल गया V बराबर मेरे को P बटे आई, ये शक्ति के सूत्र से, ठीक है। और इसके अलावा शक्ति का ये वाला भी सूत्र है, है ना। तो ये वाले सूत्र से भी मैं क्या करूंगी, R को उधर पक्षांतर कर दूंगी और यहाँ पर V के वर्ग को उधर पक्षांतर कर दूंगी, तो क्या हो जाएगा, ये वर्गमूल P इंटू are हो जाएगा। तो बिल्कुल इस सूत्र से हम लोगों को ये सूत्र मिला। समझ आ रहा है, एक दूसरे से सारी चीजें रिलेटेड है, पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि ये रिलेटेड है तो कैसे इसको हम लोग लिख भी सकते हैं, ये भी तो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से ओम के नियम के ओम के नियम से हम लोगों को प्रतिरोध के लिए यहाँ पर क्या मिला था, ओम के नियम से V बटे आई मिला था। और यहाँ पर हम लोगों को यहाँ पर इस शक्ति के सूत्र से V का वर्ग बटे आर मिला है, ठीक है। तो अगर मैं R को, ये जो इस R को अगर मैं इधर पक्षांतर कर दूंगी, P को इधर पक्षांतर कर दूंगी, तो मेरे को क्या मिल जाएगा, प्रतिरोध बराबर V का वर्ग बटे P मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इसका दूसरा रूप हो गया प्रतिरोध के सूत्र का। तीसरा रूप ये वाले सूत्र से हो जाएगा, अगर I के वर्ग को मैं उधर शक्ति के नीचे पक्षांतर करूं तो ये वाला हो जाएगा। अब इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर विद्युत धारा का देख सकते हो। तो सबसे पहले तो ओम के नियम से ये हो गया विद्युत धारा का V बटे आर, और यहाँ पर ये जब इसको मैं आई बर, आई बराबर यहाँ P बटे वी कर दूंगी तो यहाँ पर शक्ति वाले सूत्र से हो गया P बटे वी, और यहाँ पर बिल्कुल शक्ति वाले सूत्र से ही यहाँ पर भी हो गया। अगर मैं इस प्रतिरोध को नीचे भेज दूंगी और वर्ग को उधर कर दूंगी तो वर्गमूल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीन रूप में लिखा गया है ना। इसी तरीके से शक्ति का ये वी आई, आई का वर्ग आर और वी का वर्ग आर, ये तो हम लोगों ने लिखा ही, और इसकी सहायता से और ओम के नियम की सहायता से और इस, इसकी सहायता से, है ना, P बराबर ओम के नियम की सहायता से और P बराबर वी आई, इन दोनों की सहायता से सोचो हम लोगों ने कितने रूप लिख लिए, समीकरण के कितने रूप लिख लिए। हर हर सूत्र को आपको याद करने की जरूरत नहीं है, अगर ये दो सूत्र अगर आप लोगों को याद रहेगा तो आप लोग सारी चीजें लिख सकते हो, है ना। ये सूत्र याद रहा और कौन सा याद रख लो, ये वाला भी याद रख लो, आई बराबर क्यू बाई टी, ये भी याद रख लो, ठीक है। ये तीन अगर याद रख लोगे तो सारे कितने हैं टोटल, तीन, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, बारह सूत्र आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ तीन याद रखोगे तो सारे याद रहेंगे, ठीक है। और ये वाला याद रखना, ये रूप, ये वाला है ना, वैल्यू रखोगे तो मिल जाएगा वो रूप भी, है ना। ओम का नियम और विद्युत धारा वाला सूत्र रखने से ही तो मिला ना। चलो तो जल्दी से नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, मैंने पूरा सार बता दिया है आप लोगों को इस इस डायग्राम के माध्यम से मैंने पूरे चैप्टर के सूत्रों का सार बता दिया है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत अच्छे से याद हो गया होगा। इसके बाद हम हमारा आखिरी टॉपिक यहाँ पर रिवाइज कर रहे हैं, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव का मतलब ये है कि जब हम लोग किसी तार से क्या करते हैं, यहाँ पर विद्युत धारा बहाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर प्रतिरोध के वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न होता है, उष्मा उत्पन्न होती है। प्रतिरोध की वजह से क्या उत्पन्न होता है, यहाँ पर उष्मा उत्पन्न होती है। तो ये जो प्रतिरोध है, यहाँ पर जो उष्मा उत्पन्न हो रही है वो किस पर किस पर निर्भर करेगी, इस इस विद्युत धारा पर निर्भर करेगी, ठीक है, इस विद्युत धारा पर उत्पन्न करेगी और किस पर निर्भर करेगी, इस प्रतिरोध पर उत्पन्न निर्भर करेगी। क्या उत्पन्न हो रही है, उष्मा, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, हीट। तो इस उष्मा या हीट की वजह से क्या होगा, जो हमारा तार है वो गर्म हो जाएगा, ठीक है, तार क्या हो जाएगा हम लोगों का, गर्म हो जाएगा। इसी को हम लोग बोलते हैं विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। क्या है, गर्म हो जाएगा, जिसकी वजह से वो अपना क्या दिखाएगा, तापीय प्रभाव दिखाएगा। क्या करेगा, तापीय प्रभाव दिखाएगा। तो भाई एक तो उष्मा जो है, उष्मा का जो क्षय है, है ना, जब हम लोग को बल्ब जलाना है तो प्रतिरोध की वजह से हम लोगों को नुकसान होता है, पर कभी-कभी हम लोग इसका फायदा भी उठा लेते हैं, क्योंकि तापीय प्रभाव से जैसे कि मान लो आप लोगों ने हीटर देखा होगा, रूम हीटर देखा होगा कि हम लोगों को जब बहुत ज़्यादा ठंड लगती है तब हम लोगों को रूम हीटर की जरूरत पड़ती है, तो ये तापीय प्रभाव का इस्तेमाल हम लोग वहां पर करके रूम हीटर के रूप में अपनी ठंडकता को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो देख रहे हो कि किस तरीके से मतलब कि यहाँ पर जो नुकसान जा रहा था उसको भी हम लोगों ने फायदे में बदल दिया, और उससे रिलेटेड तापीय प्रभाव से रिलेटेड भी हम लोग कुछ इंस्ट्रूमेंट यंत्र का इस्तेमाल करते हैं। मैं आप लोगों को बिल्कुल दिखाऊंगी डायग्राम पर, उससे पहले हम परिभाषा को पढ़ लेते हैं। क्या बोल रहा है तापीय प्रभाव, यदि एक ऐसा विद्युत परिपथ लें जिसमें बैटरी के साथ प्रतिरोध जुड़ा हो तो स्रोत संपू की संपूर्ण ऊर्जा का कुछ भाग उष्मा के रूप में क्षयित होता है, ठीक है। वही मैंने बताया आप लोगों को कि उष्मा के रूप में जो क्षय होता है वही क्या कहलाता है, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहलाता है। पर ये जो क्षयित हो रहा है इसका सूत्र वगैरह तो बताऊंगी ही, पर देखो ये जो क्षय है इसका जो है बहुत अच्छे से हम लोग इस्तेमाल भी कर लेते हैं।
बहुत अच्छे से क्या कर लेते हैं हम लोग, इस्तेमाल भी कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आ, मतलब कि यहाँ पर मान लो कि जो उष्मा है, उष्मा जैसे कि अभी हम लोगों ने क्या देखा, विद्युत शक्ति बराबर कार्य बटे समय, क्योंकि ये हम लोगों को जो कार्य हो रहा था वो हम लोगों के काम की थी, ठीक है। अब यहाँ पर जो नुकसान होगा उसको मैं प्रदर्शित करूंगी क्या, एच से, ये तापीय प्रभाव को मैं एच से प्रदर्शित करूंगी, जो नुकसान है जिसको मैं यहाँ पर बोल रही हूँ क्या, उष्मा, ये एच, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम लोग कार्य की बात कर रहे थे, जो काम की बात थी, तो वहां पे डब्ल्यू, अब यहाँ पे नुकसान की बात कर रहे हैं तो क्या होगा, ये ये यहाँ पे लिख देती हूँ, ये नुकसान की मतलब कितना ऊर्जा का नुकसान हो रहा है, मतलब कितनी शक्ति का जो क्षय हो रहा है वो हम लोगों को यहाँ पर पता चलेगा। ये जो है काम की शक्ति थी, ये क्या थी, काम की शक्ति, है ना। अब बिल्कुल भाई इसको आ, मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ, बुक में ऐसा कहीं पर लिखा हुआ आप लोगों को मिलेगा नहीं, बस आप लोगों को इस तरह से समझना है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर जैसे कि मान लो कि कितनी उष्मा का नुकसान हो रहा है, अगर हम लोगों को चाहिए तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे उष्मा में जो क्षय हो रहा है, ये जो उष्मा के रूप में जो क्षयित हो रही है वो मिल जाएगा हम लोगों को, जो हम लोगों की विद्युत शक्ति है और जो हम लोगों का कितने समय में जो हो रहा है वो नुकसान, उससे हम लोगों को यहाँ पर उष्मा का क्षय मिल जाएगा। अब हम लोगों ने शक्ति का फॉर्मूला पढ़ा है, वी आई, आई का वर्ग बटे, सॉरी आई का वर्ग इंटू are बराबर वी का वर्ग बटे आर, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसमें ये वाले हिस्से में ये फॉर्मूला को पूरा हर बार एक एक बार करके रखेंगे तो हम लोगों को तीन फॉर्मूला मिल जाएगा। यहाँ पे उष्मा के क्षय का क्या मिल जाएगा, उष्मा के क्षय का तीन फॉर्मूला कैसे मिल जाएगा, यहाँ पर H बराबर मैं क्या लिख सकती हूँ, ये हो जाएगा वी आई टी, या फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, उष्मा का क्षय बराबर यहाँ पर I का वर्ग आर इंटू टी, यहाँ पे क्या हो जाएगा वी का वर्ग बटे आर इंटू टी। तो इस तरीके से हम लोगों को क्या मिल गया, तीन रूप में जो उष्मा क्षयित हो रही है उसका सूत्र मिल गया। उस, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, ठीक है। इसमें जो ये वाला सूत्र है ना, H बराबर I का वर्ग आर टी, ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है और ये ज्यादातर बहुत ज्यादा यूज करा जाता है। जो भी न्यूमेरिकल्स वगैरह आएंगे तो वहां पर आप लोगों को जगह जगह इस सूत्र का जो है इस्तेमाल करना होगा, ठीक है। ये तो यहाँ पर क्षय हो रहा था, अब इस क्षय को हम लोगों ने फायदे में भी बदल लिया। कैसे बदला, तो इस फायदे के लिए हम लोगों ने कई ऐसे इंस्ट्रूमेंट बनाए जहां पर हम लोगों को हीट की जरूरत पड़ी, ताप की जरूरत पड़ी। तो जैसे खाना पकाने के लिए भी हम लोगों को हीट की जरूरत पड़ती है, गर्मी चाहिए तो वहां पर भी हीट की जरूरत पड़ती है, आयरन प्रेस करते हो वहां पर भी हम लोगों को क्या पड़ती है, हीट की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो वैसे जगह में इस तापीय प्रभाव का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये डायग्राम आप लोग देख सकते हो, जैसे कि इलेक्ट्रिक हीटर जिसका इस्तेमाल यहाँ पर क्या करा जाता है, खाना पकाने के लिए किया जाता है, है ना, खाना पकाने में इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर क्या है, ये रूम हीटर है। क्या है ये, रूम हीटर है। तो ये कमरे को गर्म रखने के लिए, है ना, कमरे को गर्म रखने के लिए किया जाता है।
और यहाँ पर ये आयरन है तो ये कपड़े को इस्त्री करने के लिए किया जाता है है ना। और ये इलेक्ट्रिक केटल आजकल बहुत ज़्यादा, मैं खुद बहुत फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल करती हूँ, फटाक से चुटकियों में गर्म हो जाता है पानी, और गैस पे गर्म करो तो बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो इस वजह से इस, यह देख लो यहाँ पर सब जगह हम लोगों ने इस्तेमाल किया। और जो हम लोगों ने यहाँ पर आ, मतलब कि उष्मा का जो सूत्र निकाला ना तापीय प्रभाव के लिए, आई का वर्ग आर टी, और भी बहुत सारे फॉर्मूले निकाले, पर इस फार्मूला को मैं ज़्यादातर इसीलिए लिख रही हूँ क्योंकि जैसे कि P equals to V I वाला ज़्यादातर इस्तेमाल होता है ना, वैसे ही आप लोगों को ये वाला सूत्र भी इस्तेमाल होता है बहुत ज्यादा। ये पूरा कंक्लूजन है चैप्टर का, आप लोग लिख सकते हो। यही चार याद रख लोगे ना तो सारे फॉर्मूले आप लोगों के निकल करके आ जाएंगे। तो देख रहे हो विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का हम इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इन फार्मूला के रिलेटेड न्यूमेरिकल जल्दी से हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो पहले विद्युत धारा के तापीय प्रभाव से रिलेटेड ही न्यूमेरिकल यहाँ पर आप लोगों के सामने है। सभी बच्चे यहाँ पर क्वेश्चन को एक बार रीड करके जरूर देखेंगे, बहुत ही आसान सवाल है। अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला विद्युत के तापीय प्रभाव के टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला कौन सा था, H बराबर I वर्ग आर टी। यही इंपॉर्टेंट फार्मूला इसमें जो है इस्तेमाल होने वाला है। जल्दी से सवाल पढ़ो, क्या लिखा है सवाल में, कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है, मतलब कि कोई बल्ब है जिसको हम लोगों ने क्या किया है, 220 वोल्ट के जनित्र से यहाँ पर जोड़ा है, मतलब कि जनरेटर से जोड़ा है, ठीक है, जो विद्युत ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा उत्पन्न कर रहा है, ठीक है। अब यदि बल्ब को शून्य दशमलव पांच ए शून्य दशमलव पांच एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित करी जाए तो बल्ब की शक्ति क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले ये जो बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला था वो तो मैंने बता दिया, पर फिलहाल सवाल को समझ लो। सवाल में आपको विभव वोल्टेज दिया हुआ है 220 वोल्ट का, है ना। यहाँ पर इससे हम लोग क्या दे रहे हैं, बल्ब को 220 वोल्ट दे रहे हैं, ठीक। इसके बाद विद्युत धारा कितनी उत्पन्न हो रही है, शून्य दशमलव पांच शून्य एम्पियर की क्या उत्पन्न हो रही है, यहाँ पर विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। अब यहाँ पर इस सवाल में हम लोगों को बल्ब की शक्ति पूछा है, क्या पूछा है, बल्ब की शक्ति पूछा है, ठीक है। तो शक्ति के लिए हम लोगों ने क्या क्या फार्मूला पढ़ा है, P बराबर वी आई बराबर I का वर्ग R बराबर क्या पढ़ा हम लोगों ने, V का वर्ग बटे R पढ़ा, ठीक है। क्योंकि इस सवाल में हम लोगों को केवल और केवल शक्ति निकालने के लिए बोल रहा है, तो शक्ति कैसे निकल जाएगी, यहाँ पर हम लोगों को विभव पता है, विद्युत धारा पता है, तो रख लो भाई मान। यहाँ पर सिंपली आप लोगों को वी आई वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा। विभव की जगह में 220 वोल्ट रखोगे, विद्युत धारा के जगह में शून्य दशमलव पांच आप लोग मान रखोगे। जल्दी से कैलकुलेट कर लो, क्या आ जाएगा मान भाई, बताओ मेरे को विद्युत शक्ति कितनी आ जाएगी बेटा, कौन बताएगा जल्दी से फटाफट मेरे को आंसर बताओ, कौन बताएगा आंसर, क्या आ जाएगा ये आ जाएगा हमारा मान 110 वॉट, या फिर हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, मात्रा को जूल पर सेकंड में भी लिख सकते हैं, ठीक है, किसमें लिख सकते हैं, जूल पर सेकंड में। तो ये तो हो गया आपका न्यूमेरिकल। अगर आप लोगों को यहीं पर उष्मा कितना हो रहा है, आ, मतलब उष्मीय प्रभाव पूछा है ना, उष्मीय प्रभाव पूछा, तो इसके रिलेटेड अगर आप लोगों को मान लो कि न्यूमेरिकल आएगा, ठीक है, जो हम लोगों ने ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया, तो आप लोगों को सवाल में दिया रहेगा, विभव का मान दिया रहेगा, या तो विद्युत धारा का मान दिया रहेगा, प्रतिरोध का मान दिया रहेगा, कितने सेकेंड के लिए बह रहा है ये दिया रहेगा। सिंपल पूरा छोटा सा फॉर्मूला है जिसमें आप लोगों को सारे मान रखने हैं और आपको क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करना रहेगा। बहुत ही आसान सा सवाल आएगा। ये सारे सवाल दो से तीन नंबर के, तीन नंबर के अधिकतर आप लोगों को पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा और कुछ सवाल थे जो मैंने आप लोगों को जो है छुड़वाए थे, वो सवाल हम कवर कर लेते हैं। यहाँ पे कौन सा सवाल था वो? हाँ, ये वाला सवाल था। चलो, इस सवाल में क्या बोल रहा है कि मान लो कोई कोई विद्युत स्त्री है, तो विद्युत स्त्री में हम लोगों ने क्या देखा था, विद्युत का तापीय प्रभाव देखा था। अधिकतम तापन दर के लिए 840 वाट की दर से ऊर्जा उपयोग क्या कराई जा रही है, 840 वाट की दर से ऊर्जा उपलब्ध कराई जा रही है तथा 360 वाट की 360 वाट की दर से उस समय क्या है, उपभुक्त होती है जब तापन की दर निम्नतम है। ठीक है, कुछ ज्यादा ही शुद्ध हिंदी है भाई इसमें, तो कोई बात नहीं, बहुत ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हमको समझना क्या है कि दोनों प्रकरणों में हम लोगों को विद्युत धारा निकालना है और प्रतिरोध निकालना है। ठीक है, और यहाँ पर हम लोगों को क्या दिया हुआ है, ऊर्जा दी हुई है, तो थोड़ा ट्राई करो जल्दी से, हम प्रश्न को थोड़ा समझ लेते हैं, थोड़ा समय लो, सोचो, प्रश्न को पढ़ो अच्छे से, क्या पूछ रहा है उसको समझो, फिर हम इसका सॉल्यूशन बनाएंगे। ठीक है, ट्राई करो भाई, ट्राई करो जल्दी से। तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है, शब्दों में घुमा दिया है। यहाँ पर तापन दर बोला है, क्या बोला है यहाँ पर, तापन दर। तापन दर का मतलब क्या हो गया कि जो उष्मा, हीट उष्मा है, है ना, उष्मा है जो हीट के फॉर्म में है, इसकी दर बोला है, मतलब कि यहाँ पर किसकी बात किया है, शक्ति की बात किया है। पर शक्ति की बात किसके रूप में किया है यहाँ पर, उष्मा के रूप में। ये आपका H जो है यहाँ पर उष्मा है और कितने समय के लिए है वो उसका क्या कहलाएगा, तापन दर कहलाएगा। तो यहाँ पर कितना दिया हुआ है आप लोगों को, सबसे पहले 840 वॉट दिया हुआ है। पहले तो किसी विद्युत स्त्री में अधिकतम मान दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, अधिकतम मान दिया हुआ है। ये क्या है, अधिकतम।
और क्या दिया हुआ है आप लोगों को? न्यूनतम मान भी दिया हुआ है। न्यूनतम मान कितना दिया हुआ है आप लोगों को? ये जो 360 वॉट है यहाँ पर ही लिख देती हूँ। यहाँ पे शक्ति आप लोगों को न्यूनतम दी हुई है कितनी? 360 वॉट. कितनी दी हुई है? 360 वॉट. और हम लोगों को क्या मान निकालने के लिए बोल रहा है कि अधिकतम और न्यूनतम दोनों ही केस में हम लोगों को विद्युत धारा और प्रतिरोध निकालने के लिए बोल रहा है। तो हमारे पास हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास दो केसेस हैं। पहले केस में भी हम लोगों को क्या निकालना है, विद्युत धारा निकालनी है और प्रतिरोध निकालना है। इसी तरीके से न्यूनतम के केस में भी हम लोगों को क्या निकालना है, विद्युत धारा और प्रतिरोध निकालना है। तो विद्युत धारा के लिए सूत्र क्या हो जाएगा, अगर हम लोग यहाँ पर शक्ति की बात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, हम लोग के पास क्या है, P बराबर वी आई का सूत्र है। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, I बराबर P बटे वी। I बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, P बटे वी। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखती हूँ अधिकतम के केस में, A वाले केस में, ठीक है। तो ये है अधिकतम, मैक्सिमम का केस शॉर्ट में लिख रही हूँ। और मैक्सिमम के केस में हमारे पास कितना है, 840 वोल्ट जो है हमारे पास 840 वाट का शक्ति है। और समय सम, हाँ, और क्या दिया हुआ है हम लोगों को, और विभव दिया हुआ है 220, है ना। कितना दिया हुआ है विभव, 220। तो यहाँ से सॉल्व करो कितना आ जाएगा विद्युत धारा का मान पहले वाले केस में अधिकतम तापन की दर के लिए कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा भाई अधिकतम तापन की दर के लिए, कैलकुलेट करो जल्दी से। ये आ जाएगा तीन दशमलव आठ दो एम्पियर। कितना आ जाएगा, तीन दशमलव आठ दो एम्पियर आ जाएगा। अब अधिकतम के केस में अगर हम लोगों को प्रतिरोध निकालना है तो ओम के नियम से हम लोगों को क्या पता है, V equals to R I. यहां से हम लिख सकते हैं क्या, R बराबर V बटे आई। अभी अभी हम लोगों ने अधिकतम तापन की दर के लिए विद्युत धारा तो कैलकुलेट कर ही लिया है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या, V बटे आई। तो मतलब 220 हमारे पास V है और हम लोग के पास धारा कितनी आई, तीन दशमलव आठ दो। अब इसको कैलकुलेट कर लो तो प्रतिरोध निकल जाएगा अधिकतम तापन दर के केस में, जब हम विद्युत इस्त्री कर रहे हैं, इस्त्री का उपयोग कर रहे हैं, है ना, आयरन का उपयोग कर रहे हैं, तो उस केस में प्रतिरोध निकल जाएगा। कैलकुलेट कर लो, थोड़ा सा कैलकुलेशन में आपको समय देना पड़ेगा, आप कर सकते हो ये कैलकुलेशन खुद से कर लेना। मैं यहाँ पे आंसर बता दे रही हूँ, आएगा संतावन दशमलव छह ओम का प्रतिरोध आएगा। ये दोनों किसके केस में है, अधिकतम तापन दर के केस में आप लोगों को धारा और प्रतिरोध का मान मिल गया। अब हम निकालेंगे किसके केस में, यहाँ पर, यहाँ पर हम निकालेंगे न्यूनतम के केस में। न्यूनतम के केस के लिए फॉर्मूला वही इस्तेमाल करना है। क्या हो जाएगा यहाँ पर 360 वॉट बटे हो जाएगा 220 वोल्ट। इसको सॉल्व करोगे तो न्यूनतम के केस में आपको विद्युत धारा मिल जाएगी। और यहाँ पर प्रतिरोध की बात करें तो प्रतिरोध आपको क्या मिल जाएगा, 220 बटे, और यहाँ पर जो भी विद्युत धारा का मान आएगा उसको धारा के मान में रख लेना। तो मैं यहाँ पर, आप लोग इसको खुद से कर लेना सॉल्व, मैं यहाँ पर डायरेक्ट आंसर लिख रही हूँ। एक दशमलव एक दशमलव छह चार एम्पियर यहाँ पर आएगा सेकंड केस में विद्युत धारा, और जिसका मान यहाँ पर रखोगे एक दशमलव छह चार, तो सेकंड केस में आप लोगों को प्रतिरोध मिलेगा एक सौ चौंतीस दशमलव एक सौ चौंतीस दशमलव एक पांच ओम का प्रतिरोध मिलेगा। तो खुद से आप ये कर सकते हो और बिल्कुल नोट कर लो फटाफट से, आंसर मैंने बता दिया है, पर इसको आपको लिख करके प्रैक्टिस करना है एग्जाम टाइम में। जस्ट मैंने आप लोगों को ये जो क्वेश्चंस करवाए हैं तो क्लास में कर लिए तो ठीक है, बट खुद से कुछ भी नया ट्राई मत करना बेटा। सबसे अच्छी बात बता रही हूँ, एग्जाम टाइम में सिर्फ हम लोगों को प्रैक्टिस और रिविजन करना चाहिए। टीचर अगर करवा रहा है तो ठीक बात है, इसको आप खुद से करना जरूर, मतलब कि न्यूमेरिकल को सॉल्व करना, पर बाकी जो भी है रिविजन और प्रैक्टिस जो पढ़ा हुआ है उसी को बार बार आप लोगों को क्या करना है, रिपीट करके सॉल्व करना है, ठीक है। और कौन सा न्यूमेरिकल रह गया था हमारा, देख लेते हैं हम यहाँ पर कौन सा, हाँ ये चार ओम वाला जो है न्यूमेरिकल हमारा रह गया था। इसमें क्या बोल रहा है कि हम लोगों को चार ओम का प्रतिरोधक दिया गया है, प्रति सेकंड सौ जूल की ऊष्मा उत्पन्न कर रहा है। प्रतिरोधक के सिरों पर हम लोगों को विभवांतर ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, प्रतिरोधक के सिरों पर हम लोगों को विभवांतर ज्ञात करना है। तो हमारा विभवांतर बराबर क्या हो जाएगा, प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर V equals to I R वाला फॉर्मूला हो जाएगा। पर यहाँ पर तो हम लोगों को केवल प्रतिरोध दिया हुआ है, विद्युत धारा नहीं दी हुई है। तो विद्युत धारा के मतलब दिया क्या क्या है तो पहले देख लेते हैं। आर बराबर चार ओम दिया है और यहाँ पर प्रति सेकंड ऊष्मा आप लोगों को दी हुई है। प्रति सेकंड ऊष्मा का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर समय दिया है आपको एक सेकंड का और ऊष्मा H बराबर आपको दिया है प्रश्न में सौ जूल, ठीक है। और क्या दिया हुआ है, बस इतना ही दिया हुआ है। तो हम लोगों को ये जो डेटा दिया हुआ है तो यहाँ से मैं आप लोगों को जो बता रही थी H बराबर I का वर्ग आर टी, ये वाला फॉर्मूला जो है आप लोगों का फिट बैठता है। हमको क्या चाहिए, विभवांतर निकालने के लिए धारा चाहिए, तो धारा बराबर क्या हो जाएगा, I का वर्ग बराबर H बटे आर टी। अगर वर्ग को पक्षांतर करेंगे तो हो जाएगा I बराबर वर्गमूल H बटे आर टी। बेटा समझ में आया कि नहीं, कैसे हुआ, कैसे हुआ ध्यान से देखो। यहाँ पे हम लोगों को जो जो मान हम लोगों को दिया हुआ है, ठीक है, उन मानों को मैंने पहले देखा और हमको चाहिए क्या, विभवांतर, ठीक है। तो इसके लिए हमको क्या चाहिए, विद्युत धारा चाहिए, जो कि हमारे को इस सूत्र से मिल सकता है जो विद्युत के तापीय प्रभाव में हम लोगों ने पढ़ा था। यहाँ से हम लोगों को विद्युत धारा मिल जाएगी। रख लो मान, रख लो, क्या दिया हुआ है, ऊष्मा का मान सौ जूल दिया हुआ है, प्रतिरोध कितना दिया हुआ है, चार ओम दिया हुआ है, समय एक सेकंड का दिया हुआ है, कितना आएगा वर्गमूल पच्चीस। अब इसका वर्गमूल क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। पांच एम्पियर की विद्युत धारा आप लोगों को मिल गई। अब इस विद्युत धारा का मान हम रखेंगे, ठीक है, किसमें, उस विभवांतर को निकालने के लिए हम इस विद्युत धारा का मान रखेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर विद्युत धारा का मान आ गया हमारे पास पांच और हमारे पास प्रतिरोध का मान है चार और यहाँ पर हमारे पास विभवांतर क्या आ जाएगा, यहाँ पर विभवांतर बराबर 20 वोल्ट का विभवांतर। बहुत ही आसान सवाल, बहुत ही आसान सवाल। प्रतिरोधक के सिरों पर, क्या प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर हम लोगों ने निकाला है V बराबर 20 वोल्ट, चार ओम का था यहाँ पर, है ना, आई धारा बह रही थी। ठीक है, देख लो भाई एक बार फिर से देख लो, बहुत ही आसान सवाल है, आराम से बन जाना चाहिए आप लोगों को। ठीक, चलो भाई देखते हैं और कोई सा न्यूमेरिकल अगर रह गया होगा तो वो भी हम कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से तो सारे हमारे न्यूमेरिकल हो सक हो चुके हैं। ठीक है, तो बल फिर भी हम लोग क्या करते हैं, एक काम करते हैं कि अब हम लोग एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं, जो भी हम लोगों ने पढ़ा है उसको एक बार हम देख लेते हैं शुरुआत से, बहुत ही क्विक रिवीजन रिकैप एक बार हम लोग देख लेते हैं पूरा शुरू से लेकर के। तो भाई यहाँ से हम लोगों ने शुरू किया था, यहाँ से हम लोगों ने क्या पढ़ा था, यहाँ पर से विद्युत के बारे में समझा था, मैंने आप लोगों को बताया था विद्युत के बारे में, विद्युत धारा जो हम लोगों को मिलती है विद्युत आवेश के प्रवाह से मिलती है, रुके हुए आवेश का जब अध्ययन करते हैं तो वो स्थिर विद्युत कहलाती है, बहने वाले आवेश का अध्ययन करते हैं तो वहां पर हम लोगों को नई भौतिक राशि विद्युत धारा मिलती है जो कि आवेश के प्रवाह से मिलती है। तो दो तरह के विद्युत हो गए, एक स्थिर विद्युत और एक विद्युत धारा। और यहाँ से कहानी पूरी शुरू हुई थी कि आवेशों का प्रवाह कैसे होता है, किन आवेशों के बहने से होता है, इलेक्ट्रॉन्स के बहने से होता है, चालक तथा कुचालक देख लिया हम लोगों ने, विद्युत धारा और परिपथ देख लिया हम लोगों ने, परिपथ और विद्युत धारा का जो है यहाँ पर डेफिनेशन भी हम लोगों ने देख लिया, सारे आरेख कैसे प्रतीक चिन्ह होते हैं वो भी सारा चीज हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। और क्या देख लिया, विद्युत विभव और विभवांतर के बारे में भी देख लिया कि विद्युत परिपथ में किस तरह से जो है कार्य किया जाता है जिसकी वजह से हम लोगों को विभव प्राप्त होता है, है ना। और इसके बाद विभवांतर, दो बिंदुओं के बीच का विभव का अंतर विभवांतर, और ये न्यूमेरिकल भी हम लोगों ने देख लिया कि विभवांतर निकालना था, पर तापीय प्रभाव के कॉन्सेप्ट की भी हम लोगों को जरूरत थी और ओम के नियम की भी जरूरत थी। तो इसके लिए हम लोगों ने ओम का नियम पढ़ लिया। ओम के नियम में हम लोगों ने देखा कि वी समानुपाती होता है आई के, जो सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर उस तार में बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। तो इस तरीके से एक सिंपल सा परिपथ बन जाता है हमारे पास। और यहाँ से हम लोगों को ओम के नियम से प्रतिरोध और प्रतिरोधकता भी पता चल गई, कौन कौन से कारक पर निर्भर करता है हमारा प्रतिरोध ये भी हम लोगों को यहाँ से पता चल गया। और इसके बाद ये न्यूमेरिकल भी हम लोगों ने कर लिया, जहां पे हम लोगों को क्या निकालना था, विद्युत धारा और प्रतिरोध तो निकालना था, पर अभी तक जो हम लोगों ने कॉन्सेप्ट पढ़ा वो सफिशिएंट नहीं था। जो हम लोगों ने तापीय गुण वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा उसकी सहायता से, विद्युत शक्ति की सहायता से ही हम यहाँ पर क्या निकाल सकते थे, विद्युत धारा और प्रतिरोध निकाल सकते थे। तो ये सवाल मैंने आप लोगों को पहले इसीलिए बताया था कि समझना कि दो तीन कॉन्सेप्ट को मिला करके अगर आपको सवाल दे दिया तो कैसे हल करोगे, ठीक है।
अब ये सवाल में तो कुछ नहीं रखा था, ये सिंपल ये वाला रिलेशन आपका इस्तेमाल हो रहा था जो आसानी से हम लोगों ने यहाँ पर हल कर लिया था। अब इसके बाद प्रतिरोधों का संयोजन, श्रेणी संयोजन, समानांतर संयोजन, सारा डेरिवेशन है ना, ये सब कुछ हम लोगों ने देख लिया। समानांतर क्रम संयोजन का न्यूमेरिकल भी कर लिया। इस तरह से पूरा ओम के नियम का भी इस्तेमाल होता है। लघुत्तम निकालना आना चाहिए आप लोगों को, एलसीएम निकालना, क्योंकि प्रतिरोधों के संयोजन में, समानांतर संयोजन में आप लोगों को ज्यादातर इस्तेमाल करना है। और बिल्कुल विद्युत शक्ति के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ लिया, जहां से हम लोगों को ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला मिला। इसी तरह से हम लोगों को तापीय प्रभाव में भी इंपॉर्टेंट फार्मूला मिलेगा। अच्छा, ये चार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे आप लोगों को क्या आ, शक्ति, विभव, प्रतिरोध और धारा, ये सब फार्मूला ही आप लोगों को जगह जगह इस्तेमाल होने हैं। और उसके बाद ये इंपॉर्टेंट फार्मूला निकल करके आया यहाँ पर हम लोगों को विद्युत धारा के तापीय प्रभाव से, ये जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर जगह इस्तेमाल होगा। इसके रिलेटेड आपको तीन नंबर का डेरिवेशन भी पूछ सकता है। और न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर आप लोगों का, बहुत सारा टॉपिक इसमें कवर होता है जो कि आप लोगों को एग्जाम में आएगा ही आएगा, बिल्कुल आएगा ही आएगा। तो ये सारी चीजें आप लोगों को याद रखनी है। और बिल्कुल ये हम लोगों ने सवाल किया शक्ति से रिलेटेड, और इसी के साथ हमारा आज का ये पावरफुल पावर सेशन जो है वो खत्म होता है। बेटा कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत आप सब बच्चों के कमेंट्स में देख रही हूं, कमेंट्स में आप लोग अपने डाउट मुझे शेयर करिए। बिल्कुल मैं कमेंट्स में ही रिप्लाई करूंगी, लाइव चैट में नहीं बेटा, कमेंट सेक्शन में आप शेयर करना और बिल्कुल आप लोगों को आपके कमेंट्स का रिप्लाई मिलेगा। जो भी आप लोगों का डाउट होगा बिल्कुल पूछ सकते हो आप कमेंट सेक्शन में अपना डाउट। कैसा रहा सेशन आज का, आपको मजा आया कि नहीं? बिल्कुल One shot हम लोगों ने लगभग ढाई घंटे में कवर कर लिया, सारा चैप्टर रिवाइज कर लिया, पूरी एग्जाम की तैयारी हो गई है और कोई भी आपको 90 से ऊपर मार्क्स लाने से कोई रोक नहीं सकता आपको, है कि नहीं? तो बिल्कुल कैसा रहा सेशन हर बच्चे बताएंगे, मजा आया कि नहीं? यस या नो, जल्दी से थम्स अप दिखा करके बताओ, मजा आया कि नहीं? ओके ग्रेट ग्रेट, बहुत अच्छी बात भाई। तो इसी के शासन कर, इसी के साथ हम करते हैं इस सेशन को समाप्त। मिलते हैं हम अगले चैप्टर के रिवीजन के साथ, तब तक के लिए बाय बच्चों।